आपको चैनल भी जाने बीना आपको औरगेनिक केमेस्टी बहुत टफ लगेगा वैसे ही रफी सर के कंसेप्ट और ट्रिक्स को जाने बीना आपको केमेस्टी भी बहुत टफ लगेगा इसलिए रफी सर है जहां केमेस्टी बहुत इजी होगा वहां तो देखो पूरी केमेस्टी में जो मैं टर्मिनोलोजी होगा उसकी जगह मैं अपना खुद का एक कंसेप्ट यूज़ करूँगा या ट्रिक्स यूज़ करूँगा जिससे आपको उस चैप्टर की फिलिंग यह जैसे कार्वोकतायन और आएगा आपको और्गेनिक किन्स्टेमें आगा तो यह सेरिंग करेंगर तो अभी तो इसने एक जो शरीņग वालय वह efficient हो गया तो यह सब terminology सुनकर करके कैसा लगता कि कुछ नया चीज है बट हम उसको क्या मानेंगे हम मानेंगे कार्व कटान को कि वह बेगर है तो पूर भी बोल सकता हूं मैं उसको भिखारी बोल सकता हूं तो इससे पूरा सेंस आता अच्छा यह है इसके बारे में दो तीन स्टेप हम आगे सोच सकते हैं राइट सिम्रली कहीं पर कार्व एन आयन आएगा राइट तो एगें यह सुनने में लगता है कि कोई फोरेनर है ऐसा नहीं है कार्व नायन मतलब क्या हो गया कि इसके पास ओक्टेट कंप्लीट हो गया है बट एक्स्ट्रा निगेटिव चार्ज है तो इसलिए इसको क्या बोलेंगे अमीर या रिच परसन तो मैं ऐसे करूंगा यह जैसे एक आइडिया आपको दे रहा हूं कि मैं कैसे मैं टर्मिनोलोजी को कनेट करूंगा अपने सिंपल डे टू डे लाइफ के टर्म से जिससे आपको इसकी प्रॉपर फिलिंग आईगी सिमिलरली कहीं पे भी कारवन पे पॉजिटिव चार्ज हो गया या किसी भी अलिमेंट पे निगेटिव चार्ज है एक एलक्ट तो यह सब चीजों को मैं बर्डेन, सौरो या मुसिवत मानूंगा वैसे ही रेजोनेंस एक वर्ड आएगा राइट अब यह सब सुनकर कैसा रखता रही क्या है रेजोनेंस मतलब गूमना फिरना किसका गूमना फिरना यही बर्डेन क्योंकि हर दुनिया में हर लोग चाहत पर लाइट उसके पास मुसिवत ज़्यादा देर तक नहीं रहे या बर्डेन ज़्यादा देर तक नहीं रहे तो रेजोनेंस इन अफिरना यह बर्डेन, सौरो इन सब क्या हो गया है घूमना फिरना तो यह जैस एक इंट्रो है कि मैं कैसे मैं टर्मनोलोजी को कनेट करूं आपके simple day to day life words है और उसे हम कैसे proper feeling लेंगे, that means मेरे कहने का simple सा मतलब है कि कभी भी chapter को सही से feel करके अगर आप पर होगे ना, सही से feeling आगए ना, तो आपको सच में बहुत मजा आएगा, तो चलिए bond line notation में जाने से पहले कुछ ग्यान की बात हो जाए या main point, तो देखिए ग कारवन जो है, वो चार bond बनाएगा, normal state या उसका जो excited state बोलो, always carbon चार bond बनाएगा तभी वो stable है, अगर चार bond नहीं बनाया, कहीं पर तीन bond बनाया गो, to that means वो intermediate है, वो stable state उसका नहीं है, के या दो bond बनाया, तो भी वो intermediate है, और तो carbon चार bond बनाएगा, यह सभी को मालूम है, यह जो चार bond carbon बनाते हैं, वो चारो के चारो single bond हो सकते हैं, लाकि यहाँ पे कुछ भी हो सकता है, कोई भी element हो सकते हैं, hydrogen, hydrogen, जो भी, इससे sigma bond बना सकता है, तो यह चारो के चारो single bond बना सकता है, carbon में एक और property है, कि carbon, दूसरे carbon के साथ पाई बॉंड भी बना सकता है multiple बॉंड भी तो यहाँ पे क्या है चारो का चारो आपका क्या है sigma है यहाँ पे क्या किया इसने 3 sigma बनाया और 1 पाई बनाया ऐसा भी कर सकता है अच्छा यह जो पाई है वो खुद के element के साथ बो सकता है और different element के भी साथ हो सकता है यहाँ पे आप देख सकते हो तो यहाँ पे भी करवन ने 3 sigma बनाया और 1 pi बनाया है करवन चाहे तो 2 pi बना ले और 2 sigma बना ले तो ऐसा भी हो सकता है कि यह करवन ने 2 sigma बनाया है और 2 pi बनाया बट कभी ऐसा नहीं हो सकता है कि carbon का 3 pi bond बना ले carbon carbon maximum 2 pi 1 बना सकता है तो यहां साब को क्या समझमाया कि carbon always 4 one बनाएगा 4 के 4 single हो सकते है sigma या फिर 3 single 1 pi हो सकता है या फिर 2 single 2 pi हो सकता है बस यहीं तक हो सकता है इसके लब और कुछ नहीं हो सकता और again यह जो bond है वो different element के साथ ही बना सकता है जैसे यहां पे यह और यह अगर आपका pi है तो यह और यह इसका carbon का sigma होगा तो 2 sigma और 2 pi तो यह carbon के बारे में एक point हो गया जो आपको clear होना चाहिए क्योंकि मेरा जो कोसिस है वो यह है बहुत सारे बच्चों को यह मालूम होगा लेकिन जो मेरा कोसिस है कि आपको मैं ground level से सिधे top level तक ले जाओ देरे देरे आपको लेके जाओ तो इसलिए मैं हर चीजों को पहले clear कर देता हूँ क्योंकि यह सब चीज़े मैं आगे use करूंगा now next that is very very important कि जो आपका bond line notation है जिसको short form में मैंने BLN लिखा bond line notation जो है तो उसमें करना क्या है तो बहुत simple है कि उसमें आपको सारे atom को दिखाना है except carbon and hydrogen आप carbon और hydrogen को नहीं दिखाएंगे bond line notation में bond line notation में कभी भी हम carbon और hydrogen को नहीं दिखाते हैं इसके अलावाद जतने भी element है सब को आपको क्या करना है दिखाना परेगा second thing कि जतना भी end point होगा किसी line का तो वो किसको denote करेगा by default carbon को for example मैंने ऐसे कर दिया तो यह end point है और यह क्या होगा carbon यह भी carbon मालो ऐसे कर दिया तो यह भी carbon है क्योंकि इस line दुरनों का end point यह हो गया और इसका end point यह तो यह सब carbon है तो इस point का यह मतलब है कि हर एक end point जो line का होगा वो by default carbon को represent करेगा तो आप देख सकतो हमने carbon को नहीं दिखाया suppose को ऐसे है कुछ तो यहां पर मैंने दिखाया क्या कहीं पर carbon carbon नहीं दिखाया hydrogen कहीं दिख रहा नहीं तो by default आपको carbon और hydrogen को नहीं दिखाना है लेकिन other को element होता मालो इसमें मुझे हैलोजन लगाना है तो मुझे दिखाना परेगा CL मालो यहां आप तो OH लगाना है तो मुझे दिखाना परेगा ओके तो सारे item को दिखाना है except carbon and hydrogen और जितना भी end point होगा किसी line का वो क्या denote करेगा always carbon को और एक point और कि 2 satisfy carbon के 4 bond satisfy करने के लिए आपको अगर कोई element नहीं दिया है तो by default कोन लेना hydrogen तो for example कि अगर मैं इसी में बात करूं यह carbon है तो carbon ने अभी एक ही bond बनाया है तो 3 bond कोन बनाया होगा hydrogen के साथ right क्योंकि carbon carbon बनायेगा तो यह सब भी आपको नहीं दिखाएगा वही कहने होतलब है कि वो by default understood है कि carbon carbon बनायेगा अगर कोई भी element हमने attach नहीं किया तो by default वो कोन लेना आपको hydrogen तो very very important कि आप सारे atom को दिखाएंगे except carbon and hydrogen जो line का end point होगा वो आपका carbon को represent करेगा और अगर कोई group हमने नहीं लगाया है तो carbon की valency या carbon के carbon को satisfy करने के लिए हम वहाँ पे क्या assume करेंगे hydrogen होगा जिसको दिखाया नहीं जाता है तो चलिए अब हम बात करते हैं कि structural जो formula है या जो structural representation है उससे हम bond line notation में कैसे convert करेंगे and vice versa चलिए अब हम बात करते हैं कि कैसे structural representation को हम bond line notation में convert करेंगे तो देखिए बहुत simple है जैसे मैंने यहाँ पेक लिया यह आपका है butane तो हमने आपको क्या बताया है कि बहुत easy है चार carbon है हर line का जो end point है वो carbon को represent करेगा तो आप zigzag manner में दिखा सकते हैं देखिए तो यह एक carbon हो गया यह दो यह तीन और यह चार यह इसका representation हो गया क्यों क्यों क्योंकि carbon को भी हम नहीं दिखाते हैं वो line का in point carbon को by default represent करता और hydrogen को दिखाते नहीं तो यह इसका आपका conversion हो गया structural से bond line notation में और इस टाप के structure में काफी use करना हो लो in fact पूरिय और अर्गेनिक एंस्टिमीज होगा इसलिए पहले मैं आपको यह idea दे रहो suppose करो मुझे इसको convert करना है right तो यहाँ पे चार carbon है और carbon number 2 और 3 के बीच pi bond है तो पहले तो आप क्या करो यह चार carbon होगा कैसे 1,2,3,4 और 2 और 3 के बीच pi bond है तो आपको एक double bond दिखा देना यह हो गया उसका representation क्यों hydrogen में दिखाना नहीं है suppose करो यह वाला है तो इस carbon पे चारों तरफ क्या है methyl group है right तो इसको कैसे convert करेंगे आप तो आप दिखान से देखिए एक यह एक यह एक ऐसे हो गया दिखान से देखो यह जो आपका line का in point हो गया यह एक carbon हो गया और यह in point यह भी carbon है यह भी carbon है यह पांच carbon हो गया यह ऐसे representation हो जाएगा similarly मालो इसको represent करना है तो 1,2,3 carbon है तो यह 3 carbon कर दिया अब अगर आप ध्यान से देखो तो अब देखो carbon को हमने नहीं दिखाया क्योंकि वो in point hydrogen को दिखाते नहीं लिकिन उसका जतने भी element उसको show करना है तो यहाँ पे oxygen आ रहा उसको show करना है तो आपको क्या कर देना है OH करके दिखा देना तो यह इसका bond line notation हो गया similarly अगर इसमें बात करें तो ध्यान से देखो यहाँ पे 4 carbon है तो 4 carbon आप कैसे दिखाएंगे जैसे मन करें दिखा लो यह दिखा दिया now यहाँ पे 2 pi bond है तो 2 pi bond है तो आपको ऐसे दिखाना होगा okay बट यह उतना सही representation नहीं क्योंकि यह एक straight line होगा तो इसका best representation कैसा रहेगा आपको ऐसे कर देंगे right तो अभी 2 ही carbon होगा ध्यान से देखो अभी 2 ही carbon होगा लेकिन यहाँ पे अगर मैंने ऐसे कर दिया तो यहाँ पे भी एक carbon आप हो चुका है क्योंकि यह in point हर line का एक carbon को represent करता है तो यहाँ पे भी carbon हो चुका य तो जिस मैं लिख के दिखा रहा हूं यह carbon हो गया यह carbon यह carbon और यह carbon तो आप देख सकते हैं चार carbon और यह हो गया तो यह best representation है ऐसा आप नहीं करेंगे गलत हो जाएगा क्योंकि linear structure होगा नाउ यह वाला cyclic structure है तो आप क्या करेंगे देखो यह corner carbon corner carbon carbon यह हो गया cyclo propane यह हो तो इसको कैसे ट्रॉ कर सकते हैं की steps से यह जितने भी देख लो यह carbon, यह carbon, यह carbon, यह carbon, यह carbon और यह carbon ची carbon होगे right alternate pi round है तो अगर आपने यहां पे दिया तो इसको छोर कर करके यहां पे यहांपे यह हो गया इसका ¿ helpful? क्योंकि carbon को हम हर line का end point से समझते हैं और hydrogen को दिखाते नहीं तो आप देख सकते हो similarly मालो मुझे इसको आप represent करना है एक carbon, दो carbon, तीन carbon है तो आप यह तीन carbon कर लिया कैसे एक, दो और यह तीन हर line का end point carbon को represent कर रहा है उसके बाद आप देखो carbon number 2 पर double bond O है तो आप दिखाना परेगा तो double bond O अब हमें दिखाना परेगा और यह वाले carbon पर OH है तो हमें दिखाना परेगा कि OH है यह हो गया उसका notation बागी hydrogen को हम कभी दिखाते नहीं है हाँ oxygen के साथ लगाओ तो definitely उसको उसको दिखाना परेगा कुछ example और देखते हम तो यहाँ पर ध्यान से देखो तो 1,2,3,4,5 carbon है तो आप क्या करेंगे पांच carbon आप दिखा ले तो यह हो गया 1,2,3,4,5 जिग-जग मैनलम आप दिखा लेंगे 5 carbon हमने दिखा लिया नाउ carbon number 2 पे double bond O है तो आप double bond O कर दें थिरी 4 पे OH है तो 4 पे OH है तो OH कर दें और यह 5 पे C double bond और OH है तो आप दिखाना परेगा C double bond O है 5 पे और C पे OH है तो अब इस carbon ने ओरेडी 4 bond बना लिया तो यहाँ पे कोई hydrogen नहीं है और यहाँ पे 3 bond बना जाए तो 1 by default कोन होगा hydrogen जो हम दिखाते नहीं है यहाँ पे इस carbon ने 2 bond बना जाए तो 2 hydrogen होंगे जो हम नहीं दिखा रहे है यहाँ पे इस carbon ने ओरेडी 4 bond ब कर्वन आपको नहीं दिख रहा है और कोई अधर इलिमेंट नहीं लगाया है तो यहां पे तो तीन होगा क्योंकि कर्वन ने एक ही पॉंट बना रहे है इस स्टेक्चर को कैसे करेंगे तो बहुत सिंपल है ध्यान से देखो आपको छे कर्वन दिख रहा है और फिर इस पर और 2 कर्वन दो कर्वन उसके बाद इस पर बी आर लगा हुआ है तो बी आर दिखा दे इस पर ओएच लगा हुआ है तो यह इस टाप से नोटेशन हो जाएगा अब मैं कुछ बॉंट लाइन नोटेशन को कनवर्ट करता हूं इस ट्रॉक्चरल में तो कैसे करेंगे वेरी सि तब लगता हुआ है और थो काम थाल और और मुन दो करने तो जोड़िनली को आप उपर निचे डिक्शा सकता हूं यह दो कर्वन पर यह रहां इक और एक बंध मंद घ्रॉड्च हुआ दै और तो इस पर दो hydrogen होगे , यह carbon ने एक ही만 बनाया तो इसंपर तीन hydrogen होगे इस टाइब से, तीसरे वाले पर double bond O है तो double bond O कर दो यह carbon ने चार बना लिया तो BTS कोई hydrogen नहीं ॢे और यह carbon ने एक ही बनाया तो तीन hydrogen यह तो यह देखो यह क्या हो गया कि टाइम करना है तो मैं कैसे करना हूं द्यान से देखो पहले यह छे कारवन है तो आप छे कारवन ड्रो कर दो 1-2-3-4-5 और यह 6 उसके बाद द्यान से देखो कि यहां पे double bond है alternate पे तो डबल बॉंड आप दिखा दो यह मैंने दिखा दिया उसका अब कारवन का देखो इस कारवन हाइडोजन इसने भी 3-1 बनाया तो हाइडोजन यहां पे और रेडी लगा हुआ है राइट तो इस पे एक कारवन है फिर कारवन है तो इस carbon ने 4-1 बना लिया तो अब hydrogen हम attach नहीं करेंगे बट इस carbon ने 3 बनाया तो hydrogen इस carbon ने 2 बनाया तो 2 hydrogen इस ने 1 ही बनाया तो 3 hydrogen तो यह इसका representation हो गया तो यह एक open structure कराता है यह एक cyclic structure है अगर ring बन जाएगी तो cyclic structure है ring नहीं है तो open structure है similarly इसको कैसे convert करेंगे तो बहुत simple है यह मैं इसका यह answer लिख रहा हूँ कैसे convert करेंगे 5 carbon आपको दिख रहा है कैसे द्यान से देखो 1,2,3,4,5 ring में 5 carbon तो 5 carbon से एक ring अब बना दो यह देखो 5 carbon से हमने ring बना दिया है राइट अब उसके बाद देखो एक carbon पे carbon carbon है राइट इस carbon पे carbon और carbon है अब बाकी carbon के वैलेंस्सी को hydrogen से हम पुरा करेंगे तो यह carbon र्त्यां ने 2 bond बना या तो यहां पर इसने और यह 25 बना लिया है तो यहां जान पर औ-जय था तो मैंने और करदिया इसका भनें तीन हाइच patron होगा इसमें एक ही बलन ये तो तीन हाइच टूजन आप मैं हेलोब बच्छों कैसे हो देखो जैसे एक मुवी में क्या चाहले होता len game entertainment entertainment वैसे ही delay और ट्रिक क्रूव कंसेप्ट और रफी सर्क approach तो चलिए हम बात करते हैं identification of functional group that means dawn के बारे में अरे नीटिया जई के दिवानों मुझे पहचानों मैं हूँ कौन मैं हूँ dawn that means functional group को कैसे पहचानेंगे तो very simple ध्यान से देखो देखो इसके बारे में सब लोग जानते हैं that is water right अब इसमें हम क्या करेंगे change करेंगे तो हमारा functional group बन करके तैयार हो जाएगा इसलिए जो trick का आज का point है वो है corn मैं हूँ dawn कौन का क्या मतलब है कि मैंने सबसे पहले oxygen को उठाया oxygen के अगर दोनों side hydrogen है तो ये बच्चे बच्चे को मालूम है कि इसको water बोलते हैं अब इसमें changes करेंगे अगर एक तरफ hydrogen ही रखा okay और एक तरफ आपने carbon लगा दिया carbon शरिफ एक ही लगा होगा ऐसा जो नहीं जतना भी carbon लगाना लगाओ बट एक तरफ hydrogen अटाच होना चाहिए और एक तरफ carbon तो इसको बोलेंगे alcohol या फिर इसी को phenol भी बोल सकते हैं अगर वो benzen होगा तो alcohol या phenol और अगर suppose करो कि दोनों hydrogen को हटा दिये दोनों तरफ carbon लगा दिये तो इसको बोलते हैं ether तो very simple है alcohol phenol और ether को अगर आपको पहचानना हो तो water एक base point हो गया water में oxygen के दोनों side hydrogen है तो water एक side hydrogen एक side carbon है तो alcohol या phenol दोनों side carbon है तो ether oxygen का काम हो गया now अब हम दोनों को combine करके लेते हैं CO right तो C double bond हो धियान से देखो सम्में हमने fix कर दिया है C double bond O यह fix हो गया अगर C double bond O के दोनो side hydrogen है क्योंकि you know carbon carbon बना सकता अगर C double bond O के दोनो side hydrogen हो या और दोनो साइड हाइडोजन हो या एक साइड हाइडोजन, एक साइड कारवन हो तो अल्डिहाइड, दोनो साइड अगर कारवन हो गया, तो किटोन, next, एक और मैंने बरहा लिया COO, right, तो that means इतना पार्ट इसमें fix है, C double bond हो, that means कारवन ने almost 3 bond बना लिया, right, अब शिरिफ एक key bond बनाना है, तो अगर इस साइड कारवन है और oxygen के इस साइड हाइडोजन है, तो इसको बोलते हैं कार्वाक्सिलिक एसीड, okay, और ये उसके क्या हो जाएंगे, derivative, acid derivative, क्योंकि बस इसमें changes करेंगे, तो ये सब आपको मिल जाएंगे, okay, तो again ये C double bond O और O fix हो गया, अभी इ ऐसा ही एक और अपने attach कर दिया C double bond O, और दोनों साइड कारवन रख दिया, तो क्या हो जाएगा, anhydride, तो ध्यान से देखो, अगर C double bond O, O, एक साइड कारवन, एक साइड हैडोजन होगा, तो कार्वक्सिलिक एसीड, अगर इसके दोनों साइड कारवन होगा, तो ester, अग अगर इसके एक साइड कारवन हो, और एक साइड सेम ऐसा ही C double bond O हो, तो उसको बोलेंगे anhydride, now next, अगर सिर्फ मैं nitrogen की बात करूँ, n की बात करूँ, तो ध्यान से देखो, अगर nitrogen तीन मोट बनाता है, तीनों hydrogen हुआ, तो इसको बोलेंगे ammonia, this is the base point, अब एक hydrogen हटा करके, ए तीनों hydrogen अगर आपने हटा दिया, और तीन carbon attach कर दिया, तो 3 degree amine, तो ध्यान से देखें, कि nitrogen के case में यह सब different functional group माने जाते हैं, अगर nitrogen से एक ही carbon attach है, तो 1 degree amine, दो carbon attach है, तो 2 degree amine, और 3 carbon nitrogen से directly attach है, तो 3 degree amine, तो यह हो गया nitrogen का, now, अब हम क्या करते हैं, कि C, O, N, तीनों को ले इसको बोलते हैं, amide, कौन, तो amide होगा यह, और C और N को सिरिफ अगर लोगे, तो carbon nitrogen को लोगे, तो cyanide होगा, और nitrogen से अगर bond बना रखा इधर carbon ने, तो इसको बोलेंगे, isocyanide, now, next, अगर C double bond O, के इधर में halogen है, और इधर में carbon है, right, C double bond O, जो यह वाला था, एक side में halogen हो और एक side में carbon हो, तो इसको बोलते हैं, acid halide, क्या बोलेंगे, acid halide, और you know halogen, कौन, कौन है, fluorine, chlorine, bromine, iodine, तो इसको बोलेंगे halo, तो यह I hope आपको clear होगा, कि हम कैसे functional group को पहचानेंगे, very simple है, इसमें कोई confusion ने होना चाहिए, क्योंकि यह पहचान के आप, तो organic में आपको बह बहुत easy होगा, अब हम बात करते हैं, identification of position के बारे में, तो ध्यान से देखो, यह जो है न, यह, इसको मैं क्या बोलूँगा, प्यार से, बहन जी, यह है, बहन जीन, बहन जीन है, लेकिन इसको मैं प्यार से बोलूँगा, बहन जी, ओके, तो बहन जी पे यह 6 हट हो जाने, अगर मालो कि किसी एक hydrogen को हटा करके आपने functional group लगा दिया, कोई भी functional group जो भी बताया हो, अगर आप benzene से hydrogen को हटा करके functional group add कर दोगे, तो उसको क्या बोलेंगे, फिर इसको क्या बोलेंगे, aryle, ओके, तो यह aryle position हो गया, that means, बहन जी से एक hydrogen हटा देना है, तो जो structure आपको मिल जो यह 5 hydrogen और यह 6 carbon, that is C6H5, यह आपका क्या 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 आएगा, aryle, तो बहन जी का एक बाल निकाल देना है, समझे बात को, तो अगर बहन जी से एक hydrogen हटा दिया, तो आपको क्या मिल जाएगा, aryle बोलेंगे उसको, similarly द्यान से देखो, कि यह again आपका बहन जी है, right, बहन जी पे अगर कोई एक carbon अपने attach कर दिया, और उस पे कोई functional group है, द्यान से देखे, बहन जी पे कोई carbon attach किया, hydrogen हटा करके, और फिर उस पे, उसी carbon पे कोई functional group है, तो इसको बोलेंगे, benzyelik position, benzyen के respect में यह benzyel position कलाएगा, और benzyen पे direct है, तो aryle position कलाएगा, वैसे ही, same वैसे ही, अगर double bond पे ही आपका functional group है, okay, double bond पे ही functional group है, तो उसको बोलेंगे, benzyelik, और अगर double bonded carbon से, जो carbon attach है, उस पे कोई functional group है, तो उसको बोलेंगे, allylik, तो इसकी hybridization होनी चाहिए, sp3, यह ध्यान रखे, इसकी भी hybridization होनी चाहिए, sp3, that means, यह सारे single bonded होने चाहिए, तो I hope clear होगा, अगर बहन जी से, एक hydrogen हटार दिये, तो जो मिलेगा वो aryl, बहन जी से, एक hydrogen हटार के, carbon जो लो, carbon पे कोई functional group होगा, तो उसकी position को बोलेंगे, benzyelik position, double bonded पे यह functional group है, तो vinylik, double bonded carbon से, जो carbon attach है, उस पे कोई functional group है, तो उसको बोलेंगे, allylik, similarly, you know, यह आपका right, alkaline से, एक hydrogen अगर आप हटा दोगे, तो जो structure बचेगा, उसको बोलेंगे, alkyl, इसलिए इसका formula, you know, cn, h2n plus 2 है, तो alkaline का formula क्या हो जाएगा, cn, h2n minus 1, उससे एक कम hydrogen, तो जतना alkaline में होता है, उससे अगर एक कम hydrogen है, तो उसको क्या बोलेंगे, alkyl, that means, यह bond free हो गया, अगर alkyne से एक hydrogen हटा होगे, तो बोलोगे, alkyl, formula cn, h2n था alkyne का, तो cn, h2n minus 1 हो जाएगा, और similarly, alkyne, triple bond से अगर एक hydrogen हटा होगे, तो क्या हो जाएगा, alkyl, और formula cn, h2n minus 2 था, इसका क्या हो जाएगा, cn, h2n minus 3, Hello everyone, कैसे हो, आज हम लोग बात करेंगे, I.U.P.C. naming के बारे में, तो देखो, I.U.P.C. naming का simple सा मतलब जो है न, वो यह है कि एक ऐसा नाम जो दुनिया के कोने कोने में valid हो, simple सा मतलब यह है, क्यों क्योंकि देखो, problem क्या होगी, जैसे मैं एक example लिया है, hedge seed all bond OH, आप इंडिया में इसको बोलेंगे, methanoic acid, तो problem क्या होगा, इंडिया वाले इंग्लेंड में गए, बोले, methanoic acid तो, तो समझ जाएंगे, बोलेंगे, formic acid हो, तो समझेंगे नहीं, तो यह सब confusion ना हो, इसके लिए एक committee बैठाए गई, और उन लोगों ने एक certain rule fix किया, कि इस rule के according naming सारे बच्चे बहुत डरते हैं, यह हो जाएगा, वह हो जाएगा, यह रटना पड़ता है, कुछ नहीं करना पड़ता है, very simple, ipc name का simple सा मतला आपके माण बाना चाहिए, एक ऐसा नाम, जो सारी दुनिया में valid हो, तो उसके लिए कुछ rule fix करेंगे, उस rule को follow करना है, लेकिन rule को break करना, तो जानते ही हो, तो देखो कैसे हम trick से करेंगे, तो very simple, सबसे पहले क्या है, एक rule fix क्या गया कि एतने सारे जो functional group हैं, तो उसमें किसको priority दी जाए, किसको इजद दिया जाए, तो एक priority order fix क्या गया है, उस order को याद रखना है, तो वह कैसे याद रखेंगे, रफी स order में किसको दिया गया, कार्वासलिक एसीड को, ऑकिए, सेलफ़ोनिक, फिर आपका ये एन ये एन हैड्राइट, फिरエस्टर, फिर एसिड हैलाईट, फिर अमाइड, फिर साइनाईड, फिर आईसोसानाईड, फिर अल्डिहाइड, उके, फिर कीटोन, फिर अलकोहल, फिर थ तो यह टोटल 19 functional group हमने लिख दिये हैं उसके priority order के basis पे मतलब सबसे ज़्यादा priority सबसे ज़्यादा इज्जत किसको है कार बॉक्स लिख तो उसके बाद इसको उसके बाद इसको एंड सोन अब इसको उसी order में कैसे याद रखेंगे तो उसके लिए हमने simple सा trick लिया है देखो का first जिए कों सा बढ़ा है रहा है कार तो मैंने वहाँ से ले लिया कार जैतने वितल वाले उसके लिए एसस से मैंने यूज किया है तो शॉफॉनिक एसससे ऐससे यह हो गया आपका एंहाइड्रायड से ANY बट लिया न यह हो गया एस्टर से मैंने बना लिया sister, ester से sister, just connection, right, acid halide, acid से ऐसा, और halogen में chlorine बाते हैं, तो ऐसा कल, acid halide से ऐसा कल, amide, amide से मैंने बना लिया, amide से मैंने बना लिया, amide से sinine, isosinide से ice, right, isosinide से ice, c double bond oh, cho लिखते हैं इसको, तो उससे बना लिया, chore, ice chore, c double bond oh से, ये इसको पढ़ओगे क्या, ko, oh alcohol, last में hall आता है, तो hall, फिर sulfur आया तो say, nh2, nh से नहीं, यह यहाँ पर double bond है तो 2, triple bond है तो 3, single bond है तो 1, or, इस साइट से पढ़एंगे तो r double om, room, room, hello, bromine से बाहर, florine से फेको, no2 से नाला में, तो देखो, rhyming word कैसा है, समझो, connection कैसा है, समझो, कि car say any sister, ऐसा कल बोली, यहाँ तक का word का मतलब क्या हुआ, car say any sister, ऐसा कल बोली, मतलब scene कैसा है, कि एक any sister नम की जो लेटी है, वो car से कहीं जा रही थी, तो car say any sister, ऐसा कल बोली, किसको बोली, आइमा साइना को, क्या बोली, ice chore को, आइमा साइना को क्या बोली, कि ice chore को, hall से नहीं, 231 room से बाहर फेको नाला में, that means, any sister को मालूम था कि उसके hospital में जो ice चोराने वाला है, वो 231 room में है, तो very simple है, right, अगर यहाँ पर ध्यान से देखो, तो starting में जतने के जतने हैं, starting में जतने भी हैं, सब में, ध्यान से देखो, यह group common है, C double bond O, carbonil, यह common है, right, जैसे C double bond O, तब OH है, right, C double bond O, तब यह OCRS, C double bond O, RS, C double bond O, X, जितने भी carbonil वाले हैं, वो सबसे पहले हैं, यह सब priority order में पहले आते हैं, उसके बाद ही आते हैं, तो यह 129 जो हमने लिखा है, यह 129, इन सब को हम dawn functional group भी बोलेंगे, इसका नाम में क्या रखोंगा, dawn functional group, क्यों, क्योंकि dawn जहां खड़ा होता है, वहाँ से line शुरू होती है, मतलब, यह functional group जहां पे होंगे, यह functional group जहां पे होंगे, यह functional group जहां पे होंगे यह सब में naming carbon की starting वहीं से हो जाएगी तो यह भी मैं बता दूँ कि सबसे ज़्यादा 99% कौन-कौन से functional group यूज़ होते हैं उसको मैं tick करना हूँ उसको अपको ध्यानी रखना है carboxylic सबसे ज़्यादा यूज़ होता है और aldehyde ज़रूप तो इसमें से यह 4 ज़रूप यूज़ होते हैं और इधर वाले जतने भी लिखे हो है 1, 2, 9 यह सब के सब क्या है dawn functional group dawn functional group क्याने वदलब क्या हो गया कि यह ऐसे functional group है जहां पे carbon की numbering यहीं से start होगी क्योंकि dawn जहां ख़र होता है वहीं से line start होती है तो यह बास समझ में आगए तो इसमें कौन कौन ध्यान में रखना है आपको यह one वाला राइट कार्वाकसिलिक वाला यह acid hyalide वाला यह cyanide वाला और यह aldehyde वाले यह 4 बहुत यूज़ थे 99% आपको IPC neeming इनी में से होगा similarly इधर में किसको याद रखना है तो yes keto word आते है alcohol use होता है इलकीन तो खेर होगा ही यह alkyne यह alkyne तो होते ही है और यह तीनों बेचारे वो हैं जो permanent बेज़ ज़ती वाले है permanent बेज़ ज़ती समझे कि यह always prefix में आएंगे इनका naming आपको पहले ही कर देना इसको ज़्यादा भाव नहीं देना है जिसका suffix है मतलब वो इजद्दार लोग है इजद्दार लोग कहने मतलब कि उनका नाम अराम से पीछे हम लेंगे लेकिन कौन-कौन तो यह आपका ether और जितने भी halogen है फलोरीन, कलोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन और नाइट्रो यह तीनो एक ऐसे functional group है जिनकी permanent भी जती होती है कहने का मतलब वो always prefix में यूज होंगे पहले name से पहले यूज होंगे name के बाद इसको यूज नहीं करते हैं एक point और किलिए रहे अब अगर एक से ज़्यादा functional group आ गया आपकी naming में अगर एक से ज़्यादा functional group है तो इसलिए उसके लिए यह priority order बताए गया अगर एक ही functional group है तो कोई दिकत नहीं है एक से ज़्यादा होगा तो जो priority में पहले आ गया उसको इज़त देना है बाकी सब क्या हो जाएंगे प्रिफिक्स में आ जाएंगे इस बात को भी clearly समझे लो कि अगर एक से ज़्यादा functional group है तो किसी एक को priority मिलेगी that means उसको लिए suffix यूज करेंगे बाकी जितने भी functional group बचे उसमें सब के लिए prefix यूज करना पड़ेगा बट ये वाले वैसे हैं जो always prefix में यूज होते हैं कौन कौन तो ether hello nitro तो आई होप ये बात आपको समझ में आगे होगी अब इसके लिए हम बात करते हैं कि इसको कैसे हमें apply करना है तो चलिए अब हम बात करते हैं are you pack naming tricks के बारे में तो ध्यान से देखो आप किसी भी compound का जब नाम लिखोगे तो आपको ये 5 चीजे यूज करना पड़ेगा जिसको मैंने list out किया है कि आप किसी भी organic compound का जब आयू pack naming करेंगे तो आपको word root लगाना ही है ये आपको add करना ही है और one degree suffix ये add होंगे ही one degree suffix में कौन कौन है एन अगर सारे के सारे single bond है कोई pipe bond नहीं है तो एन लगेगा अगर एक भी pipe bond आ जा रहा है तो इन लगेगा और अगर एक भी triple bond आ रहा है तो आइन लगेगा राइट similarly word root जो longest carbon chain आप सेलेक करेंगे अगर वो 2 carbon के है तो इत, तीन carbon के तो प्रोप and so on यूनो अरेड़ी तो ये दोनों चीज़े क्या है आप organic chemistry में किसी भी compound का आयू पैक नेमिंग करें ये दोनों चीज़े तो आएंगे इसलिए हमने लिखा है must ये दोनों चीज़े आएंगे बाकि जो तीन चीज़े है जैसे two degree suffix तो ये अगर functional group present होगा तो आएगा नहीं present होगा तो नहीं भी आएगा right similarly one degree prefix तभी आप लगाएंगे जब cyclic कोई structure होगा अगर cyclic structure है तभी one degree prefix आएगा otherwise नहीं आएगा right similarly two degree prefix कब आएंगे जब आपका halogen कोई group लगा होगा attach होगा halogen या nitro या फिर ether अगर ये सब functional group है तो ही two degree prefix आएगा right तो यहाँ पे आप समझ लें कि word root and one degree suffix is fixed must यह आएगा ही बाकि जो तीन है वो depend करता अगर वो compound में present है तो आएंगे नहीं present है तो नहीं भी आएंगे right now एक और जो important point है कि जब आप priority order जो आपको trick दे रखाऊ उसको जब आप assign करेंगे priority order से कोई एक ही functional group आपका suffix बनेगा that means वही पीछे add होंगे बाकि जितने भी functional group होंगे सब के सब आपके कहाँ प्याजाएंगे two degree prefix में इस point को clearly समझे अगर एक से ज़्यादा functional group होगा तो priority order के basis पे कोई एक functional group आपका two degree suffix में आएगा बाकि सब के सब किसमें आजाएंगे two degree prefix में इसलिए मैं कहता हूँ इसको ये वाला जो है कौन-कौन hello, nitro and ether वाले ये permanent based जती वाले है permanent based जती मतलब समझे कि इनको always पहले लिख देना है इनका कोई इज़्यत नहीं इसको पहले लिख देना, right और अगर एक से ज़्यादा functional group हो तो जितने भी functional group होंगे उसमें किसी एक कोई priority मिलेगी तो बाकि सब के सब two degree prefix में जाएंगे तो उसको मैं बहलूँगा temporary based जती temporary based जती in the sense कि अगर वो अकेला होता तो वो suffix में आता बट अगर 3-4 के साथ है तो फिर उसकी इज़्यत थोड़ा कम हो जाएगी क्यों? क्योंकि उसमें से किसी एक को इज़्यत मिलेगा मतलब एक two degree suffix में जाएगा बाकी सब के सब two degree prefix में आ जाएगे इसलिए वो temporary based जती वाले वासनोज मैं आगे लेकिन ये permanent always two degree prefix में ये तभी उज़ोंगे जब कोई cyclic structure होगा और ये दोनों दो must है आएंगे ही तो ये पहले ये point functional group के case में naming आपको वही से start करना होता है numbering वही से start करेंगे तो one, two, three, four तो इसका नाम क्या हुआ द्यान से देखो three पे nitro चार कारवन है तो but two पे double bond है तो two in और जो functional group है वो oic acid आप लेंगे तो मैं इससे ये चीज़े समझाना चारू द्यान से देखो word root is what ये आपका word root हो गया ये ये use हो गया must है और in या in या iron जो यहाँ use हो राइट तो ये आपका must है ये आए गया इसलिए किसी भी organic compound का आपक नेमिंग करेंगे आप तो word root and one degree suffix is fix ये तो आए गया ये जो oe acid आया है oe acid ये क्या आपका यही है two degree suffix और ये जो nitro आया है यही क्या आपका two degree prefix तो वही मैंने बोला कि किसी भी organic compound का जब आप नेमिंग करते हैं तो ये order always follow होगा two degree prefix पहले आएंगे अगर cyclic structure आ रहा है तो आई hope ये clear होगा now अब हम बात करते हैं वो trick की जिससे आप किसी भी आई उपक नेमिंग वाले question को बहुत easily कर लोगे कैसे तो रफी सर का ये trick जान में रखो सबसे पहला point हमने क्या लिखा है priority order को पहचान लो तो वो simple है क्योंकि उसका मैंने trick दे रखा है car से any sister ऐसा कल बोली I'm a sign a I's chore को hall से नहीं 231 room से बाहर फेको नाला में तो ये trick मैं दे रखा हूँ तो उससे आपको पता लग जाएगा कि कौन functional group priority order में पहले है एक बार उसका priority order आपने assign कर लिया तो उससे आपको चार option given होंगे तो उससे आपको पता लग जाएगा कि end में क्या लगेगा जैसे यहाँ पे O1 लगेगा क्योंकि ये priority order में पहले है अगर मालो कहीं पे priority order alcohol है aldehyde है right और ketone है तो you know priority order में aldehyde हैंगे तो last में क्या लगना चाहिए अल तो आप वो option को चेक करेंगे जिसमें last में al लगा हुआ है तो ये point का ये मतलब है कि उससे आपको end में क्या add करना है वो पता लग जाएगा priority order से similarly priority order से ये भी आपको पता लग जाएगा कि जो functional group है अगर वो dawn है तो numbering हमको वहीं से start कर देना है अगर वो dawn functional group होंगे क्योंकि dawn जहां ख़रा होता है वहीं से line start होती है तो dawn functional group होना है वो भी मैंने list out किया 1 से 9 वाले जो priority order में जितने भी carbonil वाले हैं जैसे carboxylic acid है aldehyde है आपका right cyanide है ये सब dawn functional group है तो इस case में numbering वहीं से start हो जाती है अगर ये नहीं है तो जो priority order में जो group पहले आते हैं तो उसका locate या उनका position numbering में lowest रखना है तो उससे भी हमें idea लग जाता है that is called lowest position कि वो lowest position पर आना चाहिए तो उससे भी हम option eliminate कर सकते हैं now second point वाई है कि अगर dawn functional group man chain में नहीं आता है कहीं कहीं पर ऐसा होगा कि dawn functional group का mention में नहीं होगा तो अब उसको आपको full name लिखना है that means उसको fully इज़त देना जैसे for example इस type का कोई condition आ गया इस type का आपको condition आ गया तो you know ये dawn functional group है right अब ये dawn functional group है लेकिन carbon की chain अगर select करेंगे तो one ही हो पाएगा क्योंकि आप open chain से ring में नहीं जा सकते और ring से open chain में नहीं जा सकते तो इस case में एक carbon की chain तो बना नहीं सकते तो आपको यहां से start करना पर रहागा one two three four five six तो आपका जो ये man functional group है वो देखो जो main chain है उसमें नहीं आया तो वही point है कि अगर dawn functional group आपका main chain में नहीं आता है तो in that case इसका नाम जो लिखना है वो पूरा पूरा लिखना है इसको fully जद देना like carbaldehyde अगर carboxylic acid होता है तो carboxylic acid तो ये point आपको clear होना चाहिए तीसरा point that is very very important कि longest carbon chain आपको select करना है बट ये point कहीं कहीं पे थोड़ा दिक्कत में भी आएगा कैसे अगर dawn functional group होंगे तो हो सकता है कि वो longest carbon chain ना भी हो क्यों क्योंकि numbering वहीं से start करना होता है तो dawn functional group को अगर शोर दा जाए तो बाकी case में आपको कोशिश करना है कि longest carbon chain select करें ओके चौथा point इससे भी बहुत सारे option को अप्लिमिनेट कर सकतो अलफा बेटिकल order को follow करना अलफा बेटिकल order को follow करने का मतलब क्या है कि जो alphabet में A B C D आते हैं वो जो भी नेम होंगे like amino है तो पहले A आया उसमें इस टाइप से राइट बट ध्यान रहे कि die, tri, tetra जो आप number को बताते हैं वो priority order में that means alphabetical order में वो consider नहीं किये जाते हैं और एक last में जब आप suppose करो कि यह सब चीज़े same हो रही हैं इन सब चीज़ें से नहीं आप identify कर पार option तो last में आपको यह भी काम आएगा कि sum of all locant आपको करके देखना है वो जिसका minimum होगा ज्यादा chances है वो ही आपका answer होगा तो यह है रफी सर का trick ध्यान से देखो मैं just एक मरत summarize कर रहा हूँ कि आपको priority order पहले check कर लेना है उस trick से उससे आपको end में क्या add करना वो पता लग जाएगा और उस functional group का lowest position रखना है उससे आपको option eliminate हो जाएंगे अगर यह नहीं हुआ तो आपको alphabetical order को follow करना है उससे भी आपको option eliminate हो जाएंगे अगर यह सब चीजे सेम हो जा रही है तो sum of locate से आप option को eliminate कर सकते हो तो इस point के थुरू मैं आपको बहुत सारे problem solve करके बताता हो कि कैसे हम 4 option given होगा तो आपक naming के question को easily कर सकते है एक point और यहाँ पे हमने mention किया है कि अगर locate position same है from both side जैसे इस case में देखो अगर किसे ने numbering इधर से किया 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 और इधर से किया तो दियान से देखो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 तो दोनों तरह से आप आफ आइधर side से numbering कर लो इस case में क्या होगा है कि दोनों side से same locate position हा रहा है जैसे इधर 2 पे double bond है यहाँ पे triple bond है यहाँ पे 4 पे होगा यहाँ पे 4 पे मिधा ले इधर 5 पे मिधा ले इधर भी 5 पे मिधा ले तो अगर दोनों तरफ से ध्यान रहे, अगर दोनों तरफ से same locate position सबकुछ same अगर आ जाए, तो in that case double bond को priority देना over triple bond, इसलिए आपकी numbering इधर वाली correct होगी, यह point important है, कहीं कहीं पे इस point का भी use हो जाता है, but condition है, कि अगर दोनों तरफ से numbering करने पे locate position everything जब same है, तब double bond will get priority over triple bond तो I hope यह आपको point समझ में आ गया होगा, आप इसको एक मरतब अच्छे से summarize कर ले, तो अब हम बात करते हैं application की, तो ध्यान से देखे, मैंने यहाँ पे चार problem लिया है, कैसे solve करते हैं, जैसे पहला यह है और चार option given है, आप कैसे eliminate करोगे, तो अब ध्यान से देखो, तो इस से start करना है, तो 1, 2, 3, 4, 5, 6, तो अब numbering यहीं से start होगा, तो last में क्या आएगा, oic acid आएगा, तो ध्यान से देखो, oic यहाँ पे है, यहाँ पे 6 पे कहरा है, oic, तो 6 पे दोगा ने, क्योंकि numbering में से start होगा, तो यह option गया, कैसे exam में करते हैं, यह option गया, similarly 6 यहाँ पे कर है, तो hex hex यह भी सही है, अब ध्यान से देखो, तो 2 पे ही methyl है, right, 2 पे methyl है, और 5 पे oxo है, अब यहाँ पे ध्यान से देखो, तो 5 पे oxo यहाँ है, और 2 पे methyl यहाँ पे, यह formal नहीं है, क्योंकि formal dehyde नहीं है, यह ketone है, तो oxo वाड यूज करेंगे, और 2 पे methyl है, priority order, alphabetical order ध् no, उसके बाद m के बाद हो, तो यह भी follow हो रहा है, इसलिए यहाँ पे option क्या रहेगा, one, simple, इस तरीके से आपको करना है, अब हम बात करते है, question number 2, कि इसमें आप से पूछा जा रहा कि कौन priority order का correct order है, right, तो वही अपना रफी सर का simple trick लगा, कि car से any sister ऐसा कल बोली, Ima, तो यह amide जो वो बाद में आता है, यह पहले आ गया, इसलिए यह option गया, यहाँ पे देखो, car से, से आ गया, any sister ऐसा कल बोली, Ima, साइना, तो यह बरावर order में आ रहा है, तो यह हो गया, यह क्यों गलत है, क्योंकि आप देख सकतो, इसमें NS2 को पहले कर दिया है, right, और यह क्य question क्या हो जाएंगे, wrong हो जाएंगे, now question number 3, तो आप इसमें ध्यान से देखो, तो आपके पास total चार functional group है, एक लडी हाइड, एक कीटोन, एक डवल बांड, एक यह नाइट्रो, चार functional group है, तो इसमें से किसी एक को priority मिलेगी, और priority order के विशिस पे, you know, aldehyde सबसे पहले आता ह है, तो इसको two degree suffix में लिखेंगे, बाकि यह वाले, जो कीटोन है, अगर other functional group नहीं होता, तो फिर यह two degree suffix माता है, लेकिन अभी यह two degree prefix में चले जाएंगे, that is temporary बेज जाती, right, यह आपका one degree suffix मा जाएगा, in, और यह तो always permanent बेज जाती वाले थे, two degree prefix माता हैंगे, now the question is, कि आपको पता लग गया कि priority order में यह पहले आते हैं, और dawn functional group है, तो numbering यह से start होगी, तो यह one, यह two, यह three, यह four, यह five, यह six, और यह आपका seven, right, तो यह अपने numbering कर दिया, अगर हमें options अब जाना हो, तो you know कि priority order में अगर यह आया, तो last में all word लगना चाहिए, all तो आपका sum मे लगा हुए, और यह जो all है वो one पे यह right, और ध्यान से देखो three पे क्या होना चाहिए आपका, oxo group और four पे आपका in word, तो देखो ध्यान से देखो कहां पे three पे oxo है, three पे oxo है, और four पे in है, right, और total seven carbon के तो heft word है, तो यह hex था, तो इसलिए यह option तो वैसे भी नहीं था, right, और in में थे, but four पे आपका double bond आ रहा है, four position पे, तो यह थिरी थिरी था, तो यह गया, इसलिए option क्या हो जाएगा, c, और ध्यान से देखो alphabetical order, m के बाद n, n के बाद o, यह भी follow होना चाहिए, इन सबसे भी हम पहचान सकते, तो just मैं आपको एक idea देना चाहरा हूँ, कि आपक आप correct option तक चले जाओगे, अगर रफी सर के वो चार point को अगर आपने अच्छे से समझ लिया तो, तो द्यान से देखो, m, n, o, यह order follow रहा था, यहाँ पे इससे भी हम cut कर सकते, m के बाद o, फिर n किया, इसलिए यह गया, m, n, o, यह तो follow रहा था, but you know, 1, 2, 3, 4 पे in था, 3 पे क्या, इसलिए यह गया, और longest carbon chain, heft थी, 7 carbon की, यहाँ पे hex क्या, इसलिए यह गया, ऐसी तरह की से आप option को eliminate कर सकते हैं, now question number 4, तो अगर आप ध्यान से देखो, तो अगर मैं इधर से करूं, तो 1, 2, 3, 4, 5, 6, right, तो कहां-कहां पहारा ध्यान से देखो, 2 पे और 4 पे, 2, 3, 4, 5, 6, तो यहाँ पे भी 2 पे double bond आ रहे हैं और 4 पे, तो दोनों तरफ से numbering, जो pi bond की position वो same हो रही है, तो ऐसे case में आपको बताया था एक point, फिर हम double bond को priority दे देते हैं, और वैसे भी इधर lowest, low end position हो जाएगा, तो आप ध्यान से देखो, तो क्या होने वाला है, 2 पे bromo हो आना चाहिए, 2 पे bromo, दो option में, और 6 करवन की channel है, तो hex, तो यह भी है, क्योंकि यह दो option तो और रेड़ी eliminate हो चुके आपके, now next ध्यान से देखो, 1, 2 पे in है और 4 पे in है, तो अब ध्यान से देखो, पहले e आएगा alphabetical में, तब उसके बाद y आएगे, तो 2 पे e और y, त लिए यह गया, next question number 5 देखिए, कि यहाँ पे हमें इस structure का naming करना है, और बहुत सारे बच्चे तो इसको देख करके डर जाते नहीं करते हैं, जबकि मैं simple trick से बता रहा हूँ, देखो, बहुत इसली आप कर लोगे, सबसे पहले, एक point हमारा यह भी है, कि alphabetical order को follow करना है, तो कर Dep22 तो क्या होगा बैंजल-डी-ःइड होगा,id, बैंजल-डी-ःइड मतलब Benzene-Auld-इड है, तो यहाँ पे देखो nitrogen-जल-डी-ःइड कर दिया है, तो यह गलात होगा, क्योंकि Nitro को दे दिया है, यहाँ पे भी वह चीज क्या है, तो यह दो न हो गया, तो बचा कून, कर तो ध्यान से देखो बाकी चीज मैंने सोचा ही नहीं तो बहुत एजिया और यहां पर क्या फॉलो रहा है तो ध्यान से देखो A उसके बाद H उसके बाद N फॉलो रहा है राइट next question number six ऐसे question के बारे बता रखाऊं कि यह down functional group है आपका राइट और और परारिटी और में पहले भी आता है लेकिन यह parent chain में नहीं आ पाएगा क्योंकि side chain में आ गया राइट तो आपको इसका नाम इज़्जस से भी लिखना पड़ेगा you know already इसको कैसे लिखेंगे हम तो cyclo word तो लगेगा cyclo pentane और carboxylic acid word यूज़ करना परेगा तो इसने क्या क्या cyclo pentanoic acid तो यह गलत हो गया cyclo pentanoic acid से गलत हो गया अब ध्यान से देखो cyclo pentane carboxylic acid तो यह एक chances है यहाँ पे भी pentanoic acid और यह तो pentanoic carboxylic यह दो दो बरतवा oic तो यह तो वैसे ही गया राइट और चुकि आपका dawn functional group man chain में नहीं आ पा रहा है तो इसका नाम इज्जा से लिखना है तो क्या लिखना पड़ेगा carboxylic acid इसलिए कौन सा option होगा भी अब दियान से देखो और numbering कैसे करते हैं one two three four four पे bromo two पे methyl आज के lecture में हम बात करेंगे general organic chemistry में electron displacement effect के बारे में और name से क्लिए रहे कि यहां पर electron क्या होगा अपनी जगा से shift होगा displace होगा और यह जो electron है वो bonded भी हो सकते हैं non bonded भी हो सकते हैं तो हम detail में आगे देखेंगे ही तो यह जो electron displacement effect होता है यह actually दो टाइप के होते हैं एक को हम बोलते है permanent effect और एक को बोलते है temporary effect दो पर्मानेंट वर्ड से ही किलिए रहे permanent in the sense आपके पास जो भी molecule है suppose करो मैं एक molecule लेता हूँ suppose करो मेरे पास यह तो यह मेरे पास एक molecule है तो permanent effect का इसका क्या मतलब है कि इस molecule में वो effect always operate होगा irrespective of कि इसके surrounding में क्या है इसके चारों तरफ कोई solvent ले लिया है कुछ भी ले लिया है इसके surrounding में क्या है इससे इसको मतलब नहीं है इसमें वो effect operate होता रहेगा तो ऐसे effect को बोलेंगे permanent effect और यह तीन है मारे पास एक को बोलते है inductive जो आज की इस video lecture में हम discuss करेंगे और inductive को मैं अब आगे से i word से दिखाऊंगा उसका first letter i inductive वैसे ही दूसरा effect mesomeric effect है या फिर उसको resonance effect भी हम बोल सकते हैं जिसको मैं m या r से represent करूँगा आगे से and next hyperconjugation third effect permanent effect में जिसको मैं hc से represent करूँगा वैसे ही temporary effect का क्या मतलब है name से clear temporary effect in the sense कि again आपके पास जो compound है या molecule है इसमें यह effect तभी operate होगा जब तक आपका surrounding में वो चीज present है that means यह अगर ऐसे है तो यह इस form में आस आता है इस form में यह कब तक होगा जब तक आप कोई solvent या nucleophile add करके रखोगे तो यह इस condition में रहेगा जैसे इस solvent को हमने हटा लिया तो फिर यह इस से इस condition में convert हो जाएगा तो इसलिए इसको वो rate temporary मतलब depend करता यह कि अगर कोई present है तो रहेगा नहीं है तो नहीं रहेगा तो इसलिए इसको temporary और very less इसके बारे में ज्यादा अपने को पढ़ना नहीं है इसका नाम है electromeric जिसको मैं E से represent करूँगा तो चलिए अब हम बात करते हैं inductive effect के बारे में तो जो inductive effect है उसको transmission effect भी बोलते हैं और उसमें important point क्या है पहले समझ लो आप पहला point तो यह है कि यह effect operate ही क्यों होता है तो generally इस effect का जो main reason होता है वो electronegative difference होता है electronegativity difference आने की वज़े से यह effect operate होते हैं इसी वज़ा से यह distance पर depend करते हैं that means 3 carbon तक ही हम इसका effect assume करते हैं उसके बाद मानते हैं कि इसका effect नहीं होगा इसलिए यह distance पर depend करता है 3 carbon का मतलब क्या है कि जिस carbon पर group लगा हुआ है उससे 3 carbon किसी भी direction में तो वहीं तक यह effect operate होता है उसके बाद इसका effect almost zero हो जाता है तो इसलिए यह distance dependent है नाव यह operate जो होता है वो generally वो sigma bond के थूरू एक खिचाव होता है pulling होता है electron का shared electron का इसलिए बोलते हैं operated थूरू sigma electron नाव partial shifting होती है इसमें ऐसा नहीं है कि electron अपने घर को छोड़के चला जाएगा अपने orbital को छोड़के चला जाएगा always partial shifting होता है इसलि और वो खीच रहा होगा तो minus और अगर दे रहा होगा तो plus तो यह partial shifting होती है यहाँ पर इसको मैं practically feel भी कराता हूं और वही last point है कि third carbon के बाद इसका effect हम मानते है जीरो तो देखो यह तो हो गई जो मैंने पहले बताया था यह सब important terms हो गए now अब हम इसको feel कैसे करेंगे day to delay left म कैसे connect करेंगे तो देखो बहुत simple है और just यह समझाने के लिए इसको ज्यादा serious नहीं लेना है जैसे suppose करो कि आपके सामने वाली खिर्खे में आपकी crush रहती है तो आप always क्या रहेंगे जो आपकी खिर्खी होगी उससे attracted रहेंगे उसकी तरफ जागते रहेंगे तो आप ज्य आपका जो खिचाव है वो उधर की तरफ है तो ऐसे effect को बोलेंगे हम inductive effect I hope clear होगा now electronegativity पे जब यह depend करता है तो बहुत सारे बच्चे को electronegativity मालूमी नहीं होती है तो मैंने उसके लिए भी बहुत simple सा tricks लाया है कि एतने ही element का आपको electronegativity याद रखना और वो कैसे तो व lithium का one यह सबको याद रहका है पहला element S block का one है उसके बाद आपको क्या करना 0.5 increase करते जाना है कितना 0.5 increase करते जाना है तो वान में 0.5 increase करूंगा तो कितना होगा 1.5, 2, 2.5, 3, 3.5 and 4 periodic table का सबसादा electronegative element fluorine आगया राइट तो यह electronegativity value ही हमने याद करवा दिया आपको तो यही सब group carbon पर लगे होंगे तो आपको देख लेना कि carbon से ज़्यादा electronegative है तो अपनी तरफ electron खीचेगा कम है तो वो carbon को electron देगा ओके next वाले को कैसे ज़्याद रखेंगे तो you know down the group electron negativity decrease होती है तो 1 से कम हो जाएगा that means कितना हो जाएगा 0.9 और कितना increase करना है 0.3 increase करना है तो 0.9 को आपको कितना हो जाएगा 1.2, 1.5, 1.8, 2.1 अब next इन सब का कैसे ज़्याद रखेंगे तो उसके हमने एक सिंपल सा यहां पर ट्रिक लगाया pH होता है राइट हम आयनी की क्लिवन परेंगे तो जो phosphorus का है वही hydrogen का है इसमें मैंने hydrogen नहीं लिखा phosphorus का 2.1 है तो hydrogen का भी कितना होगा 2.1, almost same, sulfur का कैसे ज़्याद रखेंगे iodine, sulfur और carbon यह तिनों को मैंने ISC words है, inter of science, right, ISC, तो जो iodine का वही sulfur का वही carbon का है, carbon का आपको मालूम है 2.5, तो sulfur का भी कितना हो जाएगा 2.5, और iodine का भी आपका कितना हो जाएगा 2.5, कुलोरीन का, तो 0.5 increase करा दो, तो almost 3 का असपास होता है, right, but nitrogen से थोड़ा less होगा, और 3 और 2.5 के बीच में कितना होगा 2.8, क्योंकि down the group, electronegative difference होती है, तो यह मैंने electronegativity का direct value ही लिखवा दिया, जिससे हम इसका proper use कर सकते हैं, और वो भी कहां, तो देखिए, यहां, कैसे use करेंगे, देखो, carbon पे आपका कोई group लगा होगा, right, carbon पे आपका कोई भी group लगा होगा, तो वो group carbon के साथ क्या कर रहा है, उस effect की हम बात कर रह point, कि यह group carbon से ज्यादा electronegative हो गया, more मतलब, group जब वो more electronegative है carbon से, तो क्या करेगा वो, यह जो shared electron है आपके, तो यह जो shared electron है, इसको अगर group अपनी तरफ खीच रहा है, तो वो कब खीच सकता है, जब वो carbon से more electronegative होगा, तो इस group का बोलेंगे हम कौन सा effect है, minus effect, मतलब, electron क withdraw कर रहा है, तो इसलिए ऐसे group को बोलेंगे, electron withdrawing group और electron accepting group, accept भी कर रहा है, तो उसको short form में EWG या EAG बोलूँगा, जैसे जितने भी more electronegative होगे, all halogen, nitrogen, oxygen, सब क्या हो जाएंगे, electron accepting group, या फिर electron withdrawing group, वैसे ही carbon से जो group लगा है, अगर suppose करो कि उसके electronegativity कम है, less है, carbon से, तो फिर इस case में क्या होगा, कि ये group ही carbon को electron देगा, तो electron का follow कि साइड होगा, इस साइड से, ऐसे, group की तरफ, तो एक तरह से group क्या काम कर रहा है आपका, electron donate कर रहा है, तो इसलिए उसको बोलेंगे electron donating group, या फिर उसको short form में EDG बोलेंगे, या फिर electron releasing group बोलेंगे, ERG, electron releasing group, या फिर electron donating group, तो ये सब एक ही बात है, और वो case जहाँ पर हम कुछ भी effect नहीं लेते हैं, वो hydrogen वाला, अगर carbon से hydrogen attached है, तो हम मानते हैं कोई effect नहीं है, otherwise कोई भी group attached हो, इवेन दो carbon ही क्यों ना attach हो, उसका effect आएगा, और कौन सा effect आएगा, वो हम discuss करते हैं अगले part में अब हम बात करते हैं, group के effect के बारे में, तो देखो very simple है, कि मैं इस तरह से एक general लिया हूँ, कि ये carbon की chain होगी, और उस पे जो group लगा होगा, तो इसका कौन सा effect होगा, ये हम कैसे identify करेंगे, तो देखो अगर इस group पे, गलती से अगर positive charge आ गया, suppose को आपने देख लिया, कि ज तो carbon की chain है, उस पे कोई group लगा, उस पे positive charge है, जैसे NF3, और nitrogen से attach होगा, तो इसलिए nitrogen ने 4 bond बना लिया, 3 fluorine के साथ, एक carbon के साथ, इसलिए उस पे plus आ गया, तो NF3 plus, NH3 plus, इस टब का जैसे group पे positive charge देखे, तो वो always minus size हो करेंगे, क्योंकि positive का मतलब हम कैसे think कर रहे हैं, कि उस similarly, वो सारे element जिसके electron negativity carbon से ज़ाद हो जाए, जैसे NO2, तो nitrogen ही more electron negative है, फिर oxygen तो दोनों मिल करके खीचेंगे, या cyanide, तो cyanide में क्या हो रहा है, कि यहाँ पे SP hybridization है, इस वज़े से भी nitrogen अपनी तरफ खीचेंगे, more electron negative है, aldehyde या acid वाले, halogen, fluorine, chlorine, bromine वाले, तो यह सब क्या कर लगाएंगे, carbon से electron को अपनी तरफ खीचेंगे, इसलिए, minus i group होंगे, similarly, अगर मालो की carbon carbon stem हो जाता है, तो वहाँ पे क्या concept लगाएंगे, कि hybridization क्या, अगर SP hydrogen है, तो यह ज़्यादा electronegative होगा, क्योंकि percentage is 50% है, तो इसलिए, उस case में आपको यह वाला order follow करना है, कि SP वाले carbon की electron negativity ज़्यादा होगी, उससे कम SP2, उससे कम SP3, now, अगर plus i effect के बारें बात करें, तो वो सारे group जिस पे negative charge आ जाए, तो negative आ गया, और reduce के पास electron है, तो वो क्या चाहेगा, किसी को देना चाहेगा, दे करके हटाना चाहेगा, तो इसलिए, यह electron donating group होंगे, plus i so करेंगे, तो always यह पल जैसे NH मानस है, कहीं पर, कहीं पर O मानस है, तो इसके यहाँ पर यह नहीं सोचना है, फिरकिन nitrogen more electron negative, oxygen more electron negative, अगर negative charge आ गया, तो always plus i so करेंगे, जितने भी alkyl group है आपके, जब alkyl से एक hydrogen हटा देंगे, तो alkyl बनता है, जितने भी alkyl group है, सब के सब plus i, और जितना ज आपका 2 degree वाला, that means, इस carbon पे 2 CH3 हूँ, तो फिर इनका ज़्यादा plus i effect होगा, तो आई ओप ही आपको minus i effect कौन group सो करेंगे, plus i कौन सो करेंगे, वो समझ में आ गया होगा, नाउ यह सब तो हो गई, समझाने वाली बात, actual इसका application क्या है सर, वो बताओ, इसको apply कैसे करना, इस जो, कि आपको question कैसे पूछे जाएंगे, कार्वो केटायन होगा, that means carbon पे plus charge होगा, या free radical होगे, that means carbon पे एक electron होगा, तीन bond बनाने के बाद, एक electron, free electron, तो free radical बोलेंगे, या फिर basic character का order पूछा जाएगा, इन तीनों ही case में, अब मैंने जो connect के अपने trick को कैसे, कि कार्वो के carbon के पास क्या है, electron की कमी है, free radical का भी मतलब क्या हो गया, कि अभी भी कार्वो के पास, octate complete नहीं हो, साथ ही electron है, valence cell में total, तो वो भी electron deficient है, basic को मैंने कैसे connect किया, before basic, before beggar, भिखारी, poor, तो ये सब के जो carbon आपको दिखेगा, free radical दिखेगा, या basic character का order पूछा, ये तीनों ही क तो आपने कैसे connect किया, कि ये लोग beggar हैं, भिखारी हैं, अब तुम ये सोचो, अब poor person क्या चाहरा होगा, कि कोई उसको electron दे दे, कोई उसको पैसा दे, तो वही चीज़ा यहाँ पे, simple day to day lab से connect करो, तो जब भी carbon, free radical या basic character का order पूछे जाएगा, तो that means वो क्या हो चुके है एक beggar हैं, तो वो क्या expect करेंगे, तो definitely जो donor लोग होगे, पलस आई मतलब क्या होगा, donor, right, तो ये donor लोग होगे, तो donor लोग इसको क्या करेंगे, stabilize करेंगे, तो that means donor इसको support कर रहा है, और जो acceptor है, जो खीच रहे हैं, तो उसको क्या कर रहेगा, पोच कर रहेगा, तो इसको increase कराएंगे, कार्व का टायन के stability पुछी जाएगी, increase होगे, फिर रिकल के stability पुछी जाएगी, basic character increase होगा, बट अगर minus I group लगा हुआ है, तो फिर वो सर्चीज क्या हो जाएंगे, decrease हो जाएंगे, similarly, मैंने कार्व नायन और ACD को connect किया, कार्व नायन मतलब कार्वन पे negative charge है, that means, उसके पास extra electron है, electron rich person है, वो right, और A for acid, A for amir, तो इसलिए मैंने इसको किस से connect किया है, कि कभी भी आपको कार्व नायन या acidic का order पूछा जाए, तो कार्व नायन या acidic मतलब amir लोग, तब amir लोग क्या चाहेंगे, कि वो किसी को देना चाहेंगे, right, तो इसलिए जो खीचने वाले लोग होंगे, जो लेने वाले लोग होंगे, वो जल्दी उससे attract होंगे, तो minus I group इसको क्या करेंगे, support करेंगे, और जो donor होंगे, plus I वाले, approach करेंगे, right, simple सी बात है, कि कोई amir परसान है, और दूसरा amir उसको पैसा दे रहा है, तो accept ही नहीं करेगा, right, तो व support करेंगे, donor उसका approach करेंगे, right, तो यह trick का point है, now इसमें एक point और मैं समझाना चाहता हूं, कि कहीं पर भी अगर आपको acidic का पूछा, तो what do you mean by acidic order, acidic का मतलब यह है, कि वो जो भी आपने compound ले रखा, वो H आपको देगा, suppose करो in general मैं ऐसे ले लेता हूं, तो इसका पूछा जा acidic order, 3-4 इस type का आपको compound दे देंगे, तो acidic का पहले mind map के का impression है, कि acidic मतलब वो compound जो आपको H पलस दे दे, और H पलस कहां से जाएगा, यह H जाएगा कहां से, तो उसके लिए ध्यान रखो, वो H कहां attach होना चाहिए, fluorine से, या oxygen से, या nitrogen से, phone word से अधर रखेंगे, अगर आपका hydrogen, fluorine, oxygen या nitrogen से attach है directly, तो वो acidic hydrogen का लाता है, वो जल्दी चला जाएगा, या फिर SP carbon से, that means triple bond वाले जो है, alkyne वाले, उससे attach हो, corner पे, तो वो भी acidic hydrogen माना जाता है, तो कभी भी acidic order पूछे, तो आप क्या करो, जो hydrogen acidic है, उसको पहले निकाल दो, तो जैसे उसको निकालेंगे, त तो आप देखो, यहाँ पे क्या आगा, minus, तो यहाँ पे आगा, minus मतलब, एक curve and nine tap का बन गया, इसलिए मैंने इसको connect क्या है, तो अब उसके बाद इसमें जो group लगे होंगे, वो देखना है, अगर यह group electron देने वाले हैं, तो फिर यह destabilize करेंगे, क्योंकि already इसके पास burden है ही और आप और burden बरहा रहे हो, तो unstable होगा, और अगर कोई खीचने वाले होंगे, तो फिर support करोंगे, क्योंकि इसके पास burden है, इसके पास दुख है, उसको आप खीच रहो, अपनी तरफ उसको ले रहो, तो फिर क्या हो जाएगा, इसका ACD character increase हो जाएगा, वैसे ही अगर basic पहले देने के लिए, तो क्या होना चाहिए, कि पीछे उसके पास support होना चाहिए, अगर मैं किसी को पैसे दे सकता हूँ, तो मेरी financial condition अच्छी होनी चाहिए, तो basic character मतलब loan pair देना है, जैसे support करो, कि यहाँ पे आपने NH2 group लगाया, तो इसके पास loan pair आप इसको देना है, तो जो group इधर लगे होंगे, इधर कहीं पे भी, तो वो कैसा behave कर रहे हैं इसके साथ, अगर यह group इसको support कर रहे हैं, दे रहे हैं electron, तो यह easily दे देगा, क्यों कि इसके पीछे family protection है, ठीक है, करो तुम, हम support करेंगे, अगर मानलो कि group ऐसा लगा, जो electron को खीच रापनी तरफ, तो फिर यह जल्दी देना नहीं चाहेगा, क्यों, क्योंकि इसके पास already vacancy credit होने वाली है, तो वही same चीज़ है, तो इसलिए basic में हमने, या फिर कार्व कटाने, फिर radical में उस condition को आपका connect किया है, कि beef और beggar, that means इसको देना है, तो देने के लिए इसके पास वैसे group होने चाहे है जो इसको support करें, तो plus I वाले support करेंगे, beggar को, और minus I वाले oppose करेंगे, similarly ACD किया, carbonine के stability पूछे, तो Amir word, तो Amir को minus I support करेंगे, खीचने वाले क्योंकि Amir से लोग पैसा लेंगे, और plus I वाले देने वाले उसको oppose करेंगे, तो अब हम कुछ example ले करके आपके इस application या tricks को और भ acidic, तो KA, equilibrium constant of acid, तो जतना ज्यादा acidic होगा, उतना ज्यादा K होगा, तो acidic अगर increase हो रहा है, तो KA भी increase होगा, बट PKA, पKA वाला वो PKA नहीं, PKA, तो PKA जो हो जागा, उतना कम हो जागा, मतलब KA and PKA, always inversely चलते हैं, दोनों एक दुसरे से inversely हैं, तो कभी भी KA का अगर order पुछ जागा, मतलब ACD का order, PKA पूछे, तो ACD का निकाल लो, उसका उल्टा कर दो, वैसे ही, basic जतना ज्यादा होगा, KB, base का equilibrium constant, उतना ज्यादा होगा, मतलब वो reaction उतना फॉर्वन रिजागी, लेकिन PKB की बात करेंगे, तो उतना कम होगा, ओके, तो यह point भी आपको ध्यान में चलिए, अब हम बात करते हैं, application की, तो यहाँ पे ध्यान से देखिए, question number one, कि इन सब का आपको ACD order पूछा गया है, कि कौन सबस्यादा ACD होगा, उससे कम, उससे कम, उससे कम, तो ऐसे question आपको सबसे पहले करना क्या है, कि पहले देखना पड़ेगा, तो सब में देखो, carbox अचलिके सीड है, तो सब का structure पहले quickly अगर draw कर लोगे, तो आपको ज़्यादा समझ माएगा, right, C double bond OH, C double bond OH, C double bond OH, उसके बाद ध्यान से देखो, तो सब पे carbon है, इस carbon पे 3 hydrogen है, right, यहाँ पे carbon पे 2 hydrogen है, और 1 chlorine है, यहाँ पे carbon पे 3 fluorine है, right, और यहाँ पे carbon पे 2 hydrogen है, और 1 chlorine है, अब इन सब का acidic order पूछा गया, suppose कर लेते हैं, यह 1 है, यह 2 है, यह 3 है, और यह 4 है, तो देखो, अब भई हमने बताया था, acidic मतलब, यह जो hydrogen आपका acidic है, क्योंकि यह oxygen cycle है, यह वाले acidic है, यह वाले acidic है, यह वाले acidic है, यह वाले acidic, तो इस hydrogen को हटा देना, हटाने के बाद यह कैसे जाएगा, खुद plus form में चला जाएगा, तो इन सब पे क्या जाएगा, माइनस आने का मतलब क्या हो गया, बात करो, माइनस आने का मतलब burden आ चुका है, दुख या मुसीबत आ चुका है, तो अब इस मुसीबत को जितने लोग share वाले होंगे, उतना easily यह देना चाहेगा, क्यों, क्योंकि इसके दुख को कोई share करने वाला है, और अगर कोई share करने वाला नहीं है, तो नहीं देगा, तो कम acidic होगा, simple, तो लोजिक यह लगाना है, तो यहाँ पे देखो, कि आपका यह जो group लगा हुआ है, वो कैसा है, अलक style क्या सो करते हैं, पलस आई, तो जबकि इसको कैसा चाहिए था, माइनस आई, खीचने वाला, इसके दुख दर्द को अपनी तरफ share करने वाला, लेकिन यह क्या देने वाला है, पलस आई effect है, तो यह ज़्यादा acidic नहीं होगा, यह वाला जो है, क्लोरीन, इसका माइनस आई है, क्यों, क्योंगि कारवन से ज़्यादा एलक्रो नेगेटिव है, तो यह थोड़ा खीच रहा होगा, यहाँ पे तीन-तीन फ्लोरीन मिलके खीच रहें, तो बहुत ज़्यादा खीच रहे होंगे, तीन-तीन लोग इसको अपनी तरफ खीचने कोशिज कर रहे हैं, और यहा कौन हो जाएगा टू फिर लास्ट फॉर उसके बाद लास्ट में कौन हो जाएगे वन क्योंकि यह तो अपोज कर रहे थे यह सब माइनस आई वाले थे सपोर्ट कर रहे थे यह पोज कर रहा था तो इस टाइप के आपको कौशन मिलेंगे जो मैंने एक बेसिक आडिया देनी कोशिस के इस टाइप के आपको फ्रॉल्म कर लोगे सेम सेकेंड कोश्चन में अगें आपसे एसेडिक और पूछा जा रहा है तो अगें हाइडोजन आपका कहां से निकलेगा जो ऑक्सियन से अटच है वही ज्यादा एसेडिक है तो गुरूप का एफेक्ट देखना यहाँ पे कलोरीन यहाँ पे मिथाल यहाँ पे फ्लोरीन आपको एक पॉइंट और बताए कि डिस्टेंस पे डिपेंड करता है तो दियान से देखो कलोरीन बहुत कलोज है तो जब यह हाइडोजन जाएगा तो यह कलोरीन कलोज होने के वज़ाद से एजली उसके लक्टॉन को अपनी तरफ खीश सकता है ज्यादा स्यादा इसका बहुत कम इफेक्ट होगा तो कुछ बच्चे यहाँ पर जाते हैं कि फ्लोरीन ज्यादा एलक्टो नेगेटिव है तो इसको पहले कर देते हैं नहीं डिस्टेंस पर डिपेंड कर रहा है यह बहुत कलोज है इसका ज्यादा इफेक्ट होगा इनकम्प्रिजन ओफ इस इसका इफेक्ट हम मानेंगे कि नहीं भी हो सकता है क्योंकि कारवन काफी दूर हो चुका है जिस कारवन पर ग्रूप लगावा उससे यह ग्रूप काफी दूर हो चुके है तो इसलिए यहाँ पर एसी डिकोडर क्या होगा पहला वन फिर उसके बाद आपका थिरी रहेगा है कि सब कारवन पर मैंने प्लस दिखा है तो आपको बता है कारवकाटाम मतलब बिखारी तो यह क्या चाहरे होंगे कि इसको कोई डोनर मिले तो इसमें डोनर सर्च करो फ्लोरीन तो माइनस आई राइट क्यों मोर एलेक्ट्रो नेगिटिव एनो टू माइनस आई और बहु लेनी की जरौत नहीं है राइट only group के effect पर में गया तो आप खुदी सोच लो आपके सामने आपका answer है राइट क्योंकि यह कार्वकाटान है तो सबसे ज़्यादा कौन थिरी वाला क्यों क्योंकि प्लस आई सो करेंगे और नेगेटिव वाले सारे प्लस आई यहाँ पर फिर तो दियान से देखो NO2 का बहुत ज़्यादा मायनास आई होगा क्योंकि nitrogen भी more electronegative और 2 oxygen भी more तो सब मिल करके काफी खीचेंगे we know that कि fluorine more electronegative लेकिन यहाँ खेला है और यह 3-3 लोग है तो इसलिए इसका overall effect बहुत ज़्यादा हो जाएगा एक यह additive property की तरह भी think कर सकतो तो यह ज़्यादा मायनास है मतलब यह ज़्यादा oppose करेंगे तो इसलिए कौना जाएगा पहले 1 और last में कौना आगा 2 तो मैंने यह कार्व काटान का बताया फिरी रेडिकल का पूस्ता यही order basic character यही order acidic पूस्ता इसका उल्टा कर देते कार्वे नायन का पूस्ता इसका उल्टा कर देते तो कोई एक ध्यान में रखो और एकदम simple connect करके day to day आप से feel करने कोशिस करोगे जिस दिन तुमने subject को feel कर लोंगा resonance को क्या बोलाएंगे रजो ओके तो रजो के बारे में कुछ important point वहले जान ले कि रजो में क्या-क्या है तो पहला point यह है कि जो रजो है वो है क्या actually तो that is nothing but delocalization of pie electron और loan pair पाई electron या loan pair का delocalization मतलब घूमना फिरना वो एक जगा पे नहीं रहेगा एक atom से दूसरे atom पे दूसरे atom से तीसरे atom पे तो इसमें हम वही बात करने वाले है कि delocalization of pie electron और loan pair ध्यान रहे इसमें atom की shifting नहीं होते है resonance में कभी भी atom shifting नहीं होते है ओके चलिए second point पाते हैं कि जो resonance होगा उसके लिए condition यह है कि molecule जिस molecule में resonance की बात कर रहे हैं वो planar होना चाहिए या फिर एक और यह condition हो सकता है कि जहां तक resonance हो रहा है वहां तक के जो सारे atom है वो एक plane में होनी चाहिए यह condition होगे रज्जो की next point is कि जितने भी resonating structure आप बनाएंगे तो उसमें charge maintained रहेगा अगर मानलो कि starting में आपका जो molecule या structure था उसके कोई charge नहीं था तो उसके जितने भी RS आप बनाएंगे resonating structure तो उसमें किसी पे भी charge नहीं आना चाहिए अगर minus 1 का charge है तो समें minus 1 का charge maintained होना चाहिए तो तीसरे point का भी मतलब है कि charge should be maintained in all resonating structure जो हम different structure ड्रॉ करेंगे जो आगे हम देखने वाले fourth point कि it is distance independent यह जो है distance पे depend नहीं करता है जबकि inductive effect करता था right तो it is distance independent इसलिए यह उससे ज़्यादा क्या होगा effective होगा right या stronger effect होगा और it is a permanent effect we already know fifth point is कि due to resonance होता है मलब resonance हो ही क्यों हो रहा है तो रज्जो इस वज़ा से हो रहा है इसकी वज़ा से क्या होता है stability increase होता है और potential energy decrease होता है potential energy को हम कैसे relate करेंगे आपे potential energy का मतलब हमारे लिए क्या हो गया stress या दूख या पीरा कस्ट जो आप समझो तो वो जतना कम होगा उतना stability रहेगी तो stability resonance है क्या होता है stability increase होती है that means potential energy कम होती है next point कि जतना ज्यादा resonating structure आप बनाएंगे उतना ज्यादा stability होगी that means दुख को जतने ज्यादा लोग बाटने वाले होंगे obviously वात है वो आदमी उतना easily survive करेगा उतना उसको easy रहेगा जीना right next point is seven point कि जो RS that means resonating structure या फिर canonical structure right CS तो RS कहीं पर लिखा हो या CS लिखा हो यह सब समझ जाना यह short form यूज़ कर रहा हो तो यह सब जो है वो hypothetical है यह हम लोग draw करेंगे यह actual में हो रहे या नहीं हो रहे यह किसी को मालूम नहीं राइट बट इस concept को यूज़ करकर के हम सारे result तक पहुँच पा रहे इस लिए इस theory को accept कि हुए तो it is a hypothetical phenomenon right तो actual में है क्या सब तो actual जो है वो resonance hybrid है तो resonance hybrid आरेच short form में बताएंगे वो actual है और वो बनता कैसे है तो जितने भी आपके RS है उनके contribution से बनता है तो चलिए अब हम बात करते हैं tricks की जिसके लिए मैं जाना जाता हूँ तो देखो रज्जो के लिए जो trick लेके आया हूँ मैं रज्जो आपको बता रखना हूँ resonance को प्यार से मैं बोलूँगा रज्जो तो जैसे देखो एक हाथ में 5 उंगली है वैसे ही रफी सर के 5 point है resonance के लिए अगर इसको आपने समझ charge is in conjugation with pi bond हो that means positive charge के बाद single bond है sigma bond उसके बाद फिर pi electron हो pi bond हो तो वहाँ पर resonance होगा एक point जो यहाँ पर मैं में मेंशन करना चारूँ पॉजिटिव चार्ज का यह मतलब क्या है यहाँ पे vacant orbital होना must है vacant orbital होना चाहिए positive charge नहीं भी है तो भी चल जाएगा vacant orbital का होना जरूरी है okay for example दियान से देखो positive single double क्या यहाँ पे हो रहा है yes देखो positive उसके बाद single fit double तो इसको तलब इसमें resonance हो जाएगा ऐसे चेक करना है similarly यहाँ पे दियान से देखो तो यहाँ पे कोई positive charge नहीं है but vacant orbital है कि बोलोन ने भी तीन ही bond बनाया तो vacant orbital यहाँ पे आ गया single और फिर ये double तो यहाँ भी resonance हो जाएगा ओके वो केसे जहाँ पे resonance नहीं होगा जैसे ऐसा कहीं पे है NH3 प्लस CH double bond CH2 अगर ऐसा है तो आपको क्या लगेगा कि positive single double यह सर नहीं बता है था resonance हो जाएगा नहीं सर का यह क्याना है कि positive charge जरूरी नहीं है जरूरी क्या है vacant orbital तो यहाँ पे nitrogen पे positive इस लिए आया है क्योंकि इसने 4 bond बना लिया तो यहाँ पे कोई vacant और vital नहीं इसलिए इसमें resonance नहीं होगा तो I hope point number one clear होगा जब भी आपका positive single double I that means वहाँ पे resonance होगा positive का मतलब vacant और vital है यह ध्यान में रखना है चलिए अब हम आते है point number two पे जब भी आपका loan pair या फिर negative charge उसके वाँ single bond है फिर pi bond that means loan pair या negative charge is in conjugation with pi bond तो वहाँ पे resonance होगा for example जैसे यह loan pair है suppose करते हैं कारण पे loan pair ने यह negative charge होगा negative charge single और यह double तो देखो negative single double अगर यह sequence को follow कर रहे हो यह follow हो रहा है मतलब वहाँ पे resonance हो जाएगा यह रफी सर्गा ट्रिक है जिससा आप इजली पैचान सकत क्योंकि वहाँ पे resonance होगा कि नहीं similarly यहाँ पे देखो loan pair single double loan pair single double तो इस sequence को follow कर रहा है यहाँ resonance हो जाएगा ध्यान दें कि जब एक element पे एक से ज़्यादा loan pair हो तो एक ही loan pair resonance में जाएगा similarly अगर एक से ज़्यादा यहाँ पे pi bond होता तो एक ही pi bond resonance में जाता तो यह point number two हो गया next point number three अगर आपका double bond is in conjugation with double bond हो या triple bond triple bond का ही मतलब क्या हो गया दो pi bond तो जब double bond is in conjugation with double bond हो तो वहाँ पे भी resonance होगे for example double single double तो यह उस sequence को follow कर रहा है that means यहाँ पे resonance हो जाएगा next point number four अगर आपका periodical is in conjugation with pi bond हो तो वहाँ भी resonance होगा for example periodical single double तो यहाँ भी resonance हो जाएगा तो इसलिए मैंने वो condition को लिखा है जो रफिशर का trick है और एक एक example लिया है कि कैसे आपको उसको apply करना है next अगर आपका lone pair या फिर negative charge is in conjugation with vacant orbital हो vacant orbital आइदर pb हो सकते या db हो सकते तो वहाँ पे भी resonance होगा for example nitrogen के पास यहाँ पे lone pair है फिर यह single कारण पे पला से मतलब vacant orbital है तो यहाँ पे resonance हो जाएगा तो यह 5 point आपको ध्यान में रखना है अगर इस sequence को follow हो रहा है कहीं पे molecule में तो वहाँ पे resonance होगा now जो सबसे important point है कि यह जो positive charge है आपका या यह जो lone pair है या यह जो negative charge है या फिर यह जो free radical है या यह जो pi electron है यह सब के सब को आपको practical life में क्या जूं करना है कि यह burden है दुख है तकलीफ है मुसीवत है पीरा है कस्ट है stress है यही तो है यह सब अब तुम ही सोचो कि अब हम क्या सोचेंगे क्या सोचेंगे कि यह जो चीजें हैं वो जतना ज़्यादा से ज़्यादा लोग share करें अतना ज़्यादा हमें stable रहेंगे तो वही चीज तो यहां पे भी हो रही है तो आपको यही मानना है कि यह सब positive charge, lone pair, negative charge, free electron, pi bond जिस carbon पे या जिस भी element पे है that means वो stress में, वो दुख में अब उसको जतने आगे के element share करेंगे उतना वो molecule stable होता जाएगा simple एक practical thinking करते हैं कि अगर मैं आपको बोलू कि 10 kg का समान आप ले करके खड़े रहो तो क्या करोगे 10 मिनट बाद उसको पटक दोगे लेकिन वही बोलू कि आप चार फ्रेंड में उसको circulate करते रहो तो आप easily कर सकतो तो वही चीज यहाँ पर resonance is nothing but कि यह सब burden का क्या हो रहा है delocalization घूमना फिनना कोई एक आदमी permanent उस stress को फिन नहीं कर रहा है सब पर distribute हो रहा है इसलिए stability बढ़ेगी तो चलिए अब हमने जो point आपको दिये हैं उसको apply करके देखते हैं कि उससे हम पता करते हैं कि resonance होगा या नहीं होगा फिर single bond फिर double bond तो y sequence हो रहा है double single double तो यहां resonance हो जाएगा बस अभी हमें check करना है कैसे होगा वह हम बात में बात करेंगे similarly यहां पर द्यान से देखो तो double single single फिर single तब double आया तो पिर यहां नहीं होगा क्योंकि double single double होना चाहिए था राइट यहां पर द्यान से देखो तो positive charge मतलब VAKANT AUBITAL carbon पर है तो फिर single फिर double तो positive single double हो रहा है मतलब resonance हो जाएगा यहां पर ध्यान से देखो तो बहुत सारे बच्चे को लगा कि यहां पर नहीं होगा तो ध्यान से देखो nitrogen ने तीन bond बनाए राइट दो hydrogen के साथ एक carbon के साथ तो अभी भी इसके पास एक lone pair है जो generally वो दिखा करके नहीं देगा तो lone pair single double आ गया वो sequence तो यहां भी हो जाएगा similarly oxygen पर भी lone pair होगा वो दिखा के नहीं देगा यहां आपको ठिंख करना है तो यह lone pair हो गया फिर single फिर double तो यह resonance हो जाएगा ध्यान दे कि बता रखाऊं जब भी एक element पर एक से ज़्यादा lone pair होगा तो कोई एक ही lone pair resonance में जाएगा next यहां पर दियान से देखो करन पर positive positive single double तो resonance हो जाएगा similarly यहां पर दिया नहीं है तो lone pair single double तो यहां भी resonance हो जाएगा by the way वैसे भी resonance हो रहा double single double यहां से भी हो रहा double single double यह भी resonance है और वो भी है अब यहाँ पर तो वैसे तो होई रहा है again double, single, double, double, single, double resonance हो रहा है but इसको अगर expand करोगे यह CHO aldehyde group है C double bond O H लिखोगे तो यहाँ से देखो double, single, double तो यहाँ भी resonance हो रहा है मतलब यह group भी participate कर रहे है अब यहाँ पर यहाँ से देखो free radical, single, double तो यहाँ भी resonance हो जाएगा यहाँ यहाँ से देखो negative, single, double तो यहाँ भी resonance हो जाएगा तो बहुत easy है, right जो आपको 5 पांट दिये उसको use करते बाए identify करना कि resonance होगा कि नहीं होगा यहाँ देखो तो यह negative, फिर उसका single नहीं आया double आ गया क्योंकि यह double bond पे ही आ गया है यहाँ पे positive, single, double तो यह concern मन लगा देना है क्योंकि यह जो positive, चार जाया है nitrogen पे वो किसो जाएगा है चार bond बनाने को जाएगा से कोई vacant orbiter नहीं है तो यहाँ भी resonance नहीं होगा important point है यह फिर देखो negative, single, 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 fit double आ रहा है यहाँ से देखो negative, single, single, fit double तो यहाँ resonance नहीं होगा क्योंकि उस sequence को follow नहीं कर रहा है similarly यहाँ पे देखो positive, single, single तो यह वाला positive charge resonance में नहीं है बट यहाँ resonance हो रहा है double, single, double double, single, double तो यहाँ resonance हो रहा है बट वो positive charge अपका जो burden था वो delocalize नहीं हो रहा है that means वो resonance में participate नहीं कर रहा है तो यह molecule क्या रहेगा unstable हो रहेगा जिसकी बात हम आगे करेंगे यह वाला again point यहाँ से देखो यहाँ पे बहुत सारे बच्चे को लेगा resonance नहीं होगा क्योंकि हैं नहीं double double है, right पहले ध्यान से देखो किसके पास lone pair है और इनके पास भी lone pair है, right अब concept लगाओ lone pair no doubt यह pi bond है तो इसमें एक sigma तो है, right lone pair sigma और इधर pi bond तो है, right तो उस condition को follow कर गया lone pair, फिर single bond है फिर इधर pi bond है, right तो यहाँ resonance हो जाएंगे हेलो अच्चो, कैसे हो, पिछले वीडियो लेक्चर में हमने आपको यह बता दिया था कि resonance कहां कहां होगा, इसको पहचनना आप अच्छी तरह किसे सिख गए थे आज के वीडियो लेक्चर में उसको draw कैसे करेंगे, उसको मैं सिखाने जा रहा हूँ वो भी simple मेरे trick से, तो देखिए, रज्जो को आप draw कैसे करेंगे, तो उसके लिए बहुत ही simple point है point number one, कि जिस carbon पे आपका positive charge होगा, या वो carbon, generally जो resonance होगा वो organic chemistry में कराते हैं, तो carbon ही होता 99%, जरूरी नहीं है, कोई other element भी हो, तो भी चलेगा तो जिस element, यहाँ पे मैं बोल रहा हूँ carbon, जिस carbon पे positive charge होगा, free radical होगा, loan pair होगा या फिर negative charge होगा, जिस carbon पे या जिस element पे, उसके बाद single bond आना चाहिए, फिर उसके बाद pi bond आना चाहिए तो मैंने numbering कर दिया, 1, 2, 3, यह numbering हो गया, तो देखो जिस carbon या जिस element पे है, उसको मैं number 1 कर दिया, positive charge हो, free radical हो, loan pair हो, या फिर negative charge हो, उसको 1 कर देंगे उसके बाद अगले वाले element को 2, उसके अगले element को 3, तो यहां से यहां तक में क्या change हो रहा, वो दियान से देखो, कभी भी resonance को double arrow से दिखाएंगे changes क्या होगा, कि यह जो चीजें जिसको burden बोले थे, right, दुख तगलिफ, वो 1 से उठ करके third position पर जाएगी, ध्यान से देखो, वो सब चीजें 1 से उठ करके third position पर आपके आ चुकी है and जो आपका pi bond है, जो two three के बीच था, वो shift होकर के one two के बीच आ चुका है, तो यहां से यहां तक के process में क्या change हुआ ध्यान से देखो, only pi bond की position shift हुई है, या फिर जो आपका burden है, उसका position shift हुआ है, atom shift नहीं हुए है, नहीं sigma bond shift होते हैं, यह बात को बिलकुल ध्यान में रख कि मैंने इसलिए में हिंदी में लिखा हूँ, कभी भी रजो में atom, कभी भी रजो में atom या फिर sigma bond, atom और sigma bond shift नहीं होगा, कभी भी रजो में आप atom या sigma bond को shift नहीं करेंगे, आप यहां पे उसका live example देख सकतो, हमने shift किसको किया है, pi bond को only and जो burden है उसको, और करना क्या है, जो burden जहां पे है, उसके बाद वाले element को छोड़ करके, उसके बाद वाले element पे, मतलब alternate element पे डाल देना आपको, और pi bond को slightly shift कर देना, अगर वो 2, 3 के 20 था, तो कहां पे आगया, 1 पे, उसी point को हमने point number 2 में लिखा है, कि जो आपका burden है, जो burden है, वो 1 से कहां आ जाएगा, 3 पे दियान से देखो, 1 से कहां पे आ गया, 3 पे, carbon number 1 से 3 पे आ जाएगा, जो burden है, और जो आपका pi bond है, double bond है, वो क्या होगा, जिन दो carbon के 20 था पहले, 2, 3 के 20 था, 2, 3 के, वो कहां पे आ जाएगा, 1, 2 के बीच में आ जाएगा, interchange होगा, एक तरीके से दियान से देखो, यह pi bond यह आ गया, यह चीज़े यहाँ होगी, interchange type, बहुत easy है, तो यह हो गया, next, अगर इस type का conjugation हो, point number 3, कि double, single, double type का हो, तो आपको क्या करना है, एक wave की तरह shift करते जाना है, इसलिए मैंने arrow से दिखाया, यह दोनो pi bonded electron को मैंने उठा करके, यहाँ पटक दिया, और यह दोनों को उठ करके, मैंने यहाँ इस कारण पर पटक दिया, तो दियान से देखो, क्या हो गया, जहां से यह उठेगा, वहाँ पर क्या हो गया, vacancy create हो गई, तो इसलिए वहाँ पर आजागा, प्लस, उठ करके, यहाँ पर आया है, तो यहाँ पर एक pi bond आगे आपका, और यह वाला जो pi bond ह यह उठ करके, इस कारण पर पटक दिया, तो यहाँ पर आजागा negative, यह बिल्कुल day to day lapse से भी, कि अगर आदमी slightly shift हो रहा है, तो जहां से उठा वो, वहाँ वेकेंसी create होई, जहां पर गया, वहाँ पर भरा, और वो आदमी, जहां से उठा वो, other जगा, वहाँ पर जगा को एक, इस टाइब का system, conjugated system मिलेगा, तो एतने पार्ट में अगर resonance करार हो, तो अगर इस molecule में और भी पार्ट है, तो उसको वैसे का वैसे ही रहने दना, उसमें कुछ हेर्चार नहीं करना है, जतने पार्ट में रजो करार हो, उसमें ही change होगा, बाकी जैसा का तैसा रहेगा, तो यह मेरे point होगे, जिसको मैं अब resonating structure draw करने में use करूंगा, तो चलिए अब हम बात करते हैं, कि resonating structure को draw कैसे करेंगे, तो ध्यान से देखो, मैंने example number one लिया है, जिसमें positive charge आपका conjugation with pi bound है, ध्यान से देखो कैसे, positive, positive, single, double, उसका फिर आगे भी resonance हो रहा है, double, single, double, तो इस को बोलते हैं, conjugation, जो आपको मैंने 5 point दिये थे, अगर वो sequence चल रहा है, तो वो resonance हो रहा है, जैसे देखो, positive, single, double, double, single, double, तो यहां से लेकर के, यहां तक resonance होगा, अब कैसे draw करेंगे, तो very simple, हमने आपको क्या बोला था, जिस पे positive है, one, two, three, अभी एतने ही part को effect करना है, बा कारवन है, one, two, three, four, five, six, one, two, three, four, five, six, देखो, मैंने पहले बना दिया, sigma में कोई छेरचार नहीं करना है, atom में कोई छेरचार नहीं करना है, सिर्फ positive या double जो bond है, वही interchange होगे, अब क्या हुआ, यह आपका जो कारवन number one था, इसको भी मैं लिग दे रहा हूँ, one, two, three, इत यह change होगे, बाकी को change नहीं करना है, क्योंकि यह वैसा है का वैसा ही रहा, त्यान से देखो, समझ गए, अब आगे क्या होगा, तो आगे फिर से resonance हो सकता है, कैसे, positive, single, double, तो फिर इसको लिगे जाना है, तो again, आप change किसमें कर रहा हूँ, उसको मैं अलग number से लिख रहा हू 6, और जो पहले जैसा था वैसे ही रहने दो, यहाँ पर आपका pi bond था ही right, तो यहाँ पर pi bond को रहने दो, change क्या हुआ है, इसको मैं number कर दे रहा हूँ, ABC, ABC में क्या change हुआ है, कि A का positive charge आप C पे चला जाएगा, और BC के बीच का double bond, AB के बीच आ जाएगा, तो यह draw होगे, क्य क्योंकि आप इस चीज को यह double arrow क्यों दिखाया, क्योंकि इसको अगर मैं back करूँगा, तो यह बन जाएगा, और इसको अगर back करूँगा, तो यह बन जाएगा, यह सब एक दूसरे में inter convertible है, तो इसके 3 RS होगे, right, जो आपने given है question में, वो भी एक resonating structure है, और बाकी दो जो बनाया, तो यह 3 RS बने, जितना ज्यादा resonating structure बनेगा, उतना ज्यादा stability होगा क्यों, क्योंकि आपको बताया था positive charge क्या है, burden, तो जितने लोग इसको share करेंगे, उतना stability बनेगा, तो यहां से एक proper feeling आए रही होगे आपको, आप इस बात को समझोगे क्या हुआ, कि यह जो positive charge है, जो carbon number 2 पे था, अगर मैं इधर से numbering करूँ, तो वो 3 पे भी, 2 पे जो था, इसको numbering करके समझाता हूँ, 1, 2, 3, 4, 5, 6, तो जो 2 पे था, वो 4 पे भी जा सकता और 6 पे भी जा सकता है, तो एक तरह से burden क्या हो गया, धिरे-धिरे distribute हो गया है, इसलिए molecule के stability, यह intermediate के stability क्या ह जाएगी, बढ़ जाएगी, चली हम 2 की बात करते हैं, तो 2 में ध्यान से देखो, तो double, single, double, यह भी resonance में है, लेकिन manly हम positive charge, negative charge, loan pair, free radical, इन सब को burden मान रहे हैं, और यह सब को हमें delocalize करना है, तो यहाँ पे यह loan pair आपका क्या होगा, अगर इस type से देखा है, तो यह loan pair उठ करके अगर यहाँ पे आएगा, तो यह double bond उठ करके आपका यहाँ पे आजाएगा, तो वही same point है, 1, 2, 3, जो change करना है, वो 1, 2, 3 में करना आपको, बाकी चीज़ को वैसे ही draw कर देना है, तो पहले सारे देखो, मैंने sigma skeleton बना दिया, पहले सारे sigma को draw कर दिया, उसमें कोई छे अब changes कहां से कहां तक मोर है, तो वो यहां से लेकर क्या आपका यहां तक मोर है, तो बाकी चीज़ को वैसे ही दिखा दो, तो इधर कुछ नहीं किया हमने, इधर कुछ नहीं किया हमने, changes क्या हुआ, इसका loan pair यहां पे आगया, तो यहां पे मैंने πाई-bond बना दिया, और यह जो दो पाइब बॉंट थे यह वाले यह उठ करके यहां पर आ गए तो यहां पर आ गए तो क्या हो गया निगेटिव और यह इसने दे दिया तो इसका क्या हो गया डोनर अटम पॉजिटीव और अगर नहीं समझ मारा तो ऐसे ही समसकतो पहले यह मॉलीकूल आपका कैसा था निट्रल इसके कोई चार्ज नहीं था तो अगर यह निट्रल है तो इसका जितना भी रिजुनेटिंग इस्ट्रेक्चर बनाओगे सब आवराल निट्रल होना चाहिए तो आप देख सकतो पॉजिटिव निगेटिव मिलके क्या हो जाएंगे कैंसल हो जाएंगे तो इस उसके बाद आप द्यान से देखो फिर से रेजोनेंस की कंडिशन बन गई कैसे निगेटिव सिंगल डवल तो आप क्या करेंगे इस निगेटिव को यहां पटक देंगे और इस डवल बांड को यहां पटक देना है तो द्यान से देखो चेंजेज फिर कहां से कहां तक में ह तो बाकी चीज़ को वैसे ही रहने देना है, तो दियान से देखो, पहले मैं क्या किया, पूरा सिग्मा स्केलिटन बना दिया, दियान से देखो, नाइट्रोजन हेच टू, हमारा जो अफेक्टेट वाला पार्ट है, वो कौन सा है, ये वाला, ये, तो इधर कुछ ने क्या, तो वैसे ही रहने देता हूँ, इधर कुछ ने क्या, वैसे रहने देता हूँ, यहाँ पे पलस था, क्योंकी नाट्योजन ने चारवण बनाया, राइट, तो वैसा ही छोड़दिया, यतना पार्ट में हो रहा है, तो यहाँ पे आप पाई बंट आ गया राइट, और थाने वाल है अब द्यान से देखो तो फिर से यह निगेटिव सिंगल डवल तो यह यहां पर उठ करके आएगा यहां पटक देना है और इसको यहां पटक दूं तो आइगें जो एपक्टेट पाट उसको मैं rate से दिखा रहा हूं जो ऑफेक्टेट उसमें ही करना बाकी को वैसे ही रहतना है तो देखो बाकी में कोई छेड़ छार नहीं कर रहा हूँ पहले सारे सिग्मा बांड को मैं ड्रॉ कर लेता हूँ यह सबसे बेस्ट वे है ड्रॉइंग का पहले सारे सिग्मा को ड्रॉ कर लिया उसके बाद Changes कहां से कहां तक में, उसको मैंने Red Color से दिखाया, यहां तक में, तो बाकी जो चीज जैसे है, वैसे ही रहने दूँ, उसमें छेड़चार नहीं करो, आपका जो Changes वाला Part है, वो यहां से यहां तक में यहां से यहां तक में क्या हो गया, कि यहां पे पाई बॉंड आ गया और यहां पे आपका negative charge आ गया, that means दो electron है, यह क्या है दो electron है आपके पास फिर से resonance की condition बन रही है, कैसे देखो negative single double तो again क्या करना है इसको उठा करके यहां पटक देना और इसको उठा करके यहां पटक देना है, तो इसको मैं बना लेता हूँ अब, तो पहले मैं क्या करूँगा सारे sigma, skeleton से draw कर दूँगा, यह sigma वाले हमने बना दिया अब ध्यान से देखो, तो affected part आपका कौन सा है, daughter से मैं दिखा रहा हूँ यहां से लेकर के यहां तक तो इसलिए बाकी चीज़ में कोई share शार नहीं करना है, तो यह यहां था वैसे ही कर दिया, यह जहां था वैसे इतना part में affected हुआ है, और कैसे हुआ है, तो यहां पे एक pi bond आपका आचुका है, right यह pi bond shift हो करके तो यहां पे आपका loan pair आचुका है और positive negative क्या हो गए, cancel हो गए तो आप देख सकतो throughout the resonating structure इसके जितने भी RS हमने बनाए, चुकि पहले आपका यह aniline एक neutral compound था, तो overall सारे resonating structure निट्रल हो चीए, तो इसलिए यहां positive negative, यहां भी positive negative, यहां भी positive negative और यहां फिर से neutral तो कभी-कभी हम ऐसे पैचान सकते हैं कि यह दोनों एक दूसरे के resonating structure है की नहीं, यहां से एक और point जो आगे मैं बात भी करने बाला हूँ कि देखो, यह loan pair के उससे, जो negative charge आए हैं, वो कहां-कहां पर आया है, ortho position बोलते हैं, इसको ortho and para position जहां से देखो, ortho position पाया negative, para पे आया, ortho पाया इसलिए जो positively charge attack करेगा, तो वो कहां पर करेगा ऐसे condition में, ortho position पे या para position पे, या फिर ortho position पे करेंगे next, एक और example लिए हमने यह वाल आप जहां से देखो तो इसमें भी क्या और आपका यह negative charge है, यह single यह double, resonance में, फिट double single double, resonance में, फिट double single double, resonance में, double single double, resonance में, right तो यह पुरा resonating structure इसका अगर हम draw करें, तो कैसे करेंगे, very simple, तो दियान से देखो, आपको क्या करना है, इसको यहाँ पे पटक देना है, और इसको यहाँ पे आपको रख देना है, तो बस एतना में changes है, बाकी कॉप को वैसे draw कर लेना है, right, तो sigma, skeleton, draw कर लो, बाकी जो चीज जैसे, जहाँ दिख रही है, वैसे ही रहने दो, और इसका sigma, यहाँ draw कर लो, यहाँ वाला, जो negative charge था, वो आपको क्या करना परेगा, इसको यहाँ पर टकना परेगा, और यहाँ पर, दियान से देखो, तो मैं red color से दिखा रहा हूँ, कि आपका यही तीन carbon का system है, यही affected होगा, right, तो इसको effect करना है, तो बाकी चीज को वैसे ही रहने दिनी है, तो बाकी चीज को पहले आप draw कर लो, यह यहाँ पर यह था, यहाँ पर यह था, और यहाँ पर यह था, क्या हुआ, अब ध्यान से देखो, तो यह वाले पर pi bond बन गया, और यह वाले पर आपका negative बन जाएगा, फिर आगए अगर draw करना हो, तो देखो, यह negative को यहाँ रख दो, और यह double bond को उठा करके, यहाँ पटक दो, तो आप क्या करेंगे, तो same, sigma, skeleton पहले आप इसका बना लो, right, अब इधर में कोई chain ने हुआ, यहाँ कोई chain ने हुआ, changes कहाँ पर, कि यहाँ पर आप double bond बन जाएगा, और यहाँ पर आपका negative बन जाएगा, और यह पहले से वैसा ही था, जहाँ तक आप resonance करा रो, बस उसमें ही affect करना है, बाकी को वैसे रहे देना है, और फिर यह क्या होगा, इस negative को यहाँ मैं पटक सकता हूँ, और इसको यहाँ, right, तो इसका RS अगर बनाना हो तो, मैं कैसे बना सकता हूँ, यह sigma, skeleton पहले बना दो, यहाँ double था, रहने दो, यहाँ double था, रहने दो, उसके बाद क्या होगा, यहाँ पहले से double था, अब इतना पार्ट में change हुआ है, तो यहाँ double आ गया, और यहाँ क्या जाएगा, negative charge, right, तो इस double को मैं red color से दिखा रहा हूँ, और यह negative charge, फिर से क्या होगा, फिर से resonance होगा, right यह यहाँ पर पठक सकता हूँ, और यह यहाँ पर पठक सकता हूँ, और similarly जब यहाँ पर आगा, तो फिर से resonance होगा, यह यहाँ पर पठक सकता हूँ, यहाँ पर, तो आगे मैं नहीं बुना रहा हूँ, जस्ट आपको एक idea आगया होगा, कि किस तरीके से हमें resonating structure draw करना है, जितना ज़्यादा resonating structure होगा, उतना ज़्यादा stability होगा, चलिए, अब हम एक और example देखते हैं, तो यहाँ पर मैंने लिया है, आप देख सकतो हूँ, यह बैंजल डियाइड हो गया, अब यहाँ पर दो condition है, double, single, double, तो कुछ लोग इस pi bond को इधर shift करेंगे, और इस pi bond को यहाँ पर c था आपका h, जो भी sigma वाले हैं सबको रहने देना, और यहाँ पर भी एक sigma bond था, उसके बाद changes क्या हुआ है, तो यह pi bond अपनी जगापे है, यह pi bond अपनी जगापे है, यहाँ वाला जो pi bond है उठकरके वो यहाँ पर आ गया है, और इस oxygen पर क्या जाएगा, negative, यह यहाँ पर क्या जाएगा, positive, एक यह condition है, दूसरा क्या हो सकता था, कुछ लोग सबस्ते हैं कि नहीं सब उल्टा कराओ, आप यह pi bond देखो, यह pi bond को इधर लेकिया हो, और इसको यहाँ लेकिया हो, तो अगर ऐसा कराते तो क्या होता दियान से देखो, अगर आप ऐसा कराते है तो, sigma skeleton बना दो, CH double bond, O की जगा भी sigma वाले single bond आपने draw कर दिया, बाकी पार्ट में कोई change नहीं करना है, अब यहाँ से यहाँ तक में क्या होआ है, तो यहाँ पर pi bond आ गया, यहाँ पर vacancy की rate होई, तो यहाँ positive और यहाँ negative, अब ध्यान से देखो, कि इन दोनों में कौन better ह होगा, तो दियान से देखो, negative charge always more electronegative atom पे stable होते हैं, यहाँ पर oxygen पर negative आया है, जबकि यहाँ पर oxygen पर positive आया है, तो यहाँ पर carbon पर negative जो की correct है, जबकि यहाँ पर carbon पर negative जो incorrect है, तो इसलिए हमारा जो सही part रहेगा, वो यह रहेगा, और wrong part यह रहेंगे, always ऐसे condition में आपको उस तरफ resonance कराना है, जिस तरफ जाने से more electronegative पे negative आये, और less electronegative पे positive आये, उसका further हम आगे draw कर सकते हैं, अब आपका यह positive charge conjugation with, तो यह positive यहाँ पर आ जागा, और यह pi 1 को उठाग यहाँ पर डग बाकी चीज को वैसे ही रहने देना है, तो उसमें कोई changes नहीं होगा, तो आपका यह C, O पे minus, यह H, यहाँ पर pi 1 पहले से था, यहाँ पहले से था, changes एतने में होए, pi 1 आपका यहाँ गया, positive आपका यहाँ गया, फिर further up, यह positive को उठाग यहाँ पट को, और यह double 1 को यहाँ तो जितने में change हो रहा है, उतने ही को draw करना है, बाकी को वैसे ही रहने देना है, तो यह देखो, बाकी को मैंने वैसे ही रहने दिया, ध्यान से देखो, इधर में आप changes नहीं करना है, always previous structure से बनाना है, और यहाँ से यहाँ तक में change है, यह pi 1 आपका, यहाँ वाला यहाँ आ फिर से फर्दर हो सकता राइट यह पॉजिटिव यहां जाए और यह यहां चला जाए तो आप ध्यान से देखो तो आपको क्या करना पड़ेगा पहले सारे सिग्मा वाले को ड्रॉ कर लेना राइट इस पाइवांड में कोई चैन नहीं हुआ यहां पर कोई चैन नहीं होगा चैन्जेज क्या हुआ यह पॉजिटिव यहां पर राइट तो यहां पर पाइवांड आगया यह वाला पाइवांड उटकर करके आपका कहां पर चलाएगा इस कारवन पर पहले से नेगेटिव था तो यहां पर आ जाएगा आपका दियान से देखो और उसके बाद दियान नहीं करना है जैसे सिगमावाले जैसे बने वह वैसे यह पाइ बोंट यहां था राइट तो इस पाइ बोंट को आप यही पे रख़िए यह यह यहां पे था चैंजेज क्या हुआ होए वो दियान से देखो कि यह जो आपका ऑक्सिजन वाला है यहां पे आप double bond bond के और charge balance हो चुक है तो दियान से देखो कि किस तरीके से मैं draw कर रहा हूँ sigma bond को मैं shift नहीं कर रहा हूँ atom को shift नहीं कर रहा हूँ सिरिफ जो pi bond है या फिर जो negative positive charge है उसको shift कर रहा हूँ अब यह सब क्या होगा आपके resonating structure इन सब को मिला करके that means इनको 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 इन सब के contribution से एक structure बनेगा क्योंकि यह जतना भी हमने बनाए यह सब क्या hypothetical है ध्यान दे कि यह structure और यह structure same नहीं है क्यों क्योंकि इसमें ring में pi bond की position change है तो कोई आप से पूछ सकता केतने इसके R.S. बनेगे तो that means उतना ज्यादा stable होगा यह अब यह सब resonating structure है यह सब hypothetical है यह हमने assume करके बनाया लेकिन actual में क्या exist होता है तो आपको बताया था resonance hybrid और वो कैसे बनाएंगे तो वो एक ही बनाएंगे right पहले सारे sigma को मैं draw करके बता दे रहा हूँ आपको sigma सारे draw करके हमने बता दिया पहले यह sigma skeleton बना लेना उसके बाद आपको देखना है कि क्या क्या हो रहा है तो अगर आप ध्यान से देखो तो पूरे structure में आपको देखना है कि वो pi bond क्या हो रहा है तो देखो pi bond हर जगा पे पहले यहाँ पे pi bond था तो partial double bond ऐसे दिखाएंगे यहाँ पे था क्या यहाँ पे था किसी structure में यहाँ यहाँ पे है तो यहाँ पे भी pi bond था तो ऐसे क्या यहाँ पे था तो यहाँ पे पहले वाले structure में था तो आपको यहाँ पे भी दिखाना है कि pi bond यहाँ पे भी था क्या यहां पे कभी आया, yes, यहां दिख रहा है, तो जहां जहां जा सकता है, क्या यहां पे कभी था, yes, पहले वाले में था, right, तो यहां पे भी दिखाना है, क्या यहां पे था, इस जगा पै कहीं पे, yes, इस वाले में, right, तो यहां पे भी पाई बॉंट था, क्या यहां पे दीख रहा है तो यहां पर क्या यहां पर कभी था यहां पर यहां पर राइट तो यह इस तरीके से आपको बनाना है तो इसको क्या बोलेंगे resonance hybrid यही आपका resonance hybrid इससे सब कुछ पता लगता है कि यह molecule के बारे में इसलिए यह real हैं यह सब क्या hypothetical हैं ओके और कैसे बनाया तो पूरा सिग्मा को आप ड्रॉ कर दो उसमें कोई छेड़ छार मत करो और उसके बाद आप सारे structure को देखो कि आपका फाइवांड या चार्ज किस तरीके से कहां कहां पे था जहां जहां पे था वहां पे partial ड्रॉ करते वें चला जाना है हलो वच्चो कैसे हो आज मैं आपको जो tricks या concept देने जा रहा हूं वो organic chemistry की जान है यह बहुत ही important concept है या tricks है क्योंकि 50% organic chemistry इसी concept या tricks पे based है तो इसलिए हम इसको बहुत अच्छे से समझेंगे और बहुत आसानी से भी वाया रफीसर tricks तो we are going to talk about mesomeric effect यह resonance का एक part है resonance का concept लगेगा इसलिए इसमें रज्जो आपको लगाना है और इस effect का नाम होगा mesomeric effect that means जतने भी functional group है वो जब carbon से attach होंगे तो carbon के साथ उसका कैसा behavior होगा that means वो carbon के electron को अपनी तरफ खीच रहे हैं या carbon को अपना electron दे रहे हैं उस effect के बारे में बात करने जा रहे हैं तो that's very simple आपको समझ में आगया होगा कि carbon पे आपका कोई group लगा हुआ है carbon पे कोई functional group लगा हुआ है तो क्या हो सकता है दो ही case हो सकता है कि यह group अपने electron को carbon की तरफ आपका दे रहा होगा तो ऐसे group को बोलेंगे चुकि इस group ने क्या क्या देने का काम क्या है तो ऐसे group को बोलेंगे electron donating group द्यान दे हम group का effect देख रहे हैं on carbon तो अगर group electron दे रहा है carbon को तो donating group इसलिए short form में इसको बोलेंगे EDG electron donating group similarly इसका दूसरा नाम हो सकता है electron releasing group क्योंकि यह release कर रहा है तो electron releasing group और short form में इसको बोलेंगे ERG इसका एक और नाम हो सकता है plus m plus sun यहाँ पर क्या represent कर रहा है donor है यह rich person है donor है क्योंकि donate कर रहा है plus r मतलब resonance तो इसका बहुत सारा नाम हो सकता है electron donating group electron releasing group plus m group plus r group okay now दूसरा case क्या हो सकता है तो दूसरा case यह हो सकता है कि जो carbon पर functional group लगा हुआ है वो carbon के electron को अपनी तरफ खीच ले group electron को अपनी तरफ खीच ले तो इस group का क्या effect होग खीच रहा है कर दे ले रहा है तो इसलिए इसको क्या बोलेंगे accepting group क्या बोलेंगे electron accepting group e a g short form या फिर यह क्या कर रहा है electron को withdraw कर रहा है खीच रहा है तो short form में क्या बोलेंगे e w g electron withdrawing group बाकी और क्या नाम हो सकता है तो minus m group minus यहाँ पर क्या represent कर रहा है क्योंकि इसने कर्द ले ले लिए अपनी तरफ खीच रहा है electron को तो इसलिए यह minus m बाकी और कोई इसका relation नहीं है या minus r group भी बोल सकते हैं तो पहले तो यह बात क्यलिए रहोगी कि carbon पे जो भी functional group लगे होंगे या तो वो carbon को electron देंगे तो donating group और carbon से electron अपनी तरफ खीचेंगे तो accepting group ओके now सबसे important question की सर हम कैसे पैचानेंगे कि वो group plus m होगा या minus m तो वो बहुत ही simple है रफी सर के tricks है tricks रफी सर का क्या कह रहा है कि भाई जो भी functional group benzene ring से attach है उसके पहले element को देखना है ध्यान दे benzene ring से जो भी functional group attach है उसका सबसे पहला element को देखना है अगर उस element पे at least one lone pair है तो ये ऐसे group plus m हो जाएंगे क्यों? क्योंकि lone pair single double से ये resonance होगा आपको मालूम ही है तो आप दियान से देखो तो क्या कर रहा है group benzene में electron को भेज रहा है electron density benzene में increase हो रही है तो ऐसे सारे group क्या हो जाएंगे plus m या plus r group for example एक दो example समझा देता हूँ जैसे देखो ये आपका हो गया benzene इस पे मैंने लगा दिया OH तो benzene ring से जो पहला element functional group का है वो oxygen है और इसके पास ये उनो lone pair है तो ये क्या हो जाएगा अपने आप plus m group हो जाएगा क्यों क्योंकि lone pair है तो resonance कैसे होगा आपको मालूमी है इस type से resonance हो जाएगे औराइट similarly अगर कोई double bonded carbon ध्यान दे double bonded carbon से कोई group attach है कोई functional group और again उसके पास जो पहला element है जो carbon से attach है double bonded carbon से उस group या उस element के पास अगर lone pair है तो फिर से ये कौन से हो जाएगा plus m या plus r group तो क्यों क्योंकि ये भी wire resonance आपका क्या करने वाला है electron देने वाला है donating similarly आप कैसे पैचानेंगे कि minus m group होगा तो again benzener rig से जो भी functional group attach है उसमें पहली चीज तो क्या होना चाहिए double bond होना चाहिए और जो double bonded atom है उसमें जो benzener rig से नहीं attach है that means outside वाला उसकी electron negativity EN मतलब electron negativity उसकी electron negativity जो attach element है benzener rig से उससे ज्यादा होना चाहिए तो ऐसे case में electron का moment क्या होगा out होगा benzener rig से बाहर की तरफ जाएंगे इसलिए ऐसे group को क्या हो लेंगे minus M या minus R क्योंकि electron को accept या withdraw कर रहे है इसकी वज़ाद से electron density benzener rig में क्या हो जाएगी कम हो जाएगी similarly double bonded carbon से अगर कोई आपका group attach है जिसमें pi bond है और y जादा इधर वाला element जादा electron negative है तो ये group भी electron को अपनी तरफ खीचेंगे क्योंकि इसका moment इस type से होगा तो ये भी क्या हो जाएंगे minus M group तो I hope clear हो गया होगा कि benzene ring पे या double bonded carbon पे जो functional group attach है अगर उसके पास direct loan पे रहे तो plus M और pi bond बना हुआ है and with the condition कि वो जो pi bonded element है उसमें y जादा electron negative है तो minus M होगा y in the sense जो double bonded carbon से attach नहीं है क्योंकि double bonded कारवन से attach को होने है यहाँ पे x यहाँ पे x चलिए अब हम उस tricks को apply करके देखते हैं और पहचानते हैं कि जो group लगे होए है वो plus M होंगे या minus M तो देखिए identification of plus M या minus M तो जैसे यह point number 1 है आपका क्या है कि यह phenol बोलते हैं तो वो तो हम देख लेंगे कि name क्या रहेगा तो यहाँ पे ध्यान से देखो तो benzene ring पे यह group attach है और इसके पास क्या है loan pair है trick upon याद करो कि अगर benzene ring पे कोई functional group attach है और जो benzene ring वाले carbon उससे direct attach होना चाहिए वो group और उसके पास अगर loan pair है तो यह कैसा so करेगा तो यह plus M so कर जाएगा इसका क्या हो जाएगा plus M effect यहीं पे ध्यान से देखो अगर यह चीजे ऐसे होती तो फिर plus M effect नहीं बोलते मालो यहाँ पे आपका OH होता तो यहाँ पे भी loan pair है लेकिन loan pair single single चुकि resonance की condition ही नहीं बन रही है सबसे पहले चीज की रजो की condition बनने चाहिए जो 5 point हम आपको दिये थे वो apply होगा तभी plus M या minus M की बात करेंगे तो इसलिए हम बोल रहे हैं कि benzene ring से direct attach होना चाहिए वो functional group तब जाकर क्या plus M या minus M की बात कर पाऊगे क्योंकि resonance की condition बन जाएगी तो इस में इस group का कोई plus M या minus M नहीं होगा ओके no plus M या minus M similarly यहाँ पे तो ध्यान से देखो कभी भी वो loan pair आपको draw करके नहीं देगा you know nitrogen ने तीन बन बनाया loan pair है यह benzene ring से direct attach है यह nitrogen इसके पास loan pair है तो कौन सा effect हो जाएगा plus M similarly इस वाले को देखो तो oxygen के पास you know loan pair है benzene ring के करण से direct attach है loan pair है कौन सा effect हो जाएगा plus M similarly इस वाले को देखो तो same oxygen यहां पर आप ध्यान से देखो डवल बॉंडडेट कारवन है राइट डवल बॉंडेट कारवन है नाइट्रोजन के पास लोन प्यार है राइट और रेजोनेंस की कंडिशन हो रही है लोन प्यार सिंगल डवर तो इसलिए कौन सा एफेक्ट हो जाएगा इस गुरूप का इन और उक्सिजन इस मोर इलेक्ट्रो निगेटिव दर कारवन तो इसलिए क्या होगा इलेक्ट्रॉन का मुवेंट इस डिरेक्शन में होगा रेजोनेंस की कंडिशन बन रही है इसलिए कौन सा गुरूप हो जागा माइनस सम्हें फिर से वही सेम जतने भी वी कैंसे कि बैंज लब नहीं राइट तो इस ग्रूप का भी क्या सा एफेक्ट हो जाएगा माइनस हम एफेक्ट हो जाएगा राइट यहां पर ध्यान से देखो कारवन नाइट्रोजन के बीच पाई बॉंड आ गया राइट और नाइट्रोजन इस तो आप देख सकतो यह जो गुरूप है पहले आपका वो रिंग के कारवन से डारेक्टली अटेच है और एलेक्ट्रोनेटिविटी न की जादा है तो यह एलेक्ट्रोन का मुमेंट क्या हो जाएगा बाहर की तरफ तो यह भी क्या हो जाएंगे माइनस हम तो एक पॉइंट औ तो आपको ऐसे नहीं समझ में आगा इसको थोड़ा सा एनो टू को ड्रॉ कर लो तो आपको समझ में आ जाएगा तो आप द्यान से देखो डबल सिंगल डबल रेजोनेंस की कंडिशन बन रही है और कैसा हो रहा है कि रिंग से जो फंक्शनल गूरूप एटेच है वो पाइ से लोन पेर होगा तो वो पलसेम शो करेगा तो आप ऐसा नहीं कि इसको पलसेम लिख देंगे गलत हो जाएगा रीजन क्योंकि यहां पर रेजोनेंस की कंडिशन ही नहीं बनी द्यान से देखो लोन पेर सिंगल सिंगल जब तक रेजोनेंस रजो नहीं होगा यू कांट से क plus m होगा कि minus m होगा, वो लगा ही नहीं सकते, तो यहाँ पे no effect, right, plus m या minus m बात नहीं कर सकते, यहाँ पे भी आप द्यान से देखो, कि यह मत रट ले ना, कि सर ने बोला था, ring से कोई functional group attach होगा, double bond होगा, तो minus m सो कर जागा, ऐसा नहीं है, क्यों, क्योंकि double, single, single, resonance की condition ही नहीं है, तो no minus m, minus m, नहीं होगा, next वाले में द्यान से देखो, तो यह double, single, again, इसको अगर open करके लिखोगे, तो आपको फिर idea लग जाएगा, तो double, single, double, resonance की condition बन रही है, और यह जो group है, उसमें pi bond है, और oxygen more electron और negative है, तो लगटाउन को अपनी तरफ खिचेंगे, तो क्या हो जाएगा, minus m, right, similarly, यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखो, तो lone pair, single, single, यहाँ पर resonance नहीं हो रहा है, तो इस group का आप plus m या minus m नहीं क्या सकते, right, क्यों, क्योंकि resonance नहीं हो रहा है, यहाँ पर oxygen के पास negative, negative, single double, right, तो अभी सिवत है, यह क्या हो जागा, plus m, क्यों, क्योंकि electron donating group हो गया, और यहाँ पर resonance की condition हो रही है, यहाँ पर भी इसके पास एक lone pair होगा, right, तो बेंजीरी से जो element attached है, उसके पास lone pair है, और resonance हो रहा है, तो plus m, यहाँ पर, you know, C triple bond N होंगे, right, और double, single, double, resonance की condition बन रह है, और यह X double bond Y type का हो गया, जहाँ Y more electron negative है, तो यह अपनी तरफ electron को खीचेंगे, तो क्या हो जागा, minus m, तो I hope, यह concept आपको समझ में आ गया होगा, right, जितने भी बेंजीरी से कोई group attached है, उसके पास lone pair है, तो वो plus m सो करेंगे, condition is resonance होना चाहिए, वैसे ही, बेंजीरी से जि इतने भी C double bond O attached है, तो वो आपका electron को खीचेगा, तो वो minus m होगा, right, चलिए, अब हम बात करते हैं, plus m और minus m का analysis की, right, और बहुत important है, यही concept का आपको समझना है, तो एक मैंने plus m वाला लिया, क्यों, क्योंकि बेंजीरी रिंग से यह group attached है, और इसके पास lone pair है, right, और resonance की condition आपकी बन रही है, तो यह कैसे group है, आपके plus m, तो इसका मैंने resonating structure draw कर लिया, पहली से, right, आपको कैसे draw करना है, यह already video lecture में बता रखा हूं, तो मैं यहाँ पे क्या समझाना चाहरा हूं, कि ध्यान से देखो, बस दो minute मैं आपका लोंगा, यह चीज़ आपको समझ में जितने भी plus m group होंगे, वो सब के सब क्या कर रहे हैं, ध्यान से देखो, या तो आपका ortho position पे negative charge लेके आ रहा है, या फिर para position पे, now ortho para कैसे पहचानेंगे, तो वो भी very simple है, कि benzen ring पे जो भी group attach होंगे, उस group के adjacent वाले carbon, right, benzen ring पे जो भी group attach है, उसके adjacent वाले carbon को ortho बोलेंग उसके बाद वाले carbon को, meta बोलते हैं, इसको बोलते हैं, meta, okay, और last वाले को, जो exactly उसके opposite में होते हैं, उसको बोलते हैं, para, तो पहले ये चीज़ के लिए रहे हैं, benzen ring पे जो भी group attach है, उसके respect में बात होती है, उस group के दो adjacent वाले carbon, either side ortho कैलाते हैं, और either side, उसके बाद वाले carbon, meta और जो exactly opposite होते हैं, वो para कैलाते हैं, तो आप ध्यान से देख सकते हो, कि मैंने जो analysis word लिखा है, वो ये, कि जितने भी पलसेम group है, वो benzen ring में electron कहां कहां पे लिखाएंगे, तो ortho पे and para पे only, ortho and para position में negative charge बरेगा, that means benzen ring में electron density क्या हो रही है, बर रही है, तो जितने भी plus M group है, वो benzen ring में electron density को increase कराएंगे, इसलिए जब हम इसके application की बात करेंगे, elektrofile जब attack करने आएगा, plus charge कहां पे attack करेगा, simple सिवात है, जहां पे minus होंगे, इसलिए कहां पे attack करेगा वो, ortho या para पे, similarly, अगर कोई minus M group attach है, कैसे minus M group है ये, benzen ring से functional group attach है, resonance की condition हो रही है, right, x double bond Y है, तो ये minus M group होगे आपका, तो minus M group का मैंने पूरा resonating structure एक ड्रॉ किया है, एक बार आप भी खुश से draw कर लें, और फिर इस condition को ध्यान रखें, इस point को ध्यान रखें, क्या हो रहा है, ध्यान से देखो, तो आपके जो positive charge है, वो ortho position पर रहा है, या para position पर, फिर से आपका जो positive charge है, वो ortho या para पर है, that means, इस case में क्या हो रहा है, benzene ring से electron खीच रहा है, that means, benzene ring में electron density कम हो रही है, पहली तो ये बात होगे, तो जेतने भी minus M group है, वो electron density को decrease करते हैं, benzene की, next point, कि आपका positive charge है रहा है, कहां पर, again, ortho या para पर, that means, meta position unaffected है, इसलिए अब इस पे attack कौन करेगा, तो खुद ही है, क्या हो गया, plus हो चुका है, तो अब इस बात इस पे कौन attack करेगा, minus, मतलब इस पे nickelophile attack करेंगे, तो कभी भी nickelophile आएगा, तो इसमें किस position पाएंगे, ortho या para पर, जो हम aromatic substitution की बात करेंगे, तो, okay, तो final point क्या हुआ, कि जितने भी plus M group लगे होंगे, वो electron को negative charge को ortho या para position पे लेके आएंगे, meta position unaffected है, वैसे ही, जितने भी minus group होंगे, वो positive charge ortho या para पे लेके आएंगे, meta position unaffected है, इसलिए हम बोलेंगे, कभी भी meta position पे अगर मैं कोई group लगा दिया, जैसे ये group लगा हुआ, उसके बाद एक और group मैंने अगर meta पे लगाया, तो उसका कोई effect नहीं होगा, that means resonance effect उसका नहीं होगा, meta position not participate in resonance, I hope clear होगा, जैसे कहने का क्या मतलब है, कि suppose करो, कि मैंने ये लिया, right, यहाँ पे OH, और यहाँ पे मैंने लगा दिया C triple bond A, तो अगर मैं इसके लिए बात कर रहा हूँ, तो इसके respect में ये कहाँ पे, meta position पे, ये कहा कहाँ पे होगा, meta position पे, तो इस group का कोई effect नहीं होगा, that means, वो इस group के electron को कुछ नहीं कर पाएंगे, क्यों, क्योंकि इसके विए से यहाँ पे आगा electron, उसका electron कहाँ पे यहाँ पे, bypass होगा एक तरीके से, यहाँ पे electron आया नहीं कि वो resonance इसको करा पाएगा, right, इसलिए इस point क बहुत importance ध्यान रखना है, meta position पे अगर कोई group लगा होगा, तो वो resonance नहीं करता है, उसका minusm या plusm effect नहीं होगा, क्यों, क्योंकि देख सकतो हो, यहाँ से जब resonance होगा, तो यहाँ पे negative आएगा, right, आप देख सकतो, और फिर, पैरा पे आते, यहाँ पे आया ही नहीं, यहाँ आया नहीं, तो यह resonance कराएं नहीं पाएगा, तो यह group का mesomeric effect फिर नहीं हो पाएगा, हेलो बच्चों, कैसे हो, आज हम लोग बात करेंगे, permanent effect में, last effect, that is hyperconjugation के बारे में, तो देखो, hyperconjugation को, प्यार से लोग, बेकर नाथन effect भी बोलते हैं, hyperconjugation को, बेकर नाथन effect के नाम से बुलाएंगे, no bond resonance भी बोल सकते हैं, या फिर sigma pi effect, तो hyperconjugation के चार नेम होगे, hyperconjugation, बेकर नाथन effect, no bond resonance, sigma pi effect, सब एक ही बात है, ओके, यह तो हो गया किताब का ग्यान, hyperconjugation को, मैं प्यार से क्या बोलाता हूँ, hyperconjugation को, मैं प्यार से बो हाई करश, देखो, उस सज्जन को देखो, करश का नाम आते ही, जाग गए, बेटा थोड़ा परलो, तो लोगों के करश बन जाओगे, नहीं परलोगे तो, समझ रहो ना, करश तो जाओगे, समझ गया होगे, तो देखो, देखो, यह चीज़े जो मैं जोर रहा हूँ, यह proper पर feeling दिलाने के लिए, हवा में बातें नहीं होनी चाहिए, एकदम conceptual बाते हो रही है, कि मैं क्यों इसको hyperconjugation को high crush बोल रहा हूँ, ताकि इस chapter की, इस concept की आपको feeling आ जाए, कैसे द्यान से देखो, crush का यहाँ पर relate करने का मतलब क्या है, कि जिस carbon पर positive charge होगा, जिस carbon पर free radical होगा, या जिस carbon पर double bond होंगे, त्यान से देखो, जो carbon double bond बना रखा होगा, या जिस carbon पर positive charge होगे, या जिस carbon पर free radical होगा, ये crush वाला बंदा हो गया, कौन होगे, crush वाले बंदे, और इससे जो attach होगे, वो उनके crush होगे, तो trick का point क्या है, कि जिस carbon पर double bond, या plus charge, या free radical होगा, वो crush वाला बंदा होगा, उससे जो carbon attach होगे, वो उसकी crush होगी, और उसका नाम, उस crush का नाम उसने प्यार से क्या रखा है, alpha carbon, क्या रखा है, alpha carbon, क्या होने चाहिए, single होनी चाहिए कि नहीं, single का यहाँ पर क्या मतलब है, sp3 hydrogen, तो पहला point that is very very important, कि alpha carbon should be sp3 hydrogen, that means वो single होनी चाहिए, ओके, और जो crush की friend है, crush की जो friend है, उसका नाम उसने प्यार से क्या रखा है, alpha hydrogen, आप सोचो, day to day life में क्या होता है, जैसे ध्यान से देखो, यह जो carbon है, इस पर either plus charge होगा, या फिर single electron होगे, फिर electron, तो यह जो बंदा होगा, यह crush वाला बंदा होगा, यह जो carbon होगा, यह जो इससे directly connected है, यह उसकी crush होगई, यह भी carbon उसका crush होगई, यह carbon उसके crush होगई, अब practically feel करो, right, अब यह crush होगई, तो यह बंदा क्या चाह रहा चाहिए, friend हुना चेह, क्यों हो, क्यों होगई, अपनी बा Champ तो यह जादा friend होगे, उतना easily इसका काम बनेगा, क्यों, क्यों हो, क्यों हो, क्यों है, यह friend नहीं बोलीज, इसको बोलेगा, यह नहीं बोलीज, इसको बोलागा, and given your friend, just feeling के लिए यह है, और इसका कुछ, दूसर होगा एंड फ्री रेडिकल बस यही तीन जगा पे होंगे जिस कारवन पे यह होंगे वो करश वाला बंदा हो गया उससे जो करवन एटेच होगा वो उसकी करश होगे उसका नाम उसने प्यार से रख दिया है अलफा करवन और वो सिंगल होनी चाहिए राइट सिंपल सी बात ह that means sp3 out of the zone चाहिए और उसके पास जो हाइडोजन है जो उसकी फ्रेंड है करश की फ्रेंड उसका नाम उसने प्यार से रख आ अलफा हैडोजन तो यहां से मैं कह सकता हूँ कि जितना ज्यादा अलफा हैडोजन होगा that means करश के जितना ज्यादा फ्रेंड होंगे stability that means इस बंदेगा काम उतना easy बनेगा stability increase होगी that means number of alpha h अगर कहीं पर number of alpha h अगर increase हो रहा है तो we can say stability क्या हो जाएगा increase हो जाएगा clear point similarly यहाँ पर आप जहाँ से देखो कि यह double bonded करवन है तो यह crush वाला बंदा हो गया right यह वो करवन है यह crush हो गई और यह उसके crush के friend हो गई तो यहाँ पर अगर मैं count करूँ इस वाले case में तो दियान से देखो यह भी crush जो carvocatine, fyridical या ilkin से direct carbon attach होंगे वो शब crush हो जाएगे तो यह भी crush है यह भी direct attach है क्योंकि direct bondage से connected है तो यहाँ पर 3 crush है और 3 crush के 3-3 friend है तो total कितने alpha h हो गई यहाँ पर 9 alpha h similarly इस case में देखें तो यह double bonded carbon यह crush वाला बंदा और यह सब direct connected है तो यह सब उनकी crush हो गई 4 crush और हर crush के पास 3-3 friend तो यहाँ पर कितने alpha h है यहाँ पर आपके पास 12 alpha है हो गई similarly बेंजीन के case में भी हो सकता है same यही procedure ध्यान से देखो यह double bonded carbon हो गया अगर यह double bonded carbon है तो यह वो crush वाला बंदा हो गया इससे जो direct connected है यह क्या हो गया आपका alpha carbon वो crush हो गई उसके पास 3 hydrogen है तो यहाँ पर alpha h कितने हो जाएंगे 3 ध्यान दे कि इधर यह भी carbon है test है crush वाले बंदे से यह carbon या फिर यह crush वाले बंदे से यह भी carbon तो यह crush नहीं हो सकती क्यों नहीं हो सकती बोलो क्योंकि यह single नहीं है right संजरोबात को क्योंकि sp3 hydrogen हो जाए तो I hope proper feel आगया होगा now अब हम बात करते हैं इसके application की चलिए अब हम बात करते हैं application की तो यहाँ पे मैंने 3 problem लिया है ध्याँ से देखो इस carbon पे plus charge है right यहाँ पे इस carbon पे plus charge है यहाँ पे इस carbon पे plus charge है right तो यह क्या होगा crush वाले बंद होगे right तो crush वाले बंदे से एक ही carbon यहाँ पे attach है यहाँ पे दो-दो carbonate है है, यह दो-दो crush है यहाँ पे इसके पास और इसके पास तीन-तीन crush है, राइट, तो आप ध्यान से देखो, यहाँ पे alpha hydrogen, SP3DSN है, 3 alpha H है, यहाँ पे 3 और 3, 6 alpha H है, यहाँ पे 3, 3-6 और 3, 9 alpha H है, तो अभी बता है, जतना ज्यादा alpha H, जतना ज्यादा जो crush के friend होगे, उतना ज्यादा stability, राइट, तो इसलिए stability का order अगर पूछेगा, तो सबस्यादा 3, 2, 1, यह किसका order हमने निकाला, stability का, कार्व कर्टाइन के stability, similarly अगर मैं plus की जगा free radical कर देता, तो उसका भी क्या था, same order होता, तो कार्व कर्टाइन के stability चेक करना हो, यह free radical का via hyperconjugation तो आपको देखना कितना ज्यादा alpha h है, जितना ज्यादा alpha h, उतना ज्यादा stability, दूसरा जो problem हमने लिया है, वो इलकीन के stability पूछा जाएगा, इस question में पूछा जाएगा क्या, कि इलकीन के stability बताओ, कौन इलकीन सबस्यादा stable है, तो similarly, यह तो जो double bonded carbon है, यह तो crush वा बंद हो गए, इससे यह carbon attach है, और single है, तो यह crush हो गई उसकी right, तीन hydrogen, तो यहाँ पे तीन alpha h है, similarly, यह crush वाले बंद हो गए, double bonded carbon, इससे इधर भी इसके connected है, single है, यह भी उसकी crush है, और यह भी उसकी crush है, तीन तीन, छे alpha hydrogen, जितना ज्यादा alpha hydrogen, उतना ज्यादा एलकीन के stability, इसलिए इस case में भी order क्या होगा, third सबसे ज्यादा stable, फिर second, फिर first, जितना ज्यादा alpha hydrogen, उतना ज्यादा एलकीन stable होगा, अगर कहीं पर alpha h same हो जाता है, तो फिर आप कैसे check करेंगे, एलकीन के stability, cis trans है, trans is more stable than cis, जो geometrical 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 का part है, similarly, एक औ alpha carbon हो गई, crush हो गई, क्यों क्योंकि single है, sp3 audition है, तो 3 hydrogen है, तो यहाँ पर 3 alpha h होए, ध्यान दें, यहाँ पर भी यह double bonded carbon है, यह crush होई, क्योंकि उसके बाद यह दूसरी connected है, तो यह नहीं है, double bonded carbon से जो direct connected होगे, जो direct connected होगे, वो crush होगे, और यहाँ पर दो ही hydrogen है, यहाँ पर एक ही है, यह सबसे मतलब नहीं है, right, crush जो है, उस पर कितना hydrogen है, तो एक ही है इनके पास, और यहाँ पर कोई भी नहीं है, 0 alpha h है, इसलिए इस case में अगर बात क्या जाए, कि इसमें क्या पुछा जा सकता है, कि किसमें benzene में ज्यादा से ज्यादा electron होगा, electron density किसमें ज्याद होगा, तो सबसे ज्यादा 1 में होगा, फिर आपका 2 में होगा, फिर 3 में होगा, फिर 4 में होगा, तो यह जो हमने बात क्या है, stability order किसके stability कार्व कटाइन की या फिरेडिकल की यह जो हमने बात किया है यह वाले क्या है एलकीन के stability राइट एलकीन के stability के order और यह जो हमने बात किया है वह बैंजीन रिंग में electron density का order तो I hope यह point आपको clear होंगे कैसे हमें apply करना है चलिए अब जाते जाते एक ज्यान की बात और that is very important कि आप कैसे hyperconjugative structure को draw करेंगे तो very simple जिस कारवन पे plus से right यह आप का ओगया crush वाला बंदा इसके बगल में जो कारवन है वो उसकी crush हो गई और single bonded है तो यहाँ पर hyperconjugation होगा तो करना क्या आपको यह मैं किसी एक को करके बता रहा हूँ double headed arrow से दिखाना है और यह वाला जो bond है इसको guy up कर देना है तो देख और bond और CH2 उसके साथ क्या हुआ तो वो जो फ्रेंट थी वो अब हवा में लटक गई राइट अलब हेच पे plus आगर क्या ऐसे तो इसलिए इसको बोलते है no bond resonance क्योंकि यहाँ पे कोई bond नहीं दिख रहा है फिर भी हेच पलस वहाँ पे है राइट तो no bond resonance baker नाथन इफेक्ट यह scientist के नहीं में जिन्होंने यह बता है था तो आपको hyperconjugative structure draw करना होगा तो ऐसा करना है तो यहां से यहां तक के process में हो क्या रहा है ध्यान से देखो यह जो plus charge है वो एक बार हेच इस हेच को मिल रहा है एक बार इस हेच को एक बार इस हेच को तो वही चीज मैंने बता है कि यह burden था रहा है तो जतने लोग इसको share करेंगे जतने लोगों में यह distribute होगा उतना ज्यादा stability बरेगा वही point तो यहां पर लग रहा है simple दूसरा point that is very important कि अगर इस type के question आ जाए तो यहां पर गलती होने के chances है लेकिन ध्यान से देखो यहां पर अगर आप ध्यान से देख होगे इस case में अगर देखेंगे तो यह double bonded carbon है तो यह crush हो गई यह भी हो गई राइट यहां पर तीन अलफा हेच होंगे क्यों क्यों कि carbon 4 बनाएगा एक ही बन बनाए था तो तो यहां पर कितने होगे total 5 अलफा हेच यहां पर 5 है और यहां पर कितने है 4 है तो अब लोगों क देखो ध्यान से देखो तो यहां पर रिंग में double bond आने को जासे एंगल कितना है 60 जबकि SP2 हैविजाशन की वज़ा से कितना होना चाहिए 120 डिग्री एंगल के तना मेरा 60 डिग्री और यहां पर दो-दो करवन ऐसे हैं जो effect हो रहे हैं इस से इस problem को दो-दो करवन फिल कर र 120 से तो कम है तो एंगल strain होनी की वज़र से बहले ही यहां पर alpha है जादा है बट stable कौन जादा होगा वो तो यह एक exception step के ध्यान रखना है कि ring के case में ही manly लगे गई है कि अगर ऐसा चीज़ आ रहा है तो देखना है कि कितने लोग इससे effect हो रहे हैं कितने carbon angle strain feel कर रहा है ओके तीसरा point that is very very important question को घुमा करके कैसे पूछा जाता है कि heat of hydrogenation को order बता हो एलकीन की stability ना पूछ करके heat of hydrogenation को देगा तो इसको उसी से मैंने connect कर दिया कि कभी भी heat of hydrogenation पूछे तो आप stability of alkीन निकाल लो और उसका क्या कर दोगे उस order का उल्टा कर दोगे तापको heat of hydrogenation आगा heat of hydrogen का मतलब क्या है कि मैंने एक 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 ग्जामपल लें कि इस compound की reaction अपने किस्ते करा दिया है तो यह py bond यह break what करके क्या जाएंगे हेच हेच जाएंगे वैसे ही इस कंपाउंट की रेक्शन अपने किस से करा दिया हेच टू से राइट तो यह प्रोडक्ट यहां पर जो हमने बनाया है यह मालो मेरा प्रोडक्ट है तो यह सेम है दोनों की इस्टेविलिटी क्या है अलग अलग है दोनों की इस्टेविलिटी कैसे अलग है तो यहां पर आपके पास कितना अलफा है दियान से देखो तो यह डवल बॉंडेड वाला करवान करश वाला बंदा तो यहां पर दो ही अलफा है जबकि यहां पर दियान से देखो तो 6 αH है, तो यह ज़्यादा stable हो गया, अगर कोई चीज ज़्यादा stable है, तो उसके energy, उसका stress क्या हो जागा, कम, तो दो काई position कहां पर बनाएंगे कम, क्योंकि इधर energy लिया y-axis पर हमने, तो दो आपका क्या रहाएगा, origin से कम distance पर रहागा, क्योंकि इसके energy कम है, और one वाला, कम stable है, energy ज़्यादा, तो इसलिए उसको उपर बनाएंगे, और always जो heat of hydrogenation है, वो reactant, और product के बीच का, जो energy gap है वो, तो इसलिए आप देख सकते हो, कि energy gap किसका कम हो रहा है, यह जो two वाला है, क्योंकि यह बस इतना ही gap है, जबकि one वाले में, यह gap है, तो इसलिए क्या हो गया, stability का उल्टा हो गया, तो कभी भी आपको heat of hydrogenation पूछे, तो आप क्या कर देंगे, लकीन के stability निकाल करके, उसका उल्टा order कर देंगे, और proper feeling देंगे लाने के लिए, कि यह ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि यहाँ से, जितना कम potential energy या energy, उतना ज़्यादा stability, और वो उतना नीचे होगा, इसलिए यह gap उतना कम होगा, तो stability ज़्यादा हो गया, तो यह जो heat of hydrogenation है, यह जो gap है, that is heat of hydrogenation, वो क्या होगा है, कम होगा है, तो इसलिए inversely चलेंगे, तो इस पे base आपको यही सब question पुछे आ सकते हैं, carvacatine के stability, alpha हैस से जाएंगे, free radical के stability, alpha हैस से जाएंगे, alkin के stability, alpha हैस से जाएंगे, और heat of hydrogenation, तो भी alpha हैस से जाएंगे, लेकिन उल्टा करेंगे उस case में, राइट, जतना कम alpha हैस होगा, उतना ज्यादा heat of hydrogenation होगा, तो चलिए आज हम start करते हैं अपने अमीर गरीब वाले trick से, वो क्या है, ध्यान से देखो, कि यह trick के पीछे logic क्या है, कि इस पे base बहुत सारे question पूछ जाते हैं, और you can say कि organic chemistry में, यह concept आपको reaction में भी use होंगे, acidic basic order निकारना होगा तो भी, stability order निकारना होगा तो भी, तीन जगाओ पे सबसे ज़ादा यह use होंगे, right, तो उसी को मैंने अपने simple tricks में लिया है, देखो, tricks का point क्या है, उसको पहले समझे ले, क्योंकि रफी सर को concept पाहिजे, right, कैसे समझो, ध्यान से देखो, कार्बो कटायन, फिरी रेडिकल, basic order, या फिर equilibrium constant, base का, KB, B for base, और K equilibrium constant, right, तो यह सब के सब को मैंने क्या माना है, कि यह bigger है, कैसे connect के ध्यान से देखो, B for basic, B for bigger, poor इसको क्यों बोला, कार्बो कटायन, electron deficient है, electron की कमी है, मतलब गरीब है, free radical, अभी भी octet पुरा नहीं वा, साथ ही electron है total, तो यह poor होगे, B for bigger, B for bigger, तो इन सब को हमने क्या माना है, कि यह poor person है, अब तुम खुदी सोचो, तुमारा mind एक कदम आगे चला गया होगा, कैसे, कि अगर यह poor person है, तो अब भी सी बात है, इसको कौन help करेगा, जो donor होंगे, donor कौन है, plus M group, plus I group, right, आपको पहली बता रखाऊं, कि हमारे पास electron donating group, पहले वीडियो लेक्चर में बता रखाऊं, electron donating group कौन हो जाएंगे, जो plus M show करेंगे, या hyperconjugation show करेंगे, या plus I, वो सब क्या electron donating group है, that means वो लोग Amir है, तो Amir गरीब को help करेगा, और vice versa बोल सकते हैं, गरीब Amir से help लेगा, बस इसी पर मैंने पूरी organic chemistry को आपका complete किया है, तो ये पूरे, पूर हो गए, तो अभी इसी बात है, इसको कौन support करेंगे पहले, rich person, rich person में सबसे पहले कौन आएंगे, donor वाले plus, इसलिए plus लगाया, plus मतलब जो donor है, donate कर रहा है, तो सबसे ज़्यादा stabilize, या सबसे ज़्यादा जो इसको help करेगा, वो plus है, right, क्योंकि resonance है, उसके बाद hyperconjugation, उसके बाद plus I, यहाँ पर N मतलब कोई group ही नहीं लगाया, मोमाया से दूर वाले, कोई group नहीं लगाया, तो वो minus I support नहीं कर रहा है, approach कर रहे हैं, बट उतना approach नहीं करेगा, जितना आपका minus M करेगा, क्योंकि यह strong effect है, right, महाराष्टरा इंडिया में है, that's it, that means, सबसे ज़्यादा strong effect, mesomeric होगा, then hyperconjugation होगे, then inductive होगा, now, similarly, जैसे carbonine का अगोरा आपको stability पूछे, acidic का order पूछे, या फिर equilibrium constant of acid का order पूछे, यह तीनों में से को भी पूछे ले, carbonine, acidic और K, तो देहन से देखो carbonine, मतलब electron rich है, तो इसलिए मैं उसको क्या बहुआ रहा हूँ, rich, अपने आप उससे connect कर दिया, या फिर acidic, A for acidic, A for amir, K, A for amir, तो यह लोग क्या है, अमीर लोग हैं, तो अब इससे बात है, इनके पास कौन आएंगे, जो गरीब होंगे, health clear, right, गरीब कौन होंगे, जो electron withdrawing होंगे, minus वाले, right, कर्ज लेने वाले, तो इसलिए, सबसे पहले कौन, stabilize करेगा, इसको, minus M group, सबसे पहले stabilize करेगा, फिर minus I, फिर neutral, मुमाया से दूर वाले, फिर ये approach करेंगे, लेकिन कम approach करेंगे, पलस I, hyperconjugational, सबसे ज़्यादा approach कौन करेगा आपका, पलस M, और इस चीज़ को मैंने यहाँ पे clear विकिया आपको, जो already video lecture में है, आप उसको देख सकते हैं, कि हम कैसे पैचानेंगे, कौन पलस M है, कौन minus M है, वो भी मेरे simple trick से, तो minus लगाने का उतलब है कि वो क्या कर रहा है, कर्ज ले रहा है, electron को withdraw कर रहा है, तो यह electron withdrawing group होते हैं, तो obviously बात है, अगर यह खुद क्या होगे, poor होगे एक तरह से, तो किसके पास जाएंगे, reach के पास, तो stability बढ़ेगा, अगर मान लो कि यह भी reach हैं, और यह reach वाले चलेगे, तो क्या होगा, stability नहीं होगी, right, कोई आदमी और ready अमीर है, तो अमीर से फिलेने नहीं जागा, right, उसकी बेजज़ती हो जाएगी, तो कहने का मेरा, देखो, simple से मतलब है, कि यह चीज़े मैं connect कर रहा हूँ, day to day लाप से, क्योंकि यह चीज़े आप फिर कभी भूलोगे नहीं, right, तो very simple, poor, अमीर के पास, अमीर, गरीब के पास, simple, right, एक और point है, कि जो आपका KB है, equilibrium constant of base, वो जितना जादा होगा, PKB उतना कम होगा, तो लब यह दोनों inverse में चलेंगे, तो कभी-कभी आपको KB का order नहीं पूछ करके, PKB का पूछ देता है, तो ध्यान रहे, आप पहले basic का निकाल लें और उसका उल्टा कर दें, वैसे ही, अगर के-ए का पूछा, तो फिर तो वही order रहेगा, यही वाला, लेकिन अगर PKB पूछा, तो आप इस order को निकाल लें, उसके बाद उल्टा कर दें, क्योंकि यह दोनों inversally चलते हैं, तो चलिए, हमने जो आपको ट्रिक्स दिया है, अमीर गरीव वाला, तो वो कहां-कहां अप्लाई करने वाले हैं, पूरी organic chemistry में, तो आपका यूज होगा, वो ACD की या basic order निकालने में, जो कि इस वीडियो लेक्चर का important point है, आज मैं सिर्फ इसी को explain करूंगा, नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में, we will talk about carbon cution stability, carbon anion stability, free radical के stability का order, उसके वाज़ें बात करेंगे, कि क्यासे यह group effect करते हैं, और उसके next वीडियो लेक्चर में, third वीडियो लेक्चर में, आपको reaction, organic की जतनी reaction है, उसको रटना नहीं है, वो मेरे simple trick से होगा, और उसमें भी सबस substitute करना होगा तो वह एलक्ट्रोफाल कहां पर आएगा और्थोप पर आएगा या पैरा पर आएगा कहां पर आएगा वह भी हम इसमें देखने वाले तो आज हम स्टार्ट करेंगे अपने acidic और basic के order को कैसे हम करेंगे तो चलिए आज के lecture में हम बात करेंगे कि acidic order और basic order कैसे निकालेंगे हम वाया application of mesomeric effect तो देखो acid के बारे में पहले हम कुछ पांड जान ले कि you know acid वो होते हैं जो h plus donate करते हैं right h plus donor जो होंगे वो acid होंगे तो देखो h plus donate करने के बाद निकानने के ब बनेगा right इसलिए हम इसको अमीर बोले थे right क्योंकि negative charge आएगा कौन से hydrogen को आपको अटाना है तो वो hydrogen जो directly fluorine से attach हो या oxygen से या nitrogen से वो hydrogen acidic hydrogen कहलाते हैं या फिर sp carbon से भी अगर attach हो terminal वाले तो वो acidic hydrogen कहलाते है right ध्यान से देखो always जो reaction proceed होती है वो strong से weak की तरफ होती है strong से weak acid अगर बन रहा है तो यह reaction हो जाएगा यह spontaneous होगा लेकिन कहीं पर अगर आप यह देख पार हो कि weak acid से strong acid बन रहा है तो ऐसी reaction फिर नहीं होंगी तो यह एक important point है इसको थोड़ा ध्यान में रखना use होता है वैसे application में लोगा भी always strong से weak बनेगा weak से strong नहीं बनेगा और acid का conjugate को क्या बोलते है conjugate base, acid का conjugate base होता है तो जैसे मैंने एक example लिया है यह acetic acid है तो इससे 1H plus में निकाल दूँगा यह acetic hydrogen होगा क्यों क्योंकि oxygen से attach है, phone से right तो इसका यह anion बना right तो इसका नाम क्या हो जागा conjugate base, acid का conjugate base होता है right और आप कैसे पैचानेगे कि क्कोन acid है क्कोन conjugate base ह से तो simply acid में एक hydrogen ज्यादा होगा तो यहां से यहां तक में डिफरेंस क्या है एक hydrogen का है ज्यादा hydrogen वाले में acid लगेगा कम hydrogen वाले में आपका conjugate word लग जागा तो acid का conjugate base होता है और acid h plus डोन हो रहते हैं वो नास भी समझवा रहा है कि h plus इसने डोनेट किया तो बचा जो यह बचा इसकी stability यह जतना ज्यादा stable होगा आप ही सोचो यह जतना ज्यादा stable होगा यह उतना आगे आने की खोशिश करेगा तो that means h plus के जाने से इसको फिर फर्ग नहीं परेगा क्यों क्यों कि आगे stability मिल रही है तो फिर यह easily देंगे तो वह एक अच्छा acid होगा उसका के जादा होगा पी के कम हो जाएगा राइट वैसे ही basic में अगर हम बात करें तो organic में base का मतलब यहां पर जैनरली 99% वह लोटे हैं जो loan पर डोनेट करें यहां पर ओएच मानस से हम नहीं लेते है राइट जो loan पर डोनेट करें और loan पर डोनेट करने के लिए अभी सबत है loan पर उसके पास क्या होना चाहिए अवे लेवल होना चाहिए resonance में वो नहीं जाना चाहिए, घुमना फिरना नहीं चाहिए, दूसरा generally वह पॉंड लिखा है कि nitrogenous base के बारे में हम बात करेंगे, इस organic point में, और strong base से always weak base की तरफ reaction proceed हो जाएंगी, easily हो जाएंगी, spontaneous होंगी, but weak base से अगर strong base बन रहा है, तो ऐसी reaction फिर नहीं होंगी, non spontaneous होंगी, similarly base में अगर 1H+, आप add कर देतो, तो जो बनेगा उसका नाम हो जागा conjugate acid, क्योंकि इसमें एक hydrogen ज्यादा होगा, आप देख सकतो, तो base का conjugate acid होता है, acid का conjugate base होता है, दोनों को पैचानेंगे कैसे, तुमने पहले बोला, acid word उसी में लगाने, जिसमें ज्यादा hydrogen हो, तो उससे कम व हाले में, problem में आप से पूछा जागा, कि acid का order बता है इसमें, तो देखो, exam में आपको कैसे quickly करना, अगर अगर ध्यान से देखो, तो इतनी चीज सम में common है, यहां तक, सम में common है, वो आपको देख के पता लग जाएगा, सब phenol है, तो इसलिए acid की बात क्या है, क्योंकि यह सब hydrogen, acid hydrogen है, इसके जाने से oxygen पर minus आएगा और जो resonance में जाएगे, इस्टेपलाइज होंगे, तब हमें group का effect देखने है, यहां कुछ group नहीं है, तो कौन है, by default hydrogen है, तो आपको acid पूछा मतलब क्या, अमीर पूछ रहा है, तो हमने क्या trick दिया था, अमीर है, तो सबसे पहले कि इसको search करना है, गरीब को, गरीब मतलब minus M को, right, तो यह वाले group का minus M effect हो जाएगा, N02, क्या trick दिया था, कि pi bond होना चाहिए, N और O की बीच pi bond है, उसका इसके पास loan pair है, right, अगर जो benchering से जो element attach हो, उसके पास loan pair है, तो plus M, right, ACS3 का, यहां पे double bond होगा, तो hyperconjugation, HC, और इसका neutral momaya से दूर को effect नहीं, तो अब इसी बात है, आपको मालूम है, ACT में सबसे पहले कोन हैंगे, minus M, right, फिर minus I वाले, इसमें कोई नहीं है, फिर neutral वाले, तो neutral वाले यह fourth वाले, फिर plus I वाले, तो वो थे नहीं, तो hyperconjugation, last में plus M वाले, तो इसलिए order क्या रहेगा, आप ही बत two, तो इस टाफ से चार option given होंगे, आपको सबसे ज़्यादा मालूम है, सबसे कम मालूम है, या दो कम मालूम है, तो आप option तक पहुंच सकतो, eliminate करके, right, next question में, आपको basic order पूछा जा रहा है, कि basic क्या होगा, यह just make आपको idea दे रहा हूँ कि लगाना कैसे point को, right, इस टाफ के आपको बहुत सारे PYQs मिल जाएंगे, तो basic अगर order आपको पूछा जाए, तो आप फिर से ध्यान से देखो, तो इतनी चीज़े सम में common है, right, और basic order में बताया था कि nitrogen के पास जो loan पर होता, उसको देने की बात होती, यहाँ पे सभी nitrogen के loan पर resonance में जा रहे हैं, right, but group के effects minus M, क्योंकि C triple bond है नहीं, 5 bond है, और यहाँ पे कोई group नहीं, तो H है, तो no effect right, B for base, B for beggar, poor, तो poor किसको search करेगा, donor को, plus M वाले को, plus M वाले यहाँ हैं, तो यह सब साधा, फिर hyperconjugation, फिर मुमाय से दुरवाल है, last M minus M, तो अगर मैं इसको 1, 2, 3, 4 आजिम करूँ, तो सब से ज very simple, next question is, कि again, देखो एतना part sum में common है, right, sum में यह phenol है, और group लगा हुए है, तो definitely आप सो क्या पुछा जाएगा, acidic का order, 1, 2, 3, 4, इसके acidity का order, तो very simple, यह जो है, इसका कौन सा effect है, minus M, ध्यान दे, meta position पर, यह point बता है था, meta position पर कभी भी mesomeric effect नहीं लगता, तो सिर्फ इसका कौन सा effect होगा, minus I, due to electron negativity difference of oxygen, यह पहला position पर, तो इसका क्या होगा, minus M, और यह hyperconjugation आपका show करेगा, तो देखो यह अच्छे concept आला problem लिया है, तो ACD का order में तो सबसे पहले कोना जाएगे, minus M वाले, अब यह भी minus M है, यह भी minus M है, तो sir कैसे करे, तो जब mesomeric आपका common हो जा तो हमने क्या दिया था, M, H, I, मारास्टरा इंडिया में है, ऐसे यहाद रह सकते हैं, तो यहाँ पे minus M अगर same हो गया, hyperconjugation तो होने लिए, तो अब हम inductive से decide करेंगे, और inductive क्या होता है, distance dependent, तो यह closure है इसके, तो इसका ज़्यादा effect होगा, तो इसलिए सबसे आपका, one, right उसके बाद, अगर हम बात करें, तो कोना जाएगा, three, उसके बाद अगर हम बात करें, तो कोना जाएगा, two, क्योंकि उसमें minus I at least, और इसमें तो hyperconjugation है, तो यह सबसे पीछे चला जाएगा, that is four, तो यह order आजाएगे, वैसे इसमें एक point है, कि ortho position पर अगर hydrogen bonding हो जाएगी तो उसके acidity कम होगी, तो वो हम बात करेंगे, यह सब हम gas phase में बात करेंगे, एकको solution में अगर बात करेंगे, तो थोड़ा सा order change हो सकता है, बट आपको एक idea आया है, कि हमें कैसे करना है, group का effect, पहले आपको resonance को priority देना, अगर resonance common हो जा रहा है, जैसा कि third case मोरा यहां यहां प करेंगे, चलिए अब हम कुछ और problem लिए हैं, आगर आप ध्यान से देखो, तो पहले वाले question में आपको acidic order पूछा जा रहा है, यह आपका मालोग की 1 है, यह आपका 2 है, यह 3 है, यह 4 है, और यह 5 है, इनका acidic order, तो अब यहां पर मैंने जो problem लिए, थोड़ा सा mix-up लिए, ध यह alcohol है, यह phenol है, phenol है phenol, तो phenol जो होता है, वो always more acidic than alcohol होगा, क्यों हो? क्योंकि phenol में जब h जाएंगे, तो यहां पर negative उएगा और यह resonance में जाएगा, जबकि यहां पर कोई resonance नहीं होगा, तो phenol always more acidic होते है धन alcohol, यह point ध्यान में आपको रखना है, phenol जो होगा आपका, वो always more acidic than alcohol होंगे now अगर इसमें compare करना हो तो ध्यान से देखो तो यह आपका phenol हो गया यहां तक तो इस तीनों में क्या है same है यहां पे OME यह group आ रहे हैं यहां पे NO2 तो इसका minus M है इसका आपको मालूम है plus M है इसमें कोई group नहीं है momaya से दूर और यह सब तो alcohol है तो acetic order में सबसे दाधा कौन हो जाएगा minus M वाला आपको trick बता रखाऊ तो सबसे दाधा acetic 5 हो जाएगे फिर उसके बाद जो momaya से दूर होंगे right तो momaya से दूर कौन है 3 वाले फिर 4 वाले क्योंकि आपका phenol always more acetic होगा alcohol से now उन दोनों में तो आपको मालूम है कि इसमें 3-3 क्या लग रहे है plus i और plus i से acidity क्या होते है कम होते है क्योंकि all alkyl group फिर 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 हो जाएगा आपका two तो इस तरीके सम कर सकते है next question में again आपको acetic order ही पूछा गया है तो again आप ध्यान से देखो तो sum में एतना part क्या है common है right sum में क्या है phenol है एतना part sum में common है तो सिर्फ group का effect देखना है तो NO2 ध्यान दे यहाँ पे metaposition पे only minus i don't give minus i metaposition पे mesomeric effect होते है cl minus i यहाँ पे कोई group नहीं है right तो hydrogen मान सकता मुमाय से दुर्वाले CH3 तो यहाँ पे plus i तो again acetic पूछा है तो सबस्यादा minus i वालोग आप दोनों minus i है तो क्या करेंगे तो आपको बता रखा हो कि जिसका ज़्यादा stronger minus i होगा और NO2 का ज़्यादा होगा क्यों nitrogen more electronegative है और फिर उससे oxygen attach है वो भी electronegative है तो दोनों मिल करके काफी ज़्यादा खीचेंगे तो इसलिए सबस्याद acetic हो जागा आपका 1 फिर 2 फिर 3 4 इसी order में आ जाएगा next question में हमने acetic न पूछ करके pka order पूछा है तो हमने बताया था कि अगर pka पूछा है तो पहले आप acetic निकाल लो फिर उसका उल्टा कर दो अब ध्यान से देखो acetic में निकालूँगा फिर से एतना चीज क्या है सम्में common है तो acetic hydrogen यही सब है राइट phenolion तो यहाँ पे कोई group नहीं लगा तो मान लेते है यहाँ पे nitrogen के पास loan pair है right तो यह plus M वाले होगे यहाँ पे NO2 तो minus M वाले होगे और यहाँ पे यह alkyl group तो hyperconjugation होगे तो यहाँ पे सबसे पहले मैं क्या कर लूँगा acetic का order निकालूँगा तो acetic में आपका सबसे ज़्यादा कौन हो जाएगा यह third वाले right फिर minus M है तो फिर उसके बाद momaya से दूर वाले right that is one फिर उसके बाद hyperconjugation वाले that is fourth and last में को न जाएगा that is plus M वाले two तो यह तो मैंने किसका निकाल ला है acetic का that is ka का मुझे किसका चाहिए pka का तो क्या करूँगा उल्टा कर दूँगा तो क्या हो जाएगा two, four, one, three यह आपका answer हो जाएगा तो चलिए अब हम बात करते हैं ग्यान की right that is very very important तीन point इसमें तीनों important है कि हैलोजन की केस में that means CL, BR, iodine या fluorine हैलोजन के केस में चाहे आप acetic order compare कर रो basic order या minus I effect जो उसका वो dominant करता over plus M effect क्योंकि अगर आप ध्यान से देखें तो plus M क्यों so करेगा जैसे मानलो यह OH है और यह CL है right तो इसके पास lone pair है तो इसका plus M भी effect हो सकता है और electron negativity difference है minus I effect भी हो सकता है तो आपको कौन सा लेना कौन सा dominant करेगा always minus I dominant करेगा over plus M कब-कब जब ACD करडर basic order और stability ले रहे but जब हम reaction के case में बात करेंगे एलक्ट्रोफाइल को attack करना होगा तो फिर इसका plus M dominant करेगा minus I पे तो इसलिए यह point जहां रखना है point number 2 that is very very important कि benzoic acid में सरिफ उसी में और किसी में बैंजोइक एसीड में that means benzene पे जब C double bond OH group होगा benzoic acid में जो ortho substitution होता है वो ज़्यादा acid हो जाता है normal benzoic acid से तो उसका एक best example हमने यहां पे लिया है ध्यान से देखो अगर हम अपना जो concept लगाएं तो यह benzoic acid है यह भी इसमें यह CS3 इसका hyperconjugation होगा तो acetic order में यह पीछे जाना चे लेकिन यह ज़्यादा है तो वही यह exception एक तरीके से और्थो substitution पे कोई भी group आ जाए तो फिर वो ज़्यादा acetic हो जाएगा आपका normal benzoic acid से देखो minus M या minus I वाले होंगे तो वो तो वैसे भी concept से हो रहे plus M या plus I वाले अगर आ जाते हैं तो भी यह ज़्यादा होगा आपके normal one से और इसका exactly ultra है तीसरा point कि अगर ortho substitution aniline है aniline के case में ultra होता है जो आपका normal aniline है वो ortho substitution से ज़्यादा basic हो जाता है तो again अगर अगर आप ध्यान से देखो तो इसका hyperconjugation effect था तो इसको ज़्यादा basic होना था क्योंकि यह support कर रहते हैं लेकिन less basic है क्योंकि यह exception है तो यह 3 point आपको ध्यान रखना है halogen का minus I dominant करता है पलस M पे ortho substitution benzoic acid ज़्यादा acidic होगा normal benzoic acid से irrespective of group गुरूप कोई भी हो और ortho substituted aniline वो कम basic होगा normal aniline से चाये गुरूप कोई भी हो राइट हलो अच्छो कैसे हो आज की इस वीडियो lecture में हम लोग बात करेंगे stability of carbo cation carbo anion and free radical के बारे में राइट जो हमने permanent effect that is inductive effect resonancia mesomeric effect and hyperconjugation जो आपको बताया है उस तीनों को combine करके किस तरीके से question पूछे जाएंगे कैसे हम stability का order निकालेंगे उसके बारे में बात करने जा रहे हैं तो again सबसे पहले रफी सर का tricks और जो tricks मैं देता हूँ वो concept के साथ देता हूँ right हवा में बाते नहीं होती है पहले concept concept के साथ उसको हम कैसे day to day life से connect करेंगे and कैसे उसका tricks बनाएंगे जिससे हमें chemistry बिल्कुल easy लगे तो let's see stability of carvocatine carvenine and free radical इसके बारे में बात करते हैं तो tricks का point बहुत simple है और जो concept है या funda है वो भी बहुत simple है you know already कि देखो अगर कोई rich person है तो उसके पास कोन आएंगे poor person आएंगे rich के पास तो rich तो जाएगा नहीं और similarly अगर कोई poor person है तो उसके पास कोन जाएगा rich person जाएगा simple मतलब आपको rich पता चल गया तो poor उसको stabilize करेंगे और poor पता चल गया तो rich उसको stabilize करेंगे simple amir garib का खेल है पूरा आपका mesometric inductive and hyperconjugation मेरे trick से बस आपको ऐसी करना है now तो मेरे कहने का क्या मतलब है वो भी समझ ले कि जहाँ पर भी आपको carvokatan दिख जाए free radical दिख जाए या basic का order कूछ है या kb का order ये सब को आपको मनना है कि ये सब क्या है poor person है क्यों carvokatan electron की कमी free radical electron की कमी है बी फ़र बेस बी फ़र बेगर तो ये सब क्या है आपके पास poor person है तो obviously बात है ये किस के पास जाएंगे ameer person के पास ameer कौन होते है जो donor होते है donor कौन है अपने पास जो plus m सो करते है right plus m कौन सो करेगा benzeninic से कोई भी group एटाच है उस पे loan पेर होना चाहिए first element पे जो directly benzeninic से प्लस i inductive effect जो सो करेंगे और hyperconjugation जो सो करेंगे ये सब क्या है donor है या rich है तो obviously बात है ये सब क्या करेंगे इसको stabilize करेंगे इसलिए सबसे पहले plus m आएगा फिर hyperconjugation फिर plus i याद कैसे रखेंगे तो बताया था mhi इस order मे महारास्टरा इंडिया मे पहले mesomeric चेक करेंगे अगर mesomeric same हो जाता है या नहीं लग रहा है तो फिर hyperconjugation लगाएंगे वो भी नहीं लग रहा है तो फिर inductive लगाएंगे अब ये जो है ये खुद पोर और ये पोर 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 के पास आएगा तो कोई काम नहीं बनेगा तो इसलिए ये सब क्या करेंगे de-establish करेंगे इसलिए हमने इसको पीछे लिखा है और चुकि ये strong effect है तो ये सब से पीछे आएंगे और inductive weak effect है तो इसलिए ये पहले आगे similarly कहीं पे अगर आपको carbonine के stability पूछे acidic का order पूछे का order पूछे तो ये सब को मैं क्या मान रहा हूँ द्यान से देखो यहाँ पे electron rich है carbonine, acidic, A for acid, A for amir तो ये सब को मैं rich person मान रहा हूँ तो अब इससे बात है इसके पास कोन आएगा poor person आएगा poor person कौन थे हमारे पास जो electron withdrawing group है minus M या minus आए वाले जो poor ये acceptor है तो इसलिए हमने इसको पहले आगे किया उनमें भी जो strong होंगे वो पहले आएंगे तो इसलिए इनको आगे किया फिर neutral मतलब N मतलब फिर से कोई group नहीं है मुमाया से दुरवाले फिर आब जो ये सब group जो है ये सब तो क्या करेंगे एक तरह से destabilize करेंगे right oppose करेंगे लेकिन oppose करने में इसका weak oppose होगा क्योंकि effect weak है फिर उस से ज़ादा oppose hyperconjugation करेगा और सबसे ज़ादा आप पोच कौन करेंगे फलास्यम वाले right तो ये आपको trick का एक simple सा point हो गया कि अमीर गरीब और गरीब अमीर बस जियोसी में यही करना है ओके तो चलिए अब हम बात करते हैं application की तो देखिए application में मैंने total 5 question अभी लिया है right और इसको कैसे करना है तो very simple है पहला question आपको पूछा जा रहा है कि इन चार में most stable carbocatine कौन है दियान से देखो यहाँ पे इस कारम पे plus है यहाँ पे यहाँ पे plus है यहाँ पे है और यहाँ पे इन चारों carbocatine में कौन सबसे जादा stable होगा तो कैसे चेक करेंगे दियान से देखो plus single double resonance हो रहा right यहाँ से लेकर करके यहाँ तक resonance होगा बस NH2 का जो loan pair है वो resonance में नहीं आ पागा क्योंकि loan pair single single हो चुका है तो इसलिए हमने वो trick दिया था आपको तो यहाँ पे NH2 का सिर्फ minus i effect होगा क्योंकि वो resonance में participate नहीं कर रहा है यहाँ पे दियान से देखो तो यहाँ से लेकर के यहाँ तक again resonance होगा that's it उसके बाद नहीं हो पागा क्योंकि loan pair single single हो गया है तो यहाँ पे भी NH2 का minus i effect है और resonance effect यहाँ पे नहीं है यहाँ पे दियान से देखो तो यह यहाँ से लेकर करके यहाँ तक जाएगा क्यों? positive single double से यहाँ पे आगा positive फिर positive single double से यहाँ पे आगा फिर positive single loan pair से जाएगा that means NH2 का यहाँ पे plus same effect है और दियान दे यह बेंजीन रिंग नहीं है just resonance के थुरू आपको देखना है की यह कर पारा की नहीं और similarly यहाँ पे दियान से देखो तो यहाँ से लेकर के यहाँ तक यह stabilize होगा again NH2 का loan pair नहीं आ पाएगा resonance में that means ऐसे तो resonance में loan pair single double से बट यह positive charge नहीं जा पाएगा positive single single है right तो इसका भी आपका कौन सा effect रहेगा minus effect रहेगा तो इसलिए सबसे अधा stable कौन हो गया this one option C तो इस टापके question आपको application में पूछे जाएंगे question number 2 में again पूछा जा रहा है कि इनकी stability का order बताओ यह कर्व कर्टाइन के stability का तो जब कर्व कर्टाइन के stability का order पूछा जाए तो आपको check करना है आपको shift रहा के नहीं देखना है यह already इस condition बना के दिया है तो यहाँ पे द्यान से देखो यहाँ पे loan pair होगा oxygen का loan pair single positive तो यहाँ पे क्या हो जाएगा resonance हो जाएगा यहाँ पे loan pair तो है लेकिन loan pair single single no resonance और यहाँ पे कुछ नहीं है तो अगर मैं इसको structure A मानूं इसको B मानता हूं इसको C तो एक बात तो clear है कि सबसे ज़्यादा stable A होगा क्यों क्योंकि उसमें resonance है अब B C में कैसे करेंगे तो ध्यान से देखो जब कि यह resonance है participant नहीं कर रहा है तो इसका कौन सा effect होगा oxygen का minus I effect यहाँ पे कौन सा हो रहा है plus M effect यहाँ पे minus I effect हो गरेगा वो तो minus I को जैसे क्या होगा de-estabilize होगा यहाँ पे at least कोई हैसा effect नहीं minus I और क्या हो रहा है तो यह दोनों साइट से दो-दो अलफा हो जाएना चार अलफा होनी का जाएसा है hyperconjugation हो जाएंगे right HC तो इसलिए stability में फिर C आगे आएगा और B पीछे चला जाएगा क्योंकि उसमें minus I है तो वही order हो गया plus M फिर hyperconjugation फिर minus I तो इसलिए मैंने वो trick दे आपको कि आप सब group का effect आपको पहचानना वो भी trick दे रखा हूँ आप करिया और direct आप answer पाईए next में ध्यान से देखो इन सब में carbocatine के stability का order पूछा जा रहा है again इसको मैं मानता हूँ A इसको मानता हूँ B इसको C and D carbocatine के stability का order तो यहाँ पे देखो यह जो positive charge है positive single double resonance होगा तो यहाँ पे यह resonance में जा रहे है यहाँ पे double bond पे positive है positive double हो गया तो यहाँ कोई resonance नहीं है यहाँ पे क्या हो जाएगा hyperconjugation हो जाएगे यहाँ पे triple bond पे positive है यहाँ पे भी resonance नहीं होगा तो सबसे ज़्यादा stable कौन होगा आपको clear हो चुका है सबसे ज़्यादा stable होगा A क्यों due to resonance उसके बाद होगा C क्यों due to hyperconjugation यहाँ पर क्या होगा है लिख दे रहाँ R for resonance, H C for hyperconjugation अब यहाँ पर double bond है positive यहाँ पर 3 पर more electro negative पर negative stable होता है यह SP carbon है तो SP पर positive unstable होगा और यह SP2 है तो थोड़ा stable होगा तो इसलिए order में आपका कोना जाएगा B और last में कोना जाएगा आपका D तो यह just में एक आपको idea दे रहाँ कि आपको question को कैसे solve करना है similarly यहाँ पर question number 4 में carve A9 के stability आपसे पूछ लिया तो carve A9 के stability तो ध्यान से देखो इतना चीश सम में क्या है common आपको देखती ही पता लग जागा है इतना चीश सम में common है सम में resonance होगा शरीफ हमें क्या देखना परेगा group का effect N02 का कौनसा effect minus M कैसे इसको open करके लिखोगे तो क्या जागा N double pond O आ जागा तो जब भी benzeny ring पे कोई group attach हो और pi bond बना हो और y के electronic activity एक से जादा तो minus M यहाँ पे इसके पास loan pair है तो कौनसा effect plus M यहाँ पे कुछ नहीं है hydrogen तो neutral वाला तो आपको क्या order बता है था किसके stability carbonine carbonine मतलब reach तो सबसे पहले कौनसा pore pore कौन है minus M तो इसलिए stability order में अगर इसको मैं 1 मानता हूँ इसको 2 मानता हूँ इसको 3 मानता हूँ तो सबसे अधा कौन हो जाएगा आपका 1 क्योंकि minus M फिर 3 मुमाया से दुर्वाले और last में क्या जाएंगे 2 next question fifth question again इस टाप से पुछा सकता है important है कि यहाँ पे यह 4 compound आपको given है किसमे carbon और chlorine के बीच का bond जो होगा length carbon chlorine bond length shortest होगा shortest CCL bond तो you know bond order जतना ज़्यादा होता है bond length उतना कम होता है तो अब यहाँ पे क्या होगा वो दियान से देखो यह सब question exam में सौंज में नहाते loan pair single double resonance हो रहा है यहाँ पे भी resonance होगा दियान से देखो loan pair single double और resonance होने के बाद फिर यह NO2 का minus M यह resonance और further आगे shift हो जागा कैसे तो इसको open करके देखलो आपको सौंज माँ जाएगा तो यह आगे यहाँ तक shift हो करके आएगा तो that means NO2 chlorine के loan pair को खीचने का काम कर रहा है इसलिए यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा bond बना रहेगा bond order increase होगा तो bond lid क्या हो जाएगा कम हो जाएगा third option में भी resonance होगा लेकिन CS3 का कौन सा effect hyperconjugation तो यह back करेगा देनी कोशिश करेगा तो ज़्यादा loan pair को आने नहीं देगा similarly यह तो plus same effect वाल होगे यह और back करेंगे आने नहीं देंगे तो यहाँ पे तो हमसे पूछा गया कि सबसे ज़्यादा किसमे होगा bond order तो two में होगा इसलिए shortest bond length होगी तो अगर shortest bond length है तो वो two है अगर आपसे यह पूछा जाता कि order ही बताओ मेरे को तो order आप कैसे बताते bond length और shortest तो shortest सबसे किसमे आ गया two में right उससे ज़्यादा bond length ध्याँ रहे उससे ज़्यादा bond length किसमे होता आपका तो definitely one में और उससे ज़्यादा फिर three में और सबसे आदा किसम हो जाता four में क्यों क्योंकि four में तो chlorine के loan pair को आने नहीं देगा यह पलासम गुरूप है यही इधर की तरफ resonance कराएंगे और इसमें यह hyperconjugation से back मारेगा इसमें कम से कम कोई गुरूप नहीं है तो neutral वाले मुमायज से दूर वाले तो bond length का order पूछा जाता आप से तो यह वाला हो जाता तो इस टाप के भी application वाले question पूछे जा सकते है कुछ और problem हम लेते हैं तो ध्यान से देखे question number six इसमें पूछा जा रहा है कि bond length carbon और OH bond द्यान से देखेो carbon और OH bond यहाँ पे यह है यहाँ पे यह है और यहाँ पे यह bond length का increasing order बताना है то यहाँ पे द्यान से देखेो तो यहाँ पे कोई resonance नहीं होगा right बट यहाँ पे क्या होंगे resonance हो जागा лон pair single load से तो यहाँ पे bond order जढ़ा होगा तो bond length कम होगा, यहाँ पे भी resonance तो होगा, बट यह oxygen का लोन पेर भी resonance करेंगा, जिसका जैसे इसको यह आने नहीं देगा, बैंजी रिंग बे, तो सबसे ज़्यादा bond order यहाँ पे होगे, क्योंकि resonance पुरा fully हो रहा है, तो bond length क्या हो जाएगा, कम, तो increasing bond length, तो you know, जितना कम bond order होगा, bond length उतना ज़्यादा होगा, तो सबसे कम bond order 1 में होगा, तो सबसे ज़्यादा bond length आपका, 1 का हो जाएगा, उसके बाद, 2, 3 में अगर करना हो, तो दोनों में resonance है, बट यह, इसको de-stabilize एक तरीके से करेगा, that means, यह loan पर देंगे, तो फिर यह नहीं आ सकता, तो यहाँ पर bond order कम होगा, तो फिर 3 होगा, और last में आपका 2 होगा, bond length, carbon होगा, इसका bond length सबसादा, 1 में होगा, फिर 3 में होगा, फिर last में 2 में होगा, तो इस टाब के भी question आपको पूछा सकते हैं, question number 7 में पूछा जा रहा है आपसे, कि इन सब की stability का order बताना, ध्यान रहे हैं कि सिरिफ ऐसा नहीं कि carbonine, oxygen पर minus है सब में, इसके stability order, तो आप ध्यान से देखो, तो यहाँ पर negative single single, तो यहाँ पर को resonance नहीं होगा, इसका सिरिफ minus effect है, negative single double resonance भी हो रहा है, right, और negative single single इधर कुछ नहीं आपाएगा, तो इसका minus I effect होगा, और plus resonance है, यहाँ पर क्या होगा, negative single double resonance, और फिर negative single double से फिर से resonance, तो यहाँ पर पूरा resonance, इसका कौन सा effect है, minus I, तो अब इसे बात है, negative मतलब, ameer log right, ameer log मतलब, उसको कौन stabilize करेगा, minus I वाला, तो सबसे ज़्यादा 3 stable होगे, फिर 2, that is B, and then फिर 1, right, तो यह stability का order हो जागा, question number 8, इस type के भी question बहुत बाहर पूच आते हैं, मैं different concept वाले question ले रहा हूँ, कि which will give precipitate with AgNO3 solution, तो वही दे सकता है, जिसका कार्व काटाइन stable हो जाए, right, क्योंकि Ag क्या करेगा, आपके chloride को खीज लेंगे, यहाँ से chlorine है, यहाँ से chlorine है, यहाँ से chlorine है, और यहाँ से कोई एक chlorine, तो खीज करके AgCl बनेगा और प्रिसिपेटर हो जाए, तो कौन दे सकता है जिली, तो जिसका कार्व काटाइन stable होगा, तो आप यहाँ पे ध्यान से देखो, तो पहले वाले में क्या होगा एक्चुली, इसको समझना है, CH2 double bond CHCL है, तो यह CL जल्दी नहीं जागा, क्योंकि lone pair single double से क्यों होगा resonance, तो यहाँ पे sigma bond को नहीं बिरेकरना, आपको 2-2 bond को बिरेकरना है, इसलिए यह जल्दी आपका precipitant नहीं देगा, दूसरा वाला जो है, वो बहुत इसलिए दे सकता है, क्योंकि carbon पे chlorine इधर लगे हुए हैं, और 3 CH3 है, कभी भी step के problem आए, तो पहले आप open करके लिखो, तो यह CL जाते ही, CL को जैसे आप निकालोगे, तो क्या बन जाएगा, carbocatan वो भी 3 degree, 9 alpha H है, hyperconjugation भी एक concept बता रखाँ, तो यह stable होगा, तो यह जाने के ज़्यादा chances है, यहाँ पे CCL 4 है, राइट, चारो chlorine आपका, तो यहाँ पे chlorine गया भी तो, इसका minus I effect होगा, इसके जासे यह carbocatan क्या होगा, खुद carbocatan भी खा रही है, और उपर से CL और खिचने वाले, तो कहां से देगा वो, तो unstable होगा, इसलिए यह भी, आपका precipitate जल्दी नहीं देगा, यह भी नहीं देगा, दो दे सकता है, और CSCL 3 में भी भाई चीज़ हैं, राइट, एक chlorine जाने का अभी भी दो chlorine का minus आई है, तो यह भी जल्दी नहीं देगा, तो इसलिए option क्या हो जाएंगे, 2, next में free radical के stability, तो यहाँ पे दियान से देखो, तो यह one degree free radical है, राइट, शिरिफ इसके पास केतने, एक ही alpha है, यहाँ पे जो free radical है, इसके पास 3, 2, 5 और 2, 7 alpha है, राइट, और यहाँ पे जो free radical है, इसके पास 3, 2, 5 और यह resonance है मैं ली, तो इसलिए stability का order कैसा हो जाएगा, ऐसा ही हो जाएगा, राइट, question number 10 में, carbonine के stability का पूछा जा रहा है, तो दियान से देखो, यहाँ carbon पे minus है, 3 chlorine का 3 minus है, यहाँ पे carbon पे minus है, negative single single, कोई resonance नहीं है, तो इसका स्रीफ और स्रीफ क्या रहेगा, minus i effect, यहाँ पे current पे minus है, और 2 आपके methyl group है, क्या होगा, 2 plus i effect, और यहाँ पे 3 methyl है, तो 3 plus i, all alcohol group सोज, plus i effect, तो अभी आपको समझ में आ गया, कि carbonine मतलब reach person था, तो वो कैसे लोगों को सर्च करेगा, negative minus i है, minus i वाले को, minus i वाला यह है, तो सब स्यादा stable कौन होगा, 1, उसके बाद यह भी है, लेकिन उतना ज्यादा minus i नहीं है, तो उसके बाद हो जाएंगे 2, यहाँ पे 2 ही plus i है, दो ही लोग आपोज कर रहे हैं, यहाँ पे 3 लोग आपोज कर रहे हैं, तो इसलिए 3 and 4, stability का यह उलोग है, तो यह just मैंने different concept वाले problem लेकर के, हमने कोशिश किये कि आपको कैसे, हमारे tricks को apply करना है, और आप जितने भी PYQs हैं, या जो भी book आप solve कर रहे हैं, आप हमारे concept से easily कर सकते हैं, जाते जाते एक छोटे से घ्यान की बात, कि इस टाप की भी question पूछे जाते हैं आप से, कि किस case में सारे bond lane ठिक को लें, तो again वहाँ पर भी resonance का concept लगाना आपको, जैसे CO3 2-, तो इसको draw कर लो आप, तो यह हो गया, CO3 2-, H2CO3 का N1 पट हो गया, तो अब यहाँ पर ध्यान से देखो, तो negative single double resonance होगा, negative single double resonance होगा, तो कोई अगर ऐसे बनाया है, तो इसका एक और resonating structure कैसे बना सकता है वो, इस टाप से, इधर O-, इधर O-, इधर O-, इधर double bond, और एक और बनाया जा सकता है, इस टाप से, आप जहाँ से देखो, इन दोनों O-P-, मानस के हमने इन दोनों पर, और मैं, इन दोनों पर कर सकता हूँ, तो यह O-P-, O-P-, इनका यह जो resonating structure होगा, resonance hybrid कैसा बनेगा, आपको मालूम है, right, कैसा बनातेंगे, O-O-O, और सब जगह, यहाँ पर भी pi bond दिख रहा है, तो यहाँ पर भी दिखाना है, यहाँ पर भी दिख रहा है, इस structure में, तो इधर भी दिखाना है, यहाँ पर भी दिख रहा है, और total minus 2 charge है, 3 oxygen है, तो minus 2 by 3, सब पर charge चले जाएंगे, तो इससे क्या हो गया, कि आपको इस structure को देखो गए, तो यहाँ लगएगा कि, यह double bond है, bond हो जाद है, तो यह bond length और यह carbon oxygen bond length different होना चाहिए, लेकिन नहीं, due to resonance, all CO bond length हो रिक्वाल, तो इस टापको question पूछे आ सकते हैं, in which case, all CO bond length हो रिक्वाल, तो इसमें सारे carbon oxygen bond length रिक्वाल होगे, वैसे ही MNO4 minus, तो यह भी उस option हो जाएंगे, CLO4 minus, similarly chlorine, चार oxygen है, बिल्कुल similar to SI, तो यहाँ पे भी सम में resonance होंगे, due to resonance, all chlorine oxygen bond length are equal, तो इसमें भी सारे bond length equal होंगे, और benzene, तो यूनो इसमें भी resonance हो रहा है, सारे carbon carbon bond length क्या होंगे, एक्वाल होंगे, तो इस ट्राप के लिए question पुझा है, तो आपको direct आपके मांड में क्या आना चाहिए, resonance आना चाहिए, हेलो बच्चों, कैसे हो, आज मैं आपको जो concept या tricks देने जा रहा हूँ, वो बहुत ही important है, क्योंकि इस trick से या इस concept से, मेंस या नीट के एक्जाम में, मिनिमम एक question रहता ही है, इसलिए हम इस tricks या concept को, बहुत अच्छे से समझेंगे, और आसानी से भी, तो चलिए हम start करते हैं, कि कोई given compound होगा, या structure होगा, तो आप कैसे पहचाने होगे, कि वो aromatic है, या anti-aromatic है, या non-aromatic है, right, we are going to talk about aromatic city, now the question is, कि sir हम कैसे पहचानेंगे, कोई given structure aromatic होगा, या anti-aromatic होगा, या non-aromatic होगा, तो उसके लिए बहुत simple सा concept है, कि पहले चीज कि आप इसकी बाद, तभी करेंगे, जब आपका structure कैसा होना चाहिए, cyclic, पहला condition जो है, कि अगर आपको कोई cyclic structure दिखा, cyclic structure in the sense, कि एक close ring आपको दिखेगी, right, एक से ज़ादा हो, तो भी चलेगा, बट minimum एक close ring आपको दिखनी चाहिए, तभी आप इसकी बाद करेंगे, तो इसलिए cyclic structure must है, पहला point, अब अगर cyclic structure आपको दिख गया, तो वो aromatic है, anti-aromatic है, non-aromatic है, कैसे पैचाहिएंगे, तो very simple, आपको क्या करना है, ring के सारे element, resonance में participate हो रहे हैं, कि नहीं, वो check करना है, और वो कैसे check करेंगे, तो via resonance की condition के according, अगर ring के सारे element, resonance में participate कर रहे हैं, और फिर उसके बाद, check करना है, second point के ring में, कितने electron, delocalize हो रहे हैं, अगर 2 electron, delocalize हो रहे हैं, that means, 2 electron गूम रहे हैं, या 6, या 10, या 14, अगर आप ध्यान से देखो, तो यह वह है, S में maximum 2 electron, P में maximum 6, D में 10, F में 14, यह उसी टाप का, that means, 4, 4 add करते जाओ, अगर इतने electron, delocalize हो रहे हैं, तो फिर वो given compound आपका क्या होगा, फिर वो given cyclic structure आपका क्या होगा, aromatic होगा, और एक यह rule बोला जाता है, 4N plus 2 pi electron, delocalize, इस rule को बोलते हैं, hacker rule, manly हम इसको यूज नहीं करेंगे, कैसे count करेंगे, मैं आपको application में बताने जा रहा हूँ, तो बस यह ध्यान रखने हैं, कि इस formula को, या इस rule को, hacker rule बोलते हैं, जहाँ N की value 0, 1, 2, 3 हो सकती है, ना तो question is, कि anti-aromatic कैसे पैचानेंगे, तो again very simple, सारा condition aromatic का ही रहेगा, that means, ring के सारे element, resonance में participate करने चाहिए, only thing, जो difference है, वो क्या है, कि 4, 8, 12 electron delocalize होने चाहिए, मतलब 4 का table हो गया, 4, 4, 8, 12, 16, etc, that means, 4N pi electron delocalize होने चाहिए, where N can be 1, 2, 3, 4, and so on, okay, तो यह हो गया anti-aromatic है, अब अगर कोई structure आपका aromatic भी नहीं है, anti-aromatic भी नहीं है, तो अब इसलिए बाद थे क्या होगा, वो non-aromatic, इसलिए मैंने एक point लिखा है, कि जो बच गया, जो बच गया in the sense, अगर वो aromatic भी नहीं है, anti-aromatic नहीं है, तो फिर क्या होगा, non-aromatic, एक और उसको quickly कैसे पैचानेंगे, कि ring में कोई ऐसा atom आपको दिख जाए, जिसकी habitation क्या हो, sp3 हो, ring में अगर कोई ऐसा atom दिख जा, जिसकी habitation sp3 है, तो फिर क्या होगा, non-aromatic होगा, तो पहले तो यह funda clear हो गया, कि आपको aromatic या non-aromatic पैचानना हो, या anti-aromatic, तो सबसे पहले ring के सारे element, resonance है, पार्टिसिपेट अगर कर रहे हैं, उसके बाद, अगर 2, 6, 10, 14 electron delocalize हो रहा है, तो aromatic, 4, 8, 12 electron delocalize हो रहा है, तो anti-aromatic, और अगर ring में कोई ऐसा atom है, जिसकी habitation sp3 है, या फिर इन दोनों rule को follow नहीं कर रहा है, तो क्या हो जाएगा, non-aromatic, तो अगर मैं इसमें stability की बात करूँ, तो सबसे ज़्यादा stable कौन होगा, aromatic compound, उसके बाद, non-aromatic compound, और last में anti-aromatic, that means anti-aromatic compound, highly unstable, इस बात को धियान रखेंगे, and aromatic compound are highly stable, इसलिए aromatic compound को आप मान सकते हो, कि वो एक ideal person है, इसलिए non-aromatic भी aromatic बनना चाहेगा, anti-aromatic भी aromatic बनना चाहेगा, तो aromatic क्या होगा है, एक ideal person हो गया, तो non-aromatic वाले या anti-aromatic वाले, उसकी तरह बनने की कोशिश करेंगे, इसलिए मेरा एक slogan रहेगा, कि aromatic CT के लिए कुछ भी कर सकता है, aromatic बनने के लिए कुछ भी कर सकता है, तो चलिए अब हम बात करते हैं application की, तो आप electron कैसे count करोगे, उसके लिए simple सामने एक logic लिया है, कि अगर कहीं पे positive charge है, तो आपको उसका कोई electron नहीं लेना है, zero electron count करना है, और कहीं पे negative charge है, या lone pair है, या फिर pi bond है, तो आपको 2 electron count करना परेगा, ध्यान दें, कि अगर एक से ज़्यादा भी lone pair हो, तो भी 2 electron count करना है, pi bond के case में 2 electron count करना है, और negative charge के case में 2 electron count करना है, कैसे, वो यहाँ पे आप देखो, अगर suppose करो कि मुझे पता करना हो, कि यह aromatic है या नहीं है, तो पहले तो cyclic structure है, तो वो condition, पास हो गया, अब electron count करना है, तो ध्यान से देखो, positive, single, double, resonance हो रहा है, positive, single, double, that means, ring का जो सारा element है, वो resonance में participate कर रहा है, और electron केतने delocalize हो रहे हैं, तो इसका तो कुछ नहीं लेंगे 0, और πाई का आप लेंगे 2, यह वाले 2 electron, तो 2 electron delocalize हो रहे हैं, ring का सारा element participate कर रहा है, इसलिए यह क्या हो जाएगा आपका, aromatic, चलिए, next, नीचे वाले माते हैं, second पे, अगर आप ध्यान से देखो, negative, single, double, resonance हो रहा है, negative, single, double, पहले resonance की condition चेक करनी, कि वो हो रहा है कि नहीं, resonance हो रहा है, ring का सारा element participate कर रहा है, now the question is, केतने electron delocalize हो रहे हैं, तो द्यान से देखो, negative का 2 electron लेना है, 2 यह, और πाई bond का 2, sigma का कुछ भी नहीं लेना है, negative, lone pair, पाई इन सब का electron काउंट करना है, तो 2 दो 4 electron हो गए, 4 electron हो गए, तो क्या हो जाएगा, anti-aromatic, next, थर्ट वाले में द्यान से देखो, positive, single, double, resonance हो रहा है, positive, single, double, resonance हो रहा है, that means, ring का हर एक element participate कर रहा है, resonance में, और electron काउंट करें, तो श्रीफ, यही 2 electron हो गए, positive का तो लेना है नहीं है, क्योंकि vacant है वो, तो यहाँ पे 2 electron delocalize हो रहा है, तो यह क्या हो जाएगा, aromatic, next वाले में द्यान से देखो, negative, single, double, resonance हो रहा है, negative, single, double, resonance हो रहा है, now, केतने electron delocalize हो रहा है, यह aromatic, 2, उसके बाद 6, 10, etc. aromatic में था, यहाँ पे द्यान से देखो, double, single, double, resonance, double, single, double, resonance, that means, ring का सारे element participate कर रहा है, electron केतने delocalize हो रहा है, 2, 2, 1, 2, 2, 5, 1, total, 4 electron हो रहा है, तो क्या हो जाएगा यह, anti-aromatic, participate नहीं कर रहा है, right, क्यों, क्योंकि यहाँ पे ना तो positive charge है, ना कुछ है, जैसे देखो, double, single, single, तब positive है, तो शरीफ resonance, यहाँ से लेकर के, यहाँ तक में, मतलब यह 3 element ही आपका participate कर रहा है, यह नहीं कर रहा है, तो अगर एक भी participate नहीं कर रहा है, तो यह क्या हो जाएगा, non-aromatic, या फिर आप दियान से देखो, तो इसकी habitation निकालोगे, तो क्या हैगा, SP3, अगर रिंग का एक भी atom SP3 है, तो non-aromatic, okay, next, 7 पर आते हैं, तो यहाँ पे दियान से देखो, positive single double resonance, double single double resonance, double single positive, रिंग का सारे element resonance में participate कर रहा है, electron कितने delocalize हो रहे हैं, तो 2 यह और 2 यह, 4 electron हो रहा है, तो इसलिए क्या हो जाएगा यह, anti-aromatic, next, again, रिंग के सारे element resonance में participate करेंगे, negative single double, double single double, double single negative, और electron कितना हो गहे, 2 इसके, 2 इसके 4 और 2 इसके 6, 6 electron delocalize हो रहे हैं, इसलिए क्या हो जाएगा यह, aromatic, next, यह benzene ring हो गई, तो दियान से देखो, double single double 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 single double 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 single double, that means, पूरे ring के सारे element resonance में participate करें, electron कितने में दियान से देखो, 2 और यह 2 4 और यह 2 6, सारे pi वाले 6 electron है, तो क्या हो जाएगा यह, aromatic, अब यहाँ पे एक point में add करना चाहरा हूँ, कि अगर आपको कभी भी, एक benzene ring दिख गया, एक benzene ring के structure में, तो वो always aromatic होगा, that means, benzene ring पे आगर मैं कुछ भी लगा दूँ, suppose करो, इसलिए मैंने 10th example लिया है, कि यह benzene ring दिख इस पे कोई भी group लगा दिया, कोई भी group in the sense, कोई भी group आप लगा दो, जितना भी आप functional group जानतो, कोई भी लगा दो, for example मैंने लगा दिया COH, तो यह क्या हो जागा aromatic, या फिर कुछ भी लगा दो आप, suppose करो, benzene ring पे मैंने इतना बहरा structure कर दिया, कुछ भी कर दो, या फिर benzene ring पे मैंने ऐसा कर दिया, एक और structure बना दिया, बहले यह aromatic नहीं हो, तो overall compound क्या कर लाएगा, aromatic, अगर benzene ring पे कुछ भी substitution आप कर रहेगा, तो वो compound overall aromatic ही रहेगा, तो यह point को आप लिख भी लेंगे, कि benzene ring पे कुछ भी मैं substitute कर दो, तो वो compound overall aromatic रहेगा, जैसे दियान से देखो, benzene ring पे मैंने कोई भी functional group लगाया, तो भी aromatic, कोई open chain वाला लगा दिया, तो भी aromatic, कोई close chain लगा दिया, भेले यह aromatic नहीं है, राइट, यह resonance हो रहा है, by the way, nitrogen के पास भी lone pair है, but nitrogen का lone pair double bond के पास ही है, तो वो participate नहीं करेगा, nitrogen का lone pair resonance में नहीं जा रहा है, यह भी पूछा जा सकता है, तो यह यहीं पे रहेगा, तो resonance में कौन जा रहे हैं, यह 6 pi electron, 6 electron होगे तो कितना हो गया, यह aromatic हो जाएगा, तो यहाँ पे एक point है, कि nitrogen का lone pair resonance में नहीं जाएगा, क्यों कि वो double bond पे ही है, तो वो condition नहीं बन पा रही है, सिमिरली यहाँ पे दियान से देखो, तो आपके पास, यहाँ पे भी lone pair है, यहाँ पे, तो दोनों lone pair में से, आपको बता रहा हो रहे हैं जैसे में, कभी भी एक ही lone pair participate करेगा, तो lone pair single double, lone pair single double, double single double, resonance की condition हो रही है, right, केतने electron delocalize हो रहे हैं, तो वो ध्यान से देखो, 2 यह, 2 यह 4 औरी में से कोई एक ही लेना है, तो 2-6 electron delocalize हो रहे हैं, तो इसलिए क्या हो जागा, aromatic, और यह सब कैसे aromatic compound है, heterocyclic, यह वाले कैसे हैं, homocyclic, सारे अगर एक ही type के element से बन वह है, तो homocyclic, अगर एक भी element different है, तो heterocyclic, ना अगर इसको चेक करें, तो ध्यान से देखो, nitrogen के पास होता है, lone pair, right, lone pair, single double resonance, lone pair, single double resonance, double single double resonance, ring का सारा element resonance में participate कर रहा है, और electron count करेंगे तो, यह 2, और यह 2, 4, और यह lone pair वाले 2, 6 electron, तो यह भी क्या हो जागा आपका, aromatic, now again, very very important, question number 14, कि यह aromatic है, या नहीं है, तो कैसे चेक करेंगे, तो ध्यान से देखो, कि यहाँ पे, carbon oxygen के बीच bond बना हुआ है, तो यह pi bond क्या हो जाएगा, break कर दिया जाएगा, और oxygen पे negative चार जाएगा, और इस पे positive चार जाएगे, क्योंकि more electron negative पे negative चार इस्टेफल होता है, less electron negative पे positive, now हमने ऐसा क्यों किया, क्योंकि हमने एक point बोला था आपको, कि aromatic city के लिए कुछ भी करेगा, तो अगर ऐसा करता है, तो क्या होता है, ध्यान से देखो, positive single double resonance, double single double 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 single double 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 single positive, ring का सारा element resonance में participate कर रहा है, electron count करने तो कितना हो गए, 2, 2, 4 और 2, 6, positive का तो लेना नहीं, तो six electron delocalize हो रहा है, तो इसलिए क्या हो जाएगा, aromatic, तो आपको दो तरीके से question पूछ सकता है, इस तरीके से बना करके भी, या फिर इस तरीके से positive negative दिखा करके भी, या फिर यह oxygen को अटा दे, इतना ही करके positive दे दे, तो भी, तो आपको करने आना चाहिए, and last fifteen, तो यहाँ पर ध्यान से देखो, double, single, single, resonance नहीं हो रहा है, यह element या यह element, जो की carbon है, यह resonance में participant नहीं कर रहे हैं, SP3 audition है, इसलिए क्या हो जाएगा, non-aromatic, तो I hope, यह सारे example आपको समझ में आये होंगे, कि किस तरीके से मैं पहचान रहा हूँ, कि यह given compound aromatic है, या फिर non-aromatic है, या anti-aromatic है, जाते जाते ग्यान की बात, और that is very very important, कि अगर इस type के आपको question पूछ ले, यह सब resonance के application based question है, कि इन दोनों compound में से, कौन aqueous AGNO3 से react करेगा, तो आपको क्या करना है, कुछ नहीं करना है, AG is a strong affinity of halogen, वो halogen को बाहर खीच लेगा, तो यहाँ पर आप बना करके देख लो, अगर halogen चला गया, तो यहाँ पर आजागा positive, और यहाँ से halogen गया, तो आपका यहाँ पर आजागा positive, तो अगर आप ध्यान से देखो, तो यह aromatic हो रहा है, और यह anti-aromatic हो रहा है, तो you know anti-aromatic structure highly unstable है, इसलिए यह reaction आपकी नहीं होगी, और यह reaction हो जाएगी, तो इस type का आप से पूछा जा सकता है, कि which will give precipitate with AGNO3 solution, तो आपको यह check करना पड़ेगा, कि वो BR जाने से जो positive charge के रहे होगा है, वो resonance में जा रहा के नहीं, और aromatic condition बन रही है के नहीं, similarly question number 2, इस type से पूछा सकते हैं, कि which will react with NA, और which will react with NA to give H2, तो अगर दियान से देखो, यह metal है, तो यहाँ से hydrogen जब H plus के form में निकलेगा, जिसको sodium electron देगा, तो H2 gas बनेगी, तो यहाँ पर आएगा negative charge, और इस case में यहाँ पर negative, तो अगर पहले वाले में मैं देखो, तो आपका कैसे हो जाएगा, इस type से, और इसके वाज़ा से यह क्या हो रहा है, aromatic, जो already application ने बात किये हैं, लेकिन यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखो, तो यहाँ पर इसके वाज़ा से क्या हो रहा है, anti-aromatic, तो इस लिए reaction possible होगी, यह नहीं होगी, तो इस type से आपको देखा, direct भी पूछ सकता है, या फिर थोरा सा वो क्या करेगा, तो आपको यहाँ पर देखना है, क्योंकि problem तो यहीं से होने वाली है, तो अगर मैं इसको break करूँ, तो break किस side करूँ, इस side करूँगा तो इधर negative और इधर positive आएगा, जो की better है, कैसे, तो ध्यान से देखो, यह single कर दिया, यह pi bond को मैंने break कर दिया हुए, right, और यह double था, यह पहले से जो था, इधर मैंने negative create किया, इधर positive, इससे क्या हो गया, यह भी aromatic, right, और यह भी aromatic, दोनो aromatic होगे, तो aromaticity के लिए कुछ भी करेगा, तो इसलिए यह pi bond रहेगा ही नहीं, वो break हो जाएगा, ब्रेक हो जाएगा, तब यह sigma bond हो गया, तो इसके about, single rotation possible है, rotate हो सकता है, इसलिए यह rotate होंगे, बट यह नहीं हो सकता है, क्योंकि किसी भी side add करो, तो एक side तो aromatic बनेगा, लेकिन एक side anti-aromatic बन जाएगा, इसलिए इसमें sigma, that means इसमें rotation possible नहीं है, तो इस type के भी question पूछे जा सकते हैं, चौथा यह very very important है, जो exception है, जैसे बच्चों को लगता है कि सर, यहाँ पे 8 electron आपका delocalize है, तो 8 electron है तो इसको बोल देते हैं, anti-aromatic जबकि यह गलत है, क्यों, क्योंकि यह structure जैसे आपको बना के देगा, actual में ऐसा है नहीं, यह कैसा structure है, एक tub-like shape है इसका, कैसा है, tub-like shape है, इस type से, तो यह non-planar हो गया, इसलिए यह कैसा है, यह non-aromatic compound है, anti-aromatic नहीं है, non-aromatic तो ध्यान रखना है, यह वाला point, और इस case में भी important है, high level पे बाते करें तो, कि resonance में कौन सा pi-one participate करेंगा, तो सारे periphery वाले, देखो, double, single, double, तो मैं ऐसे करके दिखार दे रहा हूं, periphery पे resonance होता है, outer part में, inner part में कोई resonance है, मतलब यह pi-one आपका resonance में participate नहीं करेंगा, और कितने electron हो रहे हैं, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 14 electron delocalize हो रहे हैं, जो हमने लिया, कि कभी-कभी आपको घुमा करके भी resonance को अपलाई करवा सकता है, कैसे करवा सकता है, विच विल गीव, precipitate with AGNO-3 solution, तो आपको वही resonance और aromatic की condition चेक करनी है, विच केन गीव hydrogen gas, same way point, आपको देखना है कि, वो negative charge जो create हो है, उसको यह से aromatic हो रहा है कि नहीं, अगर aromatic हो रहा है तो reaction fast होंगी, वैसे ही which can rotate, तो वही point है कि aromatic हो रहा है कि नहीं, bond भी रिखोने के बाग, और यह एक exception है, जो कि non-aromatic compound है, due to non-planar structure, और कहीं-कहीं पे resonance में ऐसा भी होगा, कि सिरिफ periphery पे resonance होंगे, हम inside वाले pie one को नहीं लेंगे, और इसको यह यह aromatic होगा, Hello friends, कैसे हो, आज हम लोग बात करेंगे, कार्वु कटायन rearrangement के बारे में, और कार्वु कटायन को मैं प्यार से बोलूँगा, धोके बाज, क्योंगे, क्योंकि यह जिस कार्वन पे first time create होंगे, maximum time से ऐसा होगा, कि वो उस कार्वन पे ना रहे, shift हो करके किसी और कार्वन पे चले जाए, तो चुकि यह rearrange हो सकते हैं, यह उसी कार्वन पे नहीं टिक सकते, इसलिए इसका नाम मैंने रखा है धोके बाज, और जो आपको इस वीडियो लेक्चर में पता भी लग जाएगा, कि मैं क्यों इसको धोके बाज बोल रहा हूँ, ना तो कोश्चन ही इसकी इस धोके बाज के बारे में पहले बताओ सर, क्योंकि इससे बच के रहना है, तो देखो इसके बारे में पहला point यह है, कि यह एक intermediate है, यह reaction के बीच में बनता है, और यह एक ऐसा intermediate है, जो सिर्फ shift होता है, बाकी कोई भी intermediate shift या rearrange नहीं होते है, only carvokatine ही shift या rearrange होते हैं, second point कि इसमें 3 sigma और 0 lone pair होता है, आप देख सकतो यह carbon अगर है, इस करण पे plus charge है, तो वो carvokatine हो गया, इसलिए इसका shape कैसा रहेगा, trigonal planar, और यह जो pure vital है, यह board के plan के up होंगे, और एक board के plan के down होगा है, इसलिए इस पे attack जो हो सकता है, निकलियोफाइल का, वो दोनों side से हो सकता है, इसलिए इसमें आपको racemic product भी मिलेंगे, now the question, third point is, इसलिए यह Lewis acid का काम कर सकते हैं, lone pair accept कर सकते हैं, और यह electron deficient molecule में साता है, that means यह bigger हैं, भिखा रही हैं, इसको electron की जरूरत है, चौथा point यह है, कि यह diamagnetic है, क्यों कि इसके valence cell में, कितने electron होगे total, देख सकतो आप, total 6 electron होगे, even number में, तो यह diamagnetic होगे, क्योंकि valence cell में 6 electron है, चुकि यह positive charge contain करते हैं, इसलिए always इस पर attack कौन करेगा, nucleophile या वो जिसके पास lone pair है, positive इसके पास भूल से भी नहीं आएगा, क्यों, क्योंकि repel हो जाएंगे, तो यह होगे इसका intro, अब हम बात करते हैं, क्योंकि कार्वो कटाइन कहां कहां पर formed होगे, कार्वो कटाइन के rearrangement में जाने से पहले, मैं आपको बता दूँ कि कार्वो कटाइन कहां कहां आपको form करना है, तो पहला case है, जहां भी SN1 reaction हो, nucleophilic substitution, वाया first order reaction, SN1 reaction हो, या elimination वाया first order kinetics हो, तो SN1 या E1 reaction में आपको कर्वो कटाइन बनाना है, जो कि alcohol halide में generally होता है, alcohol में होता है, ether में होता है, तो जहां भी SN1 या E1 reaction हो रही है, तो वहाँ पे कर्वो कटाइन बनेगा, दूसरा, जहां भी alcohol in presence of acidic medium हो, strong acidic medium हो, तो ये OH और H plus, water के form में बाहर निकल जाते हैं, और कर्वो कटाइन आपका बन जाएगा, तीसरा, जब भी alkyne double bond पे addition हो, HX का, like HCL का, या HBR का, अगर HX का addition double bond पे हो रहा है, तो वहाँ भी कर्वो कटाइन आपका formed होगा, या फिर H plus H2O का addition, hydration of alkyne कर रहो, तो भी वहाँ पे कार्वो कटाइन आपको form होंगे, कार्वो कटाइन और कहाँ पे form होगा, जब 1 degree amine की reaction, aliphatic amine की reaction, अगर आप N, A, N, A2 और HCL से करा दोगे, तो R, N2 positive, CL negative, डाइजोनियम बनेंगे, जो quickly break होकर आपको कार्वो कटाइन देंगे, और कार्वो कटाइन कहाँ पे बनेगा, जब एलकायर हिलाइट की reaction, ALCL3 से कर दोगे, अन हाइडरस वाले से, तो यह ALCL3, X को खीच लेगा, और क्या बनाए देगा, R+, तो कहने का simple सा मतलब है, कि पहले आपके mind में यह भी क्लिवर होना चाहिए, की कर्वो कटाइन बनाना का है, तो very simple, 5 जगा पे आपको कार्वो कटाइन बनाना है, SN1 या E1 reaction में बनाना है, alcohol in presence of acidic medium, अगर दिक जाए तो बनाना है, alkyne in presence of HX, या alkyne in presence of H+, H2, तो वहाँ पे भी कर्वो कटाइन बनाना है, 1 degree, अगरी अलिफेटी के माइन इन प्रेजेंस अफ एन ने टू और HCL, तो और डाइजोनियम सॉल्ट जो होते हैं, उस केस में भी बनाना है, और alkyl halide in presence of ALCL 3, या फिर डी बलोक का कोई कंपाउंड हो, तो वहाँ पे आपको कार्वो कटाइन बनाना है, अब हम बात करेंगे इसके re-arrangement के बारे में, तो चलिए अब हम बात करते हैं re-arrangement के बारे में, तो ध्यान से देखो re-arrangement बस इतनी ही जगा पे possible है, पहला केस वाया हेच माइनस shift, हाइड्राइड shift बोलते हैं, तो हाइड्राइड shift होकर के re-arrangement हो सकता है, तो टोटल चार प्रोसेस है, और चारों को अच्छे समझे लो, कि ताकि confusion ना रहे, हाइड्राइड shift मैंने पहले लिखा है, क्योंकि always पहले इसको कराना है, और जैसे यहाँ पे देखो, यह जो carbonary plus है, और यहाँ पे hydrogen है, तो यहाँ पे hydrogen है, तो hydride shift पहले होगा, तो ऐसे किसमा आपको hydride shift कराना है, यहाँ पे carbonary plus है, बट इधर में कोई hydrogen नहीं है, क्योंकि carbon ने अपना चारों बांट बना लिया, तो जब hydrogen नहीं होगा, तब यहाँ पे आपको कराना alkyl shift, तो पहले तो confusion बिलकुल खतम करना, hydride shift को prefer करना, अगर hydrogen नहीं होगा, तब आपको alkyl shift कराना है, यह तभी possible है, जब हेच नहीं है, यह मैं लिग देता हूँ, जब hydrogen नहीं है, तब alkyl shift अगर hydrogen है, तो फिर hydride shift होगा, ring expand कब होगी, तो दो ही case में, जब four member ring, four member ring के just, बगल वाले करवन पे, four member ring से, जो करवन अटेच होगे, उस पे plus होना चाहिए, तो four member ring होगी तो, या फिर वैसे ही, five member ring होगी तो, four member ring, या five member ring से, जो करवन अटेच है, उसके पास अगर plus है, तो ही ring expand होगी, और four member five में चली जाएगी, और five member six में, कहने का यहाँ पर मतलब है, कि अगर मान लो, कि आपके साथ, ऐसा कोई case है, तो यह four member ring है, बट पलस, यहाँ पर नहीं है, इधर है, तो अभी ring expand नहीं होगा, यह कहने मतलब है, four member या five member ring से, जो करवन अटेच है, बाहर वाला, contraction fix है, जब four member ring पे ही positive charge हो, कहीं पे भी अगर four member ring पे positive चार आ रहा है, तभी contraction कराना है, expansion भी fix है, four member ring के just outside वाले कारण पर, या five member ring के just outside वाले कारण पर असे है, तब expansion कराएंगे, अगर hydrogen नहीं है, तो alkyl shift कराएंगे, और अगर hydrogen है, तो alkyl shift कराएंगे, तो I hope पहले clear होगा, कि हमें चारों जगा पर कैसे करना है, एक भी इसमें confusion का सिन्नी होना चीए, again I am repeating, पहले hydride shift कराना है, hydrogen नहीं है, तो alkyl shift कराना है, ring expansion दो ही case में possibly है, एक जब 4 member ring के just outside वाले कारम पर पलस हो, तो ring expand कराना है, या 5 member ring के just outside वाले कारम पर पलस हो, तो ring expand कराना है, ring contraction का एक ही case है, जब 4 member ring पर पलस हो, इसके अलावगा आपको कुछ नहीं जाना है, तो देखिए ring expansion में आपको hydride shift कराना है, तो very simple है, इसलिए मैंने हेडिंग लिखा रियारेंजमेंट वाया हडाट सिफ्ट तो आप दियान से देखो तो जिस कारण पे पलस है इस कारण पलस है इसके बगल वाला आपका अलफा कारण हो गया हाइपर कंजूगेशन के ट्रिक में बता रखा और यहां पे दो हाइडोजन है तो इ पर पलस यहां आ गया और यहां का हैड़जन यहां चल आ गया जो हम दिखाते नहीं है बाऑ रखा इस तेब часов कह बढए तो यह हो होता वो स्रीफ किसके लिए होता है इस्टिबिटी के लिए तो दो अलफा है से पाँच अलफा हो गया तो इसलिए यह रियर्जमेंट होगा और आपका रियर्ज प्रोड़क्ट यह है राइट अब जो भी निकलोफाइल या कुछ भी होना होगा तो अब यहाँ अटेक करेगा या यहाँ से रियक्शन होगी यहाँ से नहीं होगा इसलिए मैंने इसको बोला है धोके बाज क्यूंकि कारव का टान फॉर्म्ड यहां हुआ तो आपको मैंने बहुत अच्छे समझा रखा है अब देख सकतो चार अलफा है अब यह इधर अगर गया इधर गया तो दो ही अलफा हेच होंगे और अगर इस साइड आ यहाँ पर तो यहाँ पर आ सकता भी क्योंकि अभी एक हाड़िजन बाकी है तो एगेन हेज माइनस सिफ्ट हाड तीन, तीन, छे और दो कितने टोटल आठ अलफा हेच हो गए इस वाज़से यह ज़्यादा स्टेवल हो जागा तो यह रियर रेंज होकर करके यहाँ पर आ जागा इसलिए अगर कारो का टन यहाँ बना तो आप यह एक्सपेट करो कि यहाँ पर निकलोफाल अटाच होगा लेकिन यहाँ पर नहों करके कहाँ पर रहा है, यहाँ पर इसलिए इसका नम क्या है, दोखेबाज, अगर इसको देखें तो अभी यह जिस कंडिशन में हैं, उस कंडिशन में इसके पास और एड़ी आठ अलफा हाइड़ूजन है, अब यह किसी भी साइड जाएगा तो इ rearrange होंगे similarly अगर fourth case देखें हम तो यहाँ पे इसके पास दो ही alpha h हैं अगर यह rearrange कर लिया तो यहाँ पे आ जाएगा plus यहाँ पे आने से कितना हो गया 3 और 1 चार alpha h हो गया right फिर से यह rearrange कर सकता है क्योंकि यहाँ पे अभी भी आपके पास hydrogen है तो ऐसा नहीं है कि एक बार ही rearrangement होगा यहाँ पे आ जाएगा यहाँ पे आने से क्या हो गया 2, 2, 4 और 2, 6 alpha h होगे तो देखो 2 से पहले कितना हो गया 4 और 4 से कितना हो गया 6 तो जब तक alpha hydrogen बढ़ते रहेगा यह rearrange होते रहेंगे तो सब से stable यह है तो यह यहाँ step stable हो alpha h आपको count करना है always अब इसको अगर मैं dc language में समझाओं तो very simple है कि जैसे यहाँ पे ध्यान से देखो जिस कारण पे plus बना उधर से एक ही तरफ जाने का रास्ता है तो इसलिए always हमें more path खोजना है right दो नाका पे जाना है तीन नाके पे जाना है तो यहाँ से अगर यह plus यहाँ पे आ गया तो ध्यान से देखो अब दो नाका हो गया इधर भी जा सकता है इधर भी तो दो नाका ज्यादा stable हो गया similarly इस case में अगर अब द्यान से देखो तो यह carbon इधर जा सकता था यह plus और इधर adjust समझाने के लिए लेकिन अगर वो यहाँ पे आ गया तो इससे क्या हो गया इसके पास तीन नाका हो गया द्यान से देखो तीन नाका तो जितने जादे नाका उतना जादा stability similarly यह already ती नाके पे था इसलिए यह कहीं नहीं गया यहाँ पे द्यान से देखो इधर एक ही नाका था तो गूम करके यहाँ पे जबाया तो again एक और दो ही नाका था फिर और आगे गया यहाँ पे जबाया तो इसके पास तीन रास्ते तो जास यह समझने के लिए कि plus charge को आपको धीरे धीरे क्या करना है तीन नाका पे लेके आजाना है थिरी डिगरी कारो काटान में convert करके अगर आने की possibility है तो लेके आना है तो यह this is all about कि hydride shift हम कैसे करते हैं इस hydride shift से अगर आप ध्यान से देखो तो structure में कोई change नहीं आगा क्योंकि hydrogen छोटू सा है पता ही नहीं लगता कि वह shift कैसे हो गया बस पलस को आपको shift करते जाना है now next is alkyl shift alkyl shift करना आपको बता रखा हो जब hydrogen नहीं होगा तो अब ध्यान से देखो मैंने तीन example लिए इस कारण पर पलस है अभी इस condition में इसके पास तीन ही alpha h है और यह यहाँ पर shift होने के लिए जात हो सकता है लेकिन इस carbon ने और कोई hydrogen नहीं है यह सब alkyl group है तो ऐसे case में अभी तो तीनों methyl ही है राइट तीनों same है तो इसमें से किसी एक को आपको shift करना है तो ध्यान से देखो जैसे hydrogen के case में करते थे वैसा ही है इसको यहाँ पर लियाना है और पलस को यहाँ पर समझो बाकी चीज को वैसे रखना ह यहाँ पर का जो डंडी था वो यहाँ चला गया और यहाँ पर का पलस अब का यहाँ पर आ गया simple अब यहाँ पर ध्यान से देखो तो 3, 3, 6 और 1, 7 यहाँ पर 7 alpha h होगा इसलिए ज़्यादा इस्टेवर जागा तो बासम जबाए क्या क्या है हमने यह वाले डंडी को पर चिपका दो और इस पलस को जहां से यह डंडी निकाला वहाँ पर लगा तो सेम इस केस में भी देखो इस कारण पर पलस है राइट तो अभी इसके पास 3 alpha h है और इधर कोई hydrogen नहीं है क्योंकि सब alkyl group है तो alkyl shift होगा राइट अब alkyl में कौन सा alkyl shift करोगे जो पादन यहां पर तो यहां से क्या पादा हुआ ध्यान से देखो यहां से पादा यह हुआ कि 7 alpha h now the question is कि सर बड़े वाले को क्यों क्या चोटे वाले को कर देते चोटे वाले को करते तो क्या प्रॉलम होता यहां से देखो अगर suppose करो आपने इस वाले रंडी को खीचा तो ब 6 alpha h हो गए जबकि यहां साथ है तो इसलिए जब डंडी हटाना हो तो कौन सा अटाना है बड़ा वाला ताकि alpha h इनकीरीज हो जाए similarly यहां पर दियान से देखो यह plus है अब यहां पर कोई alpha h इनकीरीज हो गया और वो डंडी कहां पर लगा तो इससे क्या फायदा हुआ तो देखो पहले शरीफ क्या था दो नाका अब कितने नाका हो गए तीन नाका यहां फिर alpha h इनक तो तीन दो पांच एक छे alpha h हो गए जबकि पहले कितने थे शिरीफ 2 alpha h थे तो आई होप आपको एकदम क्लियर होगा कैसे hydride shift करते हैं और कैसे hydride में आपने देखा structure में कोई changes नहीं दिख रहा था लेकिन इलकायल में always structure में आपको changes दिखेगा और करना क्या है वहाँ से वो डंडी या वो bond को अटा लेना है पलस की जगा चिपका देना और पलस वाले को आपको जहां से डंडी हटाए हो वहाँ पर पलस create कर देना है अब हम बात करते हैं ring expansion के बारे में जो कि सबसे important है और बहुत सारे बच्चे से confuse रहते हैं तो उसके लिए उन्हें बहुत simple trick लाया अब ध्यान से देखो तो यहाँ पर ध्यान से देखो तो four member ring है और उसके बाहर वाले कारण पर पलस है तो ring expansion की condition बन गए right तो आपको क्या करना है पहला point हमने लिखा है जिस कारण पर पलस हो उसको one number देना है और फिर ring के अंदर वाले कारण को numbering करना है जैसे ध्यान से देखो apply करके बताता उसको बाद ring के अंदर आजाना तो two अभी किधर भी group नहीं लगा है तो जिधर one करे तो three four और five right तो यह पहले point का उतलब है कि जिस कारण पर that means ring के just outside वाले कारण को one देना है numbering में यह IPC naming का numbering नहीं है यह मैं आपको trick का point बता रहा हूँ तो आपको उसको one देना है उसके बाद ring वाले पर आ जाना है और ring में numbering कर देना one two three four five आप यह करने के बाद आप भूल जाओ कि क्या हुआ पांच total कितना हो गया one two three four five मतला आपको क्या करना है पांच member की एक ring बना देना है क्या कि हमने पांच total आया तो पांच और उसके बाद क्या point है देखो कारण number two पे positive देना और बाकी group जिस कारण पे था लगा देना है तो दियान से देखो तो ring के किसी भी कारण पे कोई group नहीं लगा है और कारण number two तो का क्या मतलब है दियान से देखो जब आपने numbering कर लिया total पांच आये तो पांच member की ring बना दिया आपको जहां से मन करें मैं देखो यहां कारण की आपको ring बन जाएगी ओके और कहीं से भी numbering कर दो और कारण number two पे क्या देना पलस तो यह पलस यहां पे देना तो यह इसका rearrangement हो गया चलिए अब second देखिए second में भी again ध्यान से देखो four member की ring है और उसके just outside वाले पे positive है तो ring expansion हो जागा right तो हमने क्या वहला जिस का पलस उसको one two इस case में जिधर substitution होगा उधर ही three देना है तो three four और five यह पांच indicate क्या कर रहा है कि आपको आख बंद कर करके पांच member के एक ring बना लेनी है और फिर इसमें जहां से आपको मन करें वहां से numbering कर दो देखो मैं यहां से कर रहा one two three four five यह कर दिया carbon number two पे क्या देना पलस उसके बाद यहां पे देखो क्या है three पे एक methyl group है right three पे एक तो three का है यहां तो यहां पे एक methyl group दे देना है यह इसका rearrangement हो गया बात समय है very simple जिस कारण पे पलस है उसको one देते हुए ring वाले carbon पे numbering कर दो जितना numbering आ जा उतने member की ring बना दो उसका उस ring पे कहीं से भी number कर दो two पे पलस दो उसका देख लो कि किस कारण पे क्या लगा हुआ है तो शिरी कारण पे यह लगा हुआ था तो three पे लगा दिया क्योंकि यह सब कारण तो आपका कहा आ गया ring में आ गया बस यही कारण बच गया था अभी further इसका rearrangement possible है right कैसे आप ध्यान से देखो यह यह यहां पर आगा तो क्योंकि यहां पर hydrogen है तो further एक और rearrangement होगा और यहां पर आपका प्लस आ जाएगा similarly तीसरे वाले को देखो तो ध्यान से देखो पहले 5 member ring है condition हो निचे 5 member ring है उसके just outside वाले पर positive है तो ring expansion हो सकता है तो इसको 1 देंगे 2 अभी किदर भी जा सकतो 3,4,5,6 तो 6 आने का तरब क्या करना आपको 6 member की ring बना देनी है और जहां मन करें वहां से number करो 1,2,3,4,5,6 और क पर positive यह अब इस पर कोई group लगवा था तो नहीं क्यों क्यों कि यह सारे कर्वन आपके किस में count हो गए रिंग में count हो गए तो कोई group ने लगा तो यह rearrange product होगी आपका now next 4 number देखो तो यहां पे ध्यान से देखो तो यह 5 member की ring और इसके बाहर कोई positive नहीं है right तो अभी ring expense तो नहीं कराना है लेकिन यह जो है वो 1 degree कर्व कटन है यह यहां पे shift होके आ सकता है तो पहले आपके shifting होगी right तो पहले shift कराओ तो यहां पे आपका जागा plus via hydride shift क्योंकि hydrogen था अब जब hydride shift होकर काया तो अब एक perfect condition बनके ring expansion की क्योंकि यह 5 member ring और उसके बाहर वाले करवन पे plus है तो आपको फिर से मैं point बता रखा हूँ जिस करवन पे plus है उसको 1 देना है और ring वाले करवन पे आ जाना है तो यह 2 इधर ह 3 करना क्योंकि substitution है 4,5 और 6 तो यह 6 क्या represent कर रहा है कि आपको आख बंद करकर के 6 member की एक ring बना देनी है और इस पे जहां से मन करें वहां से numbering कर दो 1,2,3,4,5,6 द्यान से देखो यह हो गया 6 कर दिया उसको आप कारवन number 2 पे plus डाल दो डाल दिया अब ध्यान से देखो तो किस में चले गए है, ring में चले गए, तो क्या हुआ, carbon number 1 पे यह बचा हुआ है और carbon number 3 पे यह बचा हुआ है, तो 1 पे लगा और 3 पे लगा, simple, समझ के बात, अब आपको मालुम है कि यह 2 नाके पे यह कारवकटान फसा हुआ है, तो 3 नाके पे जा सकता है, तो किसी भी side इसक एक और मैं लेता हूँ, कभी-कभी बच्चे यहाँ पर confused आ जाते हैं दखो, तो यहाँ पर carvocatine rearrangement हो जाएगा, right? क्यों? क्योंकि यह अभी 1 degree है तो यहाँ पर आ सकता है, तो यहाँ पर ले आएंगे उसके बाद बच्चे क्या करते हैं? ring expansion सोचने लगते हैं यहाँ पर ring expansion नहीं कराना है, क्यों? क्योंकि आपके ring already 6 member की है only 4 member ring के just outside वाले पर होगा तो यह 5 के outside वाले पर होगा, यहाँ पर 6 के outside है तो ring expansion नहीं करना है, right? तो यहाँ पर यह plus अभी 2 नाके पर है, तो यहाँ आ सकता है, 3 नाके पर तो इसको rearrange करके आपको 3 नाके पर लेके आना है तो यहाँ हर केस में hydride shift हुआ है यही वो केसे जहाँ पर बच्चे गन्टर जाते हैं यहाँ पर plus था, तो वो plus को कहा ले आते हैं? अंदर में, और 5 member ring इराने देते हैं नहीं, 5-6 में जाएगा यहाँ पर आपको ring expand कराना है जबकि यहाँ पर ring already expanded है 6 member stable है, तो यहाँ पर आपको hydride shift कराना है तो I hope clear होगा, बहुत अच्छे से very simple है, जिस carbon पर पर पलाश है उसको 1 देते हुए numbering कर लो वो सारे numbering वाले carbon से ring बना लो 2 number पर positive दो उसका देख लो कि कौन-कौन से carbon पर क्या लगा हुआ है, लगा दो फिर further rearrangement की possible है तो आप rearrange करा दो now last ring contraction, ring contraction very rare है और बहुत ही कम इसके example है, और fix है अगर 4 member ring पर पलाश चार्ज होगा तो ring contraction होगा, आपको करना क्या है, जिस कारन पर पलाश हो उसके बगल वाले carbon के इधर वाले bond को दियान से देखो, उसको भी मैं नमली करता हो 1, 2, 3, तो जिस कारन पर पलाश है वो वाले carbon के bond को नहीं 2, 3 के बीच के bond को break कर देना, इसको आटा दो और यहां से इसको attach कर दो तो दियान से देखो, क्या हो गया दियान से देखो, यह मैंने attach कर दिया और यह आपका यह बचाव डंडा था और यहां पे plus 2 पे again plus लियाना है, तो इसको अगर मैं अच्छे से लिखूं तो कैसा हो जाएगा, दियान से देखो ऐसा हो जाएगा और यह dancing resonance है कुछ बच्चे इसको क्या करते हैं, यहां पे ले आते हैं बोल देते हैं सर्थ, तीन नाका बन गया नहीं, यह dancing resonance होने की वज़ा से यह यहीं पे stable है और highly stable है, even though यह आपका इस कार्व का ट्रैंस से भी ज़्यादा stable है, CH2 पलस से भी ओके, तो इसको पलस है, उसको 1, 2, 3 2, 3 के बीच का बॉंड को ब्रेक कर देना है यहीं पे stable है, उसको अंदर रियारेंज नहीं कराना है, even though यह कार्व का ट्रैंस आपका यह resonance वारे कार्व का ट्रैंस से भी ज़्यादा stable है नाउ जाते जाते घ्यान की बात और that is very very important तो यहाँ पे ध्यान से देखो, इसका rearrangement मेरे को कराना है तो आप ध्यान से देखो, 4 member ring है उसके बाहर बाले कार्व पलस है तो सबसे पहले ring expansion की condition बन गए, तो ring expand कराना आपको क्या बता है था, जिस कार्व पलस हो, उसको 1, 2, इधर substitution है तो इसको 3, 4 और 5 ring वाले सारे कार्वन को numbering कर देना है, 5 आने का उतलब क्या हो गया है, कि आपको 5 member की ring बना लेनी है और जहां से मन करें, वहां से numbering कर दो 1, 2, 3, 4, 5 उसका अदा हमने क्या बोला था 2 पे पलस देना है 2 पे पलस दे दिया अब ध्यान से देखो ये सारे कार्वन तो आपके ring में आ गए, राइट अब 3 वाले पे ये group लगा हुआ है तो 3 वाला कार्वन यहां है इस पे ये group लगा दो अब क्या further shifting possible है तो yes, ये भी 2 degree है आपका राइट 2 रास्ते यहां पे आ सकता है 3 ना का है तो ये further shift होगा तो पहला क्या हुआ है ध्यान से देखो तो ring expand हुई है आपकी दूसरे case में क्या हो जाएगा hydride shift तो ध्यान से देखो hedge shift होगा तो क्या होगा आपका यहां पे plus आ जाएगा hydride shift से क्या further shifting possible है तो यहां पे ध्यान से देखो तो यहां पे इसके पास 2, 2 और 1 5 alpha hydrogen थे अगर यहां से यहां जाएगा यह भी 3 ना का है यह भी 3 ना का है लेकिन आगे वाले ना के पे जाएगा तो क्या होगा ध्यान से देखो आगे वाले ना के पे जाने की वज़ा से अगेन यहां पे क्या हुआ है head shift अगर hydride shift होता है तो ध्यान से देखो क्या हो गया 3, 3 और यहां पे 1 7 alpha hydrogen होगे तो 5 से 7 तो वो stable हो जाएगा फिर अगर आप ध्यान से देखो तो फिर से ring expansion की condition बन गए यह कैसे 5 member ring है और उसके just outside area पे positive है तो हमने क्या बोला था आपको इसको 1 करो इसको 2, 3, 4, 5, 6 तो क्या करना है 6 member ring बना देना आपको आख बंद करके जहां से मन करे numbering कर दो numbering कर दिया हमने 2 पे क्या कर दो positive अब ध्यान से देखो 1, 2, 3, 4, 5, 6 आपका बचा कौन ये वाला और ये वाला दोनों किस पे लगा है 1 पे ही लगा हुआ है तो 1 पे आप लगा देन अब फिर ध्यान से देखो अब यहां पे कोई hydrogen नहीं है तो आप यहां पे क्या होगा alkyl shift यहां पे क्या होगा alkyl shift alkyl shift होगा तो आपको बताया था ये वाला डंडी हटाओ यहां चिपका दो plus को यहां कर दो तो ध्यान से देखो क्या करना है यहां वाला एक डंडी हटा दिया तो plus और उस plus की जगा वो डंडी चला गया तो यह यहां पे अब यहां पे shift होने का जासे अब क्या होगा तीन, एक चार और दो छे अलफा हैट हो जाने और थ्री डिगरी है तो आप ध्यान से देखो मैंने यह example बहुत ही best लिया है और इसमें मैं कहना चाहूंगा जब तक तोड़ेगा नहीं तो यह ऐसा मने एक्जामपल लिया है जिसमें यह चीजे होंगी तो इसलिए यह नहीं कि कारू का टानरी मतलब एक मरतवा करा दिया जब तक तोड़ेगा नहीं तब तक छोड़ेगा नहीं तो इसमें आपको हर कंडिशन को चेक करता रहना और लास्स टेबल कंडिशन पर यह बनाना है यह कहने का क्या मतलब है कि आपको मान लिजिए यह इस टाप का कुछ आपको दिया जाता है यहाँ पर मान लो आपका लगा होता C.L. और यह कंडिशन होती अगर मान लो यह रियक्शन जो है हो रही है यह बाया कार्बोकटायन निकलोफाइल को एट करना होता तो सबसे पहले बच्चे क्या करते पहला परोड़क्ट यहाँ पे निकलोफाइल को लगा देते और यह हो जाता आपका गलत Actually मे क्या होगा product आपको मालूम है ध्यान से देखो यह जो unexpected आप किस सोच से बाहर है यहाँ पर आकर का आपका निकलोफाल लगता तो इसका actual product यह होगा तो कार्वोकाटान रियरेंजमेंट का कहने का यह मतलब है कि एक बार कार्वोकाटान बन गया तो पहले आप उसको रियरेंज कराएंगे रियरेंज करने के बाद निकलोफाल को अटेच करेंगे इसलिए अगर यहाँ से निकलोफाल की रियक्शन हो रही है वाया अगर बन रहा है तो यह product नहीं मिलगा आपको और यह product मिलगा तो आप कैसे think करेंगे तो उसके लिए आपको यह इतना हमने समझाया है क्योंकि यह डारेक्ट हवा में उर करके नहीं आएगा हलो एवरिवन कसका है आज की इस वीडियो लेक्शर में हम लोग बात करेंगे एनलाइसिस अफ कमपाउंड के बारे में तो दो तरीके से एनलेसिस करेंगे एक होता है quantitative तो यह quantity वर्ट से बना है that means amount calculate करेंगे that means quality के बारे में बात करेंगे that means यह theoretical question इस पर based आएंगे और कितने element का analysis करना है वो भी fix है carbon का करना हमे hydrogen का nitrogen का halogen का sulfur का और phosphorus का यह 3 inorganic compound होगा एक तरीके से और यह organic वाले तो total 6 element का हमें analysis करना है quantitative में और qualitative में तो सबसे पहले हम बात करते है quantitative के बारे में now quantitative analysis right तो it's very simple concept क्या है we know total 6 element है हमारे पास right तो आपको क्या करना है जो भी unknown sample होगा right जैसे मालो यह unknown sample है तो इसमें क्या-क्या हो सकते हैं carbon हो सकता है hydrogen हो सकता है nitrogen phosphorus sulfur और halogen minimum 2 element होगे maximum यह 6 हो सकते हैं right तो यह unknown sample है इसके mass को मैं बोल रहा हूँ MS को इसका mass आपको question में clearly given होगा तो mass of sample जो आपको given होगा जब question में पढ़के कैसे पता लगेगा तो जब बोला कि mass of the sample है या mass is this बताया नहीं कि वो किसका है right mention नहीं किया तो वो mass क्या है sample का mass है तो वो question में given होगा दूसरा MR मतलब mass of reference that means जब इन सब को burn करेंगे या किसी particular reagent से react कराएंगे तो जो compound बनेगा वो reference होगा हमारा और उसका mass भी आपको given होगा वो particularly mention होगा कि mass of this reference क्या है very simple है ध्यान से समझो serial number से लिखा अगर carbon होगा तो उसके लिए reference CO2 तो CO2 का mass दे देगा आपको hydrogen होगा तो उसके लिए water को reference लेंगे right अगर halogen होगा तो AGX silver के halide reference हो जाएंगे sulfur होगा तो barium sulfate phosphorus होगा तो दो reference यूज करते हैं question में क्या given है उसके according जाना है वो mention रहेगा mg2, p2, o, 7 या फिर ammonium phosphate 12 है molybdenum trioxide right तो ये दोनों use करते है phosphorus के लिए nitrogen के लिए N2 है इसके बारे में हम detailed discussion अभी करेंगे तो ये 5 अभी हमारे लिए important है तो ये 5 element उसके reference fix है molecular weight आपको रटने की जरुदने यहाँ पर हमने लिग दिया है right क्यों क्योंकि exam में सबके atomic weight given होंगे तो आप निकाल सकते हो तो इसलिए mass of reference का अंतलब यही है कि reference के mass आपको given होंगे right तो हमें क्या करना है mass of element निकालना है तो mass of element कैसे निकाल सकते है reference के mass में उसके molecular weight से divide करेंगे तो क्या गया moles right simple mole concept लगाना है जो भी reference होगा उसके weight में given weight में molecular weight से divide कर देंगे उसी के तो क्या हो जाएगा moles into atomic weight जिस element का आप निकार रहो mass उसका atomic weight into number of atom of that element in that reference compound तो इस तरीके से mass of element आजाएगा तो यह जो quantitative analysis है वो actually है क्या percentage weight by weight है यह 5 element का percentage weight by weight आपको निकारना है और percentage weight by weight कैसे define करते हैं weight of element by total weight into 100 percentage है तो से percentage carbon आपको बोला जाए निकारने को तो mass of reference that is CO2 का given होगा उसका mass put कर दो divided by 44 तो यह moles आगया CO2 का बट यह moles जो है वो CO2 का राइट उसमें vino की one mole of CO2 में कितना करवन है 12 गरान तो इतना mole में कितना होगा 22 12 वही बोला कि mass of reference by molecular weight of reference that is 44 atomic weight 12 number of atom इसमें carbon का एक ही है इसलिए आपको शिर्फ 12 के अगर मालो oxygen का निकारना होता तो कितना करते 16 होता atomic weight into 2 करना पड़ता है यहाँ पर number of atom का y मतलब है कि reference में उसके कितने है atom तो यह mass of actually क्या होगा see divided by mass of sample that is total mass into 100 वैसे hydrogen का निकारना है तो कैसे निकालेंगे very simple reference का mass that means water का given होगा आपको divided by 18 तो most अगर into 2 क्यों क्या क्योंकि दो item हो उसके right atomic weight 1 है into 2 divided by sample का mass into 100 वैसे ही sulfur हो या halogen हो या phosphorus हो जो भी हो तो क्या हो जाएगा उसका जो reference है जो यहाँ लिग दिया उसके given weight में divide कर देना है उसके corresponding reference के molecular weight से into y atomic weight into number of atom sulfur में atomic weight आपका कितना है 32 right और atom कितना है एक ही है divided by sample का mass into 100 तो यह है और इसको देख करके बच्चे डर जाते हैं यह simple mole concept के question है बेटा इससे एक question fix है अच्छे से समझ लो अभी मैं कुछ problem ले करके भी समझाऊंगा तो nitrogen के लिए जैसे आपको बताया किस के लिए हम लोग different way में करेंगे बाकी 5 element के लिए आपको बताया था simple है by the way यह भी percentage weight by weight ही है लेकिन निकानने का तरीका थोड़ा सा दूसरा है तो nitrogen अच्छी बात है बट कहां पर यह ध्यान दे STP पर क्यों क्योंकि उसलिए हमने 224 डॉल 0 से डिवाइड किया तो अगर STP पर वालूम मालूम है उसको 224 डॉल 0 से डिवाइड किया तो एक्चुली क्या होगा ध्यान से जा रहे है नाव जो VN2 है वो STP पर है तो अगर डारेक्ट कोश्चन में दे दिया तो अच्छी बात है नहीं दिया तो आप कैसे नहीं का सकते हैं सिंपल एक्वेट करके कि P1 V1 Y T1 यह किसी भी कंडिशन पर है और यह STP पर तो STP परेशर कितना हो जागा MMHG में 180 यह 760 MMHG वालूम आफ एंट 2 एट STP जो निकानना है और टेमपरेचर STP कितना लेता है 273 तो वालूम आफ एंट 2 कितना हो जाएगा यह सब इदर मल्टिप्लाइ हो तो P1 V1 इंटू 273 डिवाइड़ वाई 760 इंटू T1 जहां पर P1 किसी अधर कंडिशन में STP को छोर करके V1 भी किसी अधर कंडिशन में यह STP वाला टेमपरेचर है फिक्स हो गया यह STP वाला प्रेशर है और यह T1 अगेन किसी अधर कंडिशन में तो इससे आपको वालूम आफ N2 आजाएगा STP पर अगर कोश्चन में नहीं गिवन है तो ध्यान दे यह जो P1 लेना है वो एट्मॉस्फेरिक फ्रेशर माइनस एकोस्टेंशन अगर कहीं पर एकोस्टेंशन भी मेंसन है कोश्चन में तो उसको मानस कर देना है तो यहां से आपको निकार नहीं तो यह एक तरीका है यह बेटा नया नहीं है अगेन आप है यही परसेंटेज वेट वाइट है तो put करके उसका half कर देंगे, नहीं given है, तो इसको neglect कर देना आपको, तो सिरिफ V रह जाएगा, समझ के बाद, और MS तापको मालूम है, कि वो sample का आपको जो weight given होगा, तो यह भी percentage W by W है, ध्यान रहे, जेलधाल method से, तीन तरह के हम compound को नहीं estimate कर पाते हैं, एक nitro group आले, that means जिस से nitrogen detach होगा नहीं, nitrogen बाहर आएगा नहीं, इसलिए आपको फिर यह जेलधाल test भी नहीं देंगे, तो यह ध्यान रखना, यह पूछा जाता है, और यह कैसे निकाल लेंगे, question number one में, दूमस method है, 0.3 gram of an organic compound के 50 ml N2 at 300 Kelvin, 715 mmHg pressure है, तो percentage nitrogen बताना है, एक को अस्टेंशन आपको गिवेन है, तो देखो question को पढ़कर मैं कैसे पता लगा रहा हूँ, यहाँ पे 0.3 gram organic compound, और कौन सा है वो नहीं बता है, that means यह sample का mass है, तो mass of the sample आपको आचुका, that is 0.3 gram, उसके बाद ध्यान से समझे, यहाँ पे जो volume है, N2 गा 50 ml, वो 300 Kelvin, that means STP पे नहीं है, क्योंकि standard temperature 273 Kelvin था, तो हमें निकालना परेगा, तो कैसे निकालेंगे, P1 at any condition, V1 by T1 is equal to P at STP, volume at STP, right, divided by temperature, you know, STP पे 273, तो volume at STP क्या आ रहा है, ध्यान से देखो, volume at STP क्या आ जागा, P1, P1 कैसे निकालेंगे, 715 था, उसमें से equals tension मानस कर देना है, 15, तो कितना हो जागा, 700, right, V1 कितना हो गया, ध्यान से देखो, 50 ml, और यह 273, divided by, अब यह T1 जो आपको given था, that is 300 Kelvin, और जो pressure होगा, STP पे वो 760 होगा, तो इसको आप cancel out करेंगे, तो यह procs में आ जागा, आपको 42, कैसे, तो यह 20 से यह 20, cancel कर सकतो, यह 0 से यह 0, cancel कर सकतो, right, यह 5 से 15 टाइमस में जाएगा, यह 7 से 72 टाइमस में जाएगा, 3 to the 6, तो यह procs में 42 के असपास आ जाएगे, right, now the question is, कि यह जो volume है, वो STP पे आया है, तो अब हमें percentage N निकानना है, तो volume at STP that is 42 divided by 224 00, ml में था most into 28 by mass of the simple that is 0.3 into 100, right, तो अब ध्यान से देखो, यह 2 0 से इसका 2 0 cancel हो जाएगा, इसका 0.3 से उपर में चला जाएगा 10, यह 3 से 4 इसमें चले जाएगे, right, तो अब इसको cut with करोगे, तो एप्रॉक्स यह 17.5 परसेंट का स्पास आजाएगा, पूरा proper calculation आपको नहीं करना है, क्योंकि यह काफी far है, तो यह सब option नहीं हो सकते हैं, तो इसलिए option क्या रहाएगा इसका, A, question number 2 में, जेलधाल मेथड है, 0.5 gram compound, एगें कुछ नहीं मिंचन है, तो वो क्या होगे आपको, sample का mass, that is 0.5 gram, right, 10 ml volume, किसका है, दियान से देखो, H2S of 4 का, ml में ही चाहिए, था हमें, तो अच्छी बात है, वो मिल गया, molarity भी आपको मिल चुक है, that is 1, तो formula अपना क्या था, percentage n के लिए, 2.8 into volume ml में ध्यान दे, molarity by molar mass of sample, ये direct percentage माँ जाता, put कर दो, 2.8, volume ml में 10, molarity, standard में तो 1, और sample का mass, 0.5 gram, वो gram में चाहिए, तो दियान से देखो, तो ये, आपका कितना हो जागा, ये तो cancel ही हो जाएंगे, right, 0.5 का उपर 2, तो ये 56% option है, तो इस step से करना बहुत easy, इससे base एक problem रहते हैं बेटा, question number 3 में 0.246 gram organic compound का है, जो कि आपको 0.198 gram CO2 दे रहा है, और 0.1014 gram H2O, तो percentage carbon और hydrogen, तो इसी की बात कर रहा था, आपको sample का mass given है, reference का mass given है, तो अगर percentage C निकानना होगा, तो reference का mass केतना था, दियान से देखो, 0.198, right, divided by, आपको इसका CO2 का तो 44, into में carbon CO2 में 1 ही है, तो 12, divided by, sample का mass आपको given था केतना, 0.246 into 100, ऐसे करके निकाल लेंगे, आप दियान से देखो, तो इसको ज़्यादा यह नहीं करना है, दियान से देखो, मैं कैसे कर रहा हूँ, calculation, 0.198 by 44, into में 12 है, right, नीचे में divided में, आपका 0.246 है, और into में इदर 100 है, यह point से यह point cancel हो जाएंगे, 198 को एप्रोक्स आप कितना ले लेंगे, 200 के असपास, 246 को आप कितना ले लेंगे, 250 के असपास, उससे फर्क नहीं परेगा, right, तो 250 से यह cancel हो जाएंगे, 12 से यह, 12, 2 the, 2 से यह, 2 5 the, right, तो यहाँ पे आप ध्यान से देखो, और यह 44 को, अगर आप 45 लेता हो, तो यह 9 times में तो यह एप्रोक्स में 21% के असपास आजाएगा, तो इस टाप से करना है, similarly, percentage hydrogen निकानना हो, तो कैसे निकलेगा आपका, इसका given है, 0.101 divided by 18 into 2 divided by total sample का mass, 0.246 into 100, तो यह प्रोक्स में आपको आजाएगा, 4.5% के असपास, तो इस तरीके से इजली कर सकते हैं, जैसे केरियस म सेंपल, तो that means, सेंपल का mass दे दिया आपको डारेक्ट, इतना gram AGBR तो BR का percentage, तो percentage BR क्या हो जागा, reference का mass आपको given है, 0.12 divided by इसका total, तो 188, क्योंकि AG का 108 और BR का 80, right, into में BR उसमें कितना है, एक ही है, right, तो कितना होता है, 80 divided by sample का कितना है, 0.15 into में 100, again, calculation easy है, कैसे देखो, 0.12 into 80 into 100 divided by 188 into 0.15, points है, point cancel, 34 the 35, right, तो 188 को आप approximately 200 के आसपास ले सकतो, तो आप यहाँ पे अगर निकालोगे, तो कितना आ जाएगा, दियां से देखो, तो 34, 35 के आसपास, तो यह आ जाएगा percentage में, तो इस तरीके से आपको करना है, Now, qualitative analysis, तो बहुत simple है, और बहुत important है, यहाँ से भी question रहते हैं, तो दियां से देखो, अगर carbon या hydrogen को अगर आपको identify करना, तो पहले क्या करना है, carbon या hydrogen वाले sample, जो unknown sample है, उसकी reaction, copper के oxide, copper plus 2 में होना चाहिए, यह सब point ध्यान में रखना है, copper के oxide, इस से react कराते हैं, तो क्या ह होता है, carbon CO2 में convert हो जाएगा, hydrogen H2 में और copper 0 में आ जाएगा, अब अगर carbon dioxide gas निकली है, तो उसकी reaction lime water से करा देंगे, तो precipitate आ जाएगा, तो इसका मतलब CO2 था, that means carbon था, तो carbon का detection ऐसे होता है, वैसे ही अगर water होगा, तो copper sulfate में add कर देते हैं, और hydras वाले में, जो white color का होता ह water add होते ही, blue color में जाएगा, इसका मतलब water था, water था, मतलब hydrogen था, तो carbon और hydrogen को इस तरीके से हम लोग पैचानते हैं, वैसे ही nitrogen, sulfur, halogen, phosphorus, इन सब के लिए, एक common test है, that is, lasine test, और very important है यह, पहले आप क्या करेंगे, इन सब में sodium add कर देंगे, तो sodium fusion extract उसको बोलते हैं, तो carbon nitrogen halogen होगा, तो NX यह बन जाएगा, तो इसको बोलते हैं, sodium fusion extract, बहुत तो मैं गई, जो unknown sample होगा, उसमें sodium डाल करके उसको reaction करा देना है, तो जो present होगा, उसके recording यह compound बन जाएगे, फिर further इसका confirmatory test करेंगे, अब कैसे, अगर nitrogen का करना हो, तो हम क्या करेंगे पहले, cyanide iron बना हो तो इसका 3A valency, इसका 4, cross multiply कर देंगे, तो यह formula भी ध्यान में रखना है, पूछा जाता है, iron यहाँ पे 4 कैसे, यह 3 इधर जाएगा, 4 इधर जाएगा, और इसका total efficiency इसका total 3 रहेगा, तो यह person blue color आते हैं, इसमतलब nitrogen present है, वैसे ही sulfur का करना हो, तो दो test है, lead के compound plus 2 वाले से कर अगर black color का precipitate आ रहे हैं, तो confirmation हो गया, या फिर FECN5NO वाले compound से कराओ, complex compound से, तो sulfur इसके अंदर गुज जाएगा, नौस, मतलब sulfur भी आ जाएंगे, और violet color अगर मिर रहे है, तो sulfur का detection हो चुका है, वैसे ही nitrogen और sulfur दोनों अगर present हो, तो उसके लिए simple thiocyanide बनेगा, यहाँ पे, right, HCN वाला sodium fusion extract में, उसके reaction iron plus 3 वाले किसी भी compound से करा दो, bullet rate color आ रहा है, तो मतलब nitrogen sulfur दोनों present है, वैसे ही halogen के लिए, आप silver के किसी compound plus 1 वाले से reaction करा दो, तो आपको AGX का precipitate मिल जागा, जिससे confirm हो जागा कि halogen है, और phosphorus के लिए पहले उसको sodium peroxide में, that means phosphorus को oxidize कर देते हैं, उ फिर उसमें ये compound डालते हैं, इसको ध्यान वे रखना है, ammonium tetra molybidate है, जिससे NH4 whole 3 PO4, क्योंकि PO4 पर मानस 3 होगा, तो उसको balance करने के लिए NH4 पर एक फुलस है, तो 3, ये तो ammonium phospho molybidate बोलता है, और ये 12 MOO3, ये MO molybidate है, तो ये compound important है, इसको ध्यान वे रखना है, halogen क कैसे करते हैं, nitrogen sulfur दोनों हो तो, and so on, तो ये बहुत important है, just इतना ध्यान वे रखना बेट आपको, now जाते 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 ग्यान की बात, that is very important, कि आपका जो unknown simple होगा, उसमें carbon होगे, hydrogen होगे, nitrogen होगे, तो इसलिए XYZ, उसके हमने number ले लिए, उसकी reaction, copper plus 2 वाले oxide से कराना है, तो carbon होगा, तो क्या मिलेगा, CO2, hydrogen होगा, तो क्या मिलेगा, H2O, nitrogen होगा, तो N2, right, अब इसको balance कैसे करेंगे, तो यहाँ जितना carbon में X है, तो XCO2 कर देना है, hydrogen में Y है, और ready 2 है, तो इसलिए Y by 2 किया, nitrogen में Z है, और ready यहाँ पे 2 है, तो इसलिए Z by 2 किया, right, अब अगर आप ध् होगा, तो इसलिए 2X plus Y by 2 गया, तो इसको ऐसा नहीं की रटना है, बस समझते वे, इसका भी यूज हो सकता है, कि इसके इतने मोल्स से केतने मोल्स मिलेंगे, मोल कंसेट के question पूछे जा सकते हैं, यह क्या-क्या मिलता है, दूसरा, जो भी आपको बताया, कि दूमस या जिल और lecine test से हम nitrogen, sulfur या halogen का पहचान करते हैं, तो I hope मेरा यह परिया सबको पसंद आया होगा, बेटा सारे यह वाले concept important और easy है, और यहां से question fix है, इसलिए इसको अच्छे से करके जाना, क्योंकि एक या दो question अपका fix है, every year means के exam में, thank you.